दाजी आनंद संस्थान मद्धे प्रदेश के सभी पदाधिकारियों और आनंदकों के साथ सभा में जुड़े सभी अग्रजों, अनुजों, साथी सहयोगियों, संबंधियों का समापन समारों सत्र में सहर्ष स्वागत और अभिनंदर 26 मई 2021 को आनंद सार्वभाविक मानगिये मूलियों के आधार पर इस शीर्षक वाली एक कारिशाला के मात्यम से हमारा प्रथम परिचे हुआ समवात तारंबुआ, चर्चा का लक्षिता समझना, समझना सही को, समाधान को, निरंतर्शो को यानि आनंद को इसी संदग में हर दिन दो सत्र पूर्वान और एक सत्र अफरान में हमने और आपने सबने सहयोग के साथ को एक्स्प्लोरर के रूप में स्वानवेशन यानि सिल्फ एक्स्प्लोरेशन किया बहुत ही सुन्दर प्रयास रहा सभी का, मैं स्वभागिशानी हूँ कि सार्थक चर्चा के समापन सत्र के संचालन की सुखत जिम्मेदारी के साथ हूँ. कारिकरम का मुख्य उद्देश बिन्दूवार श्वम उल्यांकन करना है। इस समापन कारिकरम की उद्देश की बात कर रहे हूँ। आपसे विनम्र अपेक्षा है कि स्वव परिचे से प्रारम्ध करते हुए परिक्षित भया एक बार समापन स्वव मूल्यांकन का जो डिस्प्ले है उसको लगादें प्लीज जिसके कि मेरी बात ठीक से पहुँच पाए तो सभी प्रतिभागियों से सभी साथी सहयोगियों से विनम्र अपेक्षा है कि स्वव परिचे से प्रारम्ध करके इस कारेशाला के माध्यम से उन व्यक्तिगत उपलब्धियों को साझा करें उन प्रस्तावों को उलेख करें जिन पर विगत चार-पांस दिनों में हमारा आ मुख्य रूप से मानव, परिवार, समाच, प्रकृति, अस्तित्व के बारे में दिये गए विभिन प्रस्तावों में से कुछ एक, दो या तीन प्रस्ताव जिनको आप सहस्विकृति के आधार पर जाच पाएं हैं, उनको जरूर उल्लिखित करें। UHV की पूरी वस्तु और प्रक्रिया के साथ मेरे अपने से लेकर अस्तित्व तक को समझने के अर्थ में, परिवार से संस्था तक प्रतिभाग करने के अर्थ में, मुझे क्या संभावनाय दिख रही हैं भविश्य में, उसकी दि आपसे अपेक्षा है, जरूर चर्चा तो क्या कारिक्रम में धारित होए हैं, उसको भी जरूर मेंशन करें, नीटी के स्तर पर भी और क्रियानवयन के स्तर पर भी, राज्य आनंग संथान जैसी प्रतिष्टित संस्था के संभानित आनंदक के लूप में, संस्था और समाज से लेकर जिला, प्रान, राश्र और संपूर्ण विश्व के लिए आपका क्या कारिक्रम और प्रयास रहेगा इसे सुनकर हमें निश्य ही आहलाद प्रसनता होगी अगर आपके पास कुछ सुझाव हैं उनका हिदर से स्वागत है लेकिन उन सुझावों को समय की सीमा को देखते हुए तो समय सीमा को देखते हुए उन सुझावों को पोस्ट वर्क्शॉप सर्वे में विस्तार से लिखें हमें उन सुझावों को पढ़कर और उन्हें योजनानवित करके बहुत ही प्रसनता होगी लेकिन इस स्वमूल्यांकन में समय का सदुपयोग करते हुए इन चार बिंदुओं पर ही तीन से चार मिनट में अपनी बात को रख पाएंगे तो अधिक अधिक आनंदकों के विचारों का प्रगटी करन हो पाएगा तो कारेक्रम की शुरुवात करते हुए परिवार के वरिष्ठ सदस्रे और अध्यक्ष NCC IP प्रोफेसर रजनीश अरूरा जी को आवंत्रित करना चाहूंगी सर भविटी की अध्रावनाओं और ब्रुटी लेकर आपसे वत्तव्य और आशीश की अपेक्षा है प्रणाम सर मेरा स्लाइड्स शेर करेंगा उपसे मुझे आज बहुती प्रसनता हो रही है कि बहुती कम समय में कि मैंने जब पंद्रा तारीक को अपना ये पहला कारिक्रम हुआ था आनन्द यानि स्वस्थ मन, स्वस्थ शरीर, स्वस्थ वातावर्ण तो मुझे ये नहीं ध्यान में था कि एक रविवार छोड़ करके और अगरे रविवार एक समापन सत्र में मैं बात कर रहा हूंगा राज्य आनन्द संस्थान के बारे में जो जानकारी मिली कि मध्यप्रदेश में 2016 से ही ये संस्थान आनन्द के साथ, आनन्द के लिए बहुत सार्थ कारे कर रहा है और सबसे बड़ी बात है कि एक वॉलंटियर्स की टीम, एक स्वैचिक टीम आप जोडने में सफल हुए हैं अलप विराम कारिक्रम और अन्य कारिक्रम के माध्यम से बहुत साजनक परिणाम भी आपको मिल रहे हैं इनी लक्षों को पुष्ट करने के लिए राप्त करने के लिए संस्थान कारे करता रहा है बहुत खुले मन से और उसी क्रम में यो उनिवर्सल हुमन वैल्यूस का ये प्रस्ताव ध्यान में आया कि जिसमें हम स्वयम के अधार पर जाचने समझने की द्रिष्टी से इस विशेवस्तु और प्रक्रिया की उप्योगिता और संभावना के आकलन हेतु ये शिविर कायोजन किया गया था और उसे द्रिष्टी से नेक्स्ट जो मैंने चर्चा की थी कि आनंद का अर्थे की निरंतर आनंद जहां अभाव और दुख का कोई भी कारण नहीं है और उस निरंतरता को प्राप्त करने के लिए जो भूमी का है स्वस्थ मन की स्वस्थ शरीर की और स्वस्थ वातावरल की तो मैं समय सीमा को ध्यान में रखते हुए मैं अपनी बात को दोहराता नहीं हूं हमने इस चीज को किया ही था कि आनंद पूर्वक जी यानि हर स्थर पर स्वयम में परिवार में समाज में प्रकृति स्वस्थ मन की बात कहते हैं तो इसका अर्थ है कि स्वयम में सही समझ भाव विचार सत्य का ज्यान प्रेम का भाव स्वस्थ शरीर का रथ है कि शरीर में स्वास्थ ना कि केवल की रोग का निवारन हो जाना दवाई ले लेना, medical सुविधाइं ये स्वास्त का अटनी health यानि स्वयम में शरीर के स्वास्त के बारे में ज्ञान होना समझ होना था और स्वस्त बातावरन के तीन हिस्सों की चर्चा की थी हमने स्वस्त परिवार, स्वस्त समाज और स्वस्त प्रकृति इन सम्बंध वा सम पर पूरक्ता के अधार पर जीना और स्वयम समर्थ करना प्रकृति को समर्थ करना इस प्रकार से इसकी चर्चा जब हमने की थी और हमने नास्ट में ये तुझाव रखा था कि इस विशे को समाज में आगे बढ़ाने के लिए अपने को प्रयास करना चाहिए कार्कमों को परारंब हुआ उसमें चालीस के लगभग बंधो भगेनी ने भाग लिया आज उसका समापन और स्वयम उल्यंकन का सत्र परारंब कर रहे हैं वास्तों में इस विशे को पूरे समाज में ले जाने के लिए जो आवश्यक्ता है कि सबसे पहले जो पॉलिसी मेकर्स हैं जो र तो यह अनौपचारी खिक्षा के माध्यम से उसका है यानि पेरेंट्स और परिवारों में जो बड़े हैं उनके माध्यम से यह 131 करोड जो जनसंक्या है यह 25 करोड परिवारों में रहती है तो हर परिवार का कम से कम एक विक्ति इस विशे से परिचित हो और बाकी अपच अनौपचारी खिक्षा के जो स्कूल एजुकेशन, हार एजुकेशन के विशे हैं तो उसके लिए टीचर्स को तयार करना है राज्य अनंद संस्थान जो कारे कर रहा है वो अनौपचारी खिक्षा का कारे कर रहा है अपने अनंदकों के मध्यम से और यह बहुत महत्तवप कारे की दिशा में हमें बहुत प्रसन्था हुई है कि हम अनंद संस्थान के साथ इस कारे को कर रहे हैं ताकि हर परिवार तक पहुंचा जा सके हैं और इस लक्ष को प्राप्त करने के लिए जो योजना है नेक्स स्लाइड मैंने आपके साथ स्कूल एजुकेशन और हार एजुकेशन की चर्चा नहीं की क्यों किया तो जो अधिकारियों के साथ बात हुई वह यह हुई कि इस काम को हम मध्यप्रदेश में तीन अस्तर पर करना चाहते हैं अपने यहां पर राज्यस्तर के जो पाँच अधिकारी है जिलास्तर 48 जिले हैं 337 ब्लॉक हैं उनके जो मुख्य लोग हैं ऐसे सब मिला करके 40 लोगों का यह सत्र यह शिविर आज संपन होने जा रहा है इसके दूसरे स्टेप के तौर पर यह पुझावाया है और इस योजना को हम आगे बढ़ाएंगे कि सभी 48 जिलों के जिलास्त तरीय कारे करता 337 ब्लॉक्स के सभी कारे करता और 44,000 गाहों के जो प्रमुख 125 अनंदक हैं ऐसे मिला करके लगबग 500 अनंदकों का एक अगला शिविर आयुजित किया जाए उसकी तिथियां सब लोग मिल करके निश्यत कर पाएंगे और फिर तीसरे स्टेप के तौर पर हम लोग इस कारे को ग्राम सपर पर जो 44,000 कारे करता हर गाहों का कम से कम एक कारे करता अगर हम जोडते हैं तो ऐसे मुझे बताया गया है कि इस समय आपके संस्थान के साथ जुड़े हुए जो वलंटियर्स हैं 58,597 अनंदक हैं इन सब के ऑनलाइन प्रशिक्षन की योजना फिर आगे के शिवरों में हम लोग कर सकते हैं इस प्रकार की प्रस्तावना है इस योजना को तै करने का दाइप तो आपका है कि इसे कैसे करना क्या करना मैं AICT की जो NCCIP टीम के अध्यक्ष के नाते से आपको अपनी सारी UHV टीम उसके रिसोर्स परसंस वो भी आपकी तरह से आइस वॉलंटियर्स काम कर रहे हैं AICT की जो टीम है वहां के अधिकारी वहां का जो हमारा इंडेक्शन प्रोग्राम सेल है उसकी और से आपको अश्वासन देता हूं कि हमारी और से पूरी तैयारी है उद्धाटन सत्र में अपने अध्यक्ष अनिल सेहस्रबुद्य जी ने भी ये विशे लिखा था और हम इ और ये भी पहले सत्र में उद्धाटन सत्र में बात हुई थी इसके लिए किसी भी प्रकार का जो ओन्रेरियम है वो कोई भी रिसोर्स परसन चार्ज नहीं करेगा अब इसकी योजना आप लोगें को सुनिश्चित करनी है और मैं अपनी शुब कामनाओं के साथ इस सत्र को आगे बढ़ाने के लिए कहता हूँ आगे मुझे लगता है कि ये मेरी अंतिम स्लाइट थी नरूला जी तो इस सारे आशे के साथ मैं इस समापन सत्र की शुरुआत करने का आप लोगें उसे आग्रे करता हूँ और आपका स्वमुलिंक्यान सुन करके हमें भी अपने कारिक स्थान के सभी अधिकारियों का बहुत-बहुत आभारी हूँ और सभी आनंदकों को शुब कामनाओं के साथ में अपनी बात बोड़ी करते हूँ बहुत-बहुत बहुत आभार सर्व बहुत-बहुत भन्यवार अब समापन कारिक्रम को आगे बढ़ाते हुए आमंत्रन है श्री प्रवीन दंगरानी जी को निटेशक राश्क्रिय आनंद संस्थान प्रणाम भाईसर कारिशाला को कितना उपलब्दी डायट पा रही है यह हम आपसे सुनना चाहेंगे प्रुप्या अभी को नमस्कार और मेरा ब्रीट परीचाहिए है कि मैं प्रवीन भाईसर आप तो मेरा ब्रीफ परीच है यही है प्रवीन कुमार गंगराडे हूं और अभी वर्तमान में राज जानन संस्तान में निदेशक का दाई तो समाल रहा हूं और जो इस कायरकम्स के बारे में मेरे अनुभा हूं और मैं थोड़ा साजा करना चाह रहा हूं कि जो यो एच्वी या इसके साथ मेरा जो जुडाओ है वो 2016 में सबसे पहले हुआ था मैं पहला शिवीर माई 2016 में मैंने अपनी वाइफ के साथ कानपूर में किया था और इसकी प्रेणा भी मुझे मेरे जो पारिवारिक मेत्र हैं दिरेंच चतरुवधी जी उन्होंने दी थी और उनके कारण और मैं 2016 में कानपूर में हमने जब प्रस्टिक्शन लिया तो विशे जब सामने आ रहे थे तो जो सबसे पहला मरे को जिसको केतने देखना या ध्यान जाना तो कानपूर में उस समय में बड़ा बिजली का प्राव्लम रहता था और बहुत गर्मी इसी मेहने में मैं के मेहन होती है कि गर्मी में एसी में रहते हैं अब महां तो लाइट ही नहीं होती थी ज्यादा दर लाइट चली जाती थी तो पहले दिन तो बड़ी असुईदा हुई फिर धीरे जब यह बात सुनना शुरू की तो फिर उस से ध्यान अटके गया तो तीसरे दिन जब बागड़ि कि मैं की जो प्रात्मिक्ता होती है मैं जिसे महत्पॉर्ण समझता है उसको देखता है मैं तो मैं से दूरी है शरीर की तो मैंने महसूस किया यह उधारन से कि मेरे को इतनी गर्मी लग रही है जब मैं किसी में महत्पॉर्ण मूस गर्मी को मान लेता हूं तो मैं गर्मी महस तब से मेरा जो पहला मतलब देखने काम शुरू हुआ कि मैं और सरीष अलग अलग है जिसको मैं सबसे महत्पूर्ण मानता उस चीज पर द्यान चला जाता तो वहां से मेरी पहला जो द्यान देने की शुरुआत हुई थी और फिर जैसा भी श्रश्टी दर्शन पर बात हो र जानना चाहरा थी और जो चीतर कलर फूल और पूर श्रश्टी का जब वहां पर डिस्प्ले हो रहा था बड़ी स्क्रीन पर तो मुझे ऐसा लगा इसा हैसा हुआ जैसे की घीता में जैसे कृष्ण ने विराड दर्शन के रूप में अपने विराड दर्शन दिये थे वैस सारी खोस थी है मैं जानना चाहरा था बहुत सारी चीजों को विशे को तो मुझे सही रास्ता में लिया फिर जब मैं महां से लोट के आया तो जैसा लगता है कि बहुत महतून विशे है और इस विशे में अपनी कोई क्या भागीदारी हो सकती क्या बात कर सकते हैं तो जो सकतना जो तो फिर यहां पर एक आउसर मिला कि राजवायानन संस्तान में पोस्टिंग का मुझे टू मैंने सहरस में आपनी पोस्टिंग स्विकार की उससमें जब यह लागता था तो फोन का कमरा था हम लोग पांच लोग बेटके काम करते थे जो सवतिया जी भी हैं सूसमीता भी है उसे मैं जाइन किये थे सब लोगों ने तो चुगी में मूलतच जाइन डिरेक्टर था माइला बाल विकास में तो महां की जो सब लोगों को ये बड़ा अजीब लगता था इति सुख सुगी तो लोगों को बड़ा जीव लगता था कि यह क्या मालूम इसमें क्या हो गया है पर फिर मुझे जो मेरा संतुस्त था या मेरे को दूसरा जो वहां से बात करके आये थे कि यह परिवार और इसमें अपने इस पर भी कैसे भागीदारी कर सकते हैं तो मुझे लगा कि यह प्रस्ताव मेंने सुना मुझे बहुत अच्छा लगा और इससे बड़ा आराम मिलाये मुझे तो हमारे परिवार और मित्र लोग भी इ परिवार और मित्रों का कानपूर में हम लोग अगस्त मेने में चार मेने बाद ही फिर अगस्त में में खानपूर चले गए और इस प्रकार से वहां मेरा सेकंड शिवीर था उससे यह जो लाब हुआ कि हम लोगों को एक जो चर्चा होती थी या परिवार में या मित्रों में अब एक विशे मिलिया पहले मनावश बहुत सारी चीजों पर बात करते थे और उस पर समय बर बा लगाता चलता रहा फिर मैं जब आनन संस्तान से जो कुछ भी पोलिटिकल या जो परिवरतन हुआ तो फिर मुझे माननिय मंत्री जी क्या मैं मैला बालुकास में ओजडी के रूप में मेरे न्यूकती हुई अब मुझे लगा कि यहां मेरी क्या भूमिका हो सकती या क्योंक उसकी क्या भागीदारी हो सकती तो फिर हम लोगोंने और यहां एक आंगन वाड़ी को बाल संस्कार के इंदर के रूप में परिवरतन किया और उसमें थुड़ा बहुत का समझदारी वाला जो का में करने की कोशिच किया हालंगी वह बहुत सक्कम समय मिला और उसके बाद बदल गई तो नहीं हो पाया मैंने स्वयम भी फिर दो आंगनवाडियों में जाके कि बच्चों में सही संस्कार का कैसे विकास किया जाए तो मेरी भी समझ बड़ेगी में भी कुछ सीखूंगा और बच्चों में कैसे इसको कर सकते हैं तो बच्चों के साथ बात करेंगे तो बड़ा अच्छा उसमें अनुभा हुआ कि जब बच्चों के साथ कुछ बात करते थे यह वालिपूरी बहुत छोटे बच्चे नागनवाड़ी में होते हैं चार से साल के बच्चे तो बड़े जल्दी उनका क्या है कि अनु का आपका जो बात कहते हैं वो तकाल मान लेते कि आप जो बच्चों के साथ क्या बात कर रहे हो हमसे भी बात करें तो बहुत ही परिवर्तन है और माबाप की जिसको कहते हैं सबसे बड़ी कमजोरी बच्चा ही होती है तो जब उनने बच्चों में परिवर्तन और इतना देखा तो उनका भी बड़ा आकर्शन बड़ा इस तो उस विशह पे भी हम लोग काम कर रहे हैं इसके अलावा मुझे एक और जगह जो दिखी अपने भागीदारी करने की गरी बच्चों का स्कूल है जा बिना फीज के कुछ लोग पढ़ाते हैं तो वहां जाके भी मैंने छोटे बच्चों के साथ थोड़ा बहुत इस जारी है अभी सूब का अभ्यास सत्र जो बजय ले रहे थे वह भी मैने पिछले साल जाइन किया था तुसे मैं से मैं को देखना और मैं शरी को देखने का या भी आद्यान में लगातार करी रहा हूं बहुत सारी मान्यताओं के बारे में बहुत आराम मिला है मुझे और और यह जो समझ पाया हूं से मैं यहां भी पूरे दिन था इंट्रेक्शन कर रहा था तो हमारे साथियों की जो समझ है वो कहीं गुना बहतर है मुझसे लगता है कि कहीं गुना उन्होंने इतने आसानी से विशे को इतनी जल्दी समझा है तो यह बड़ी बहुत बड़ी उप कि अब प्रतिभाग्यों के स्वमुल्यांकन के लिए प्रतिभाग्यों को आमंतर करना चाहूंगी तो सबसे पहले नयंकती जी को आमंतरन है स्वमुल्यांकन के लिए सवह मुल्यांकन के समय बहुत ध्यान रखनी की जरूरत है जो डिस्प्लेइपर जो कॉइंट दिये हुए हैं उन चार प्रमुक वासना जी जिए वास सत्य प्रकाश जी का था ना हाँ जी सत्य प्रकाश भया दिखने ही रहते मुझे तुम इने इसले प्रकाश भया आ गए है अच्छा है नाम हिंदी में लिखा हुआ है ना तो इसलिए अगर इंग्लिस में दोड़ेंगे तो फिर यह मेरी भूल है तो नैनवती जी दो मिनट के लिए चार मिनट के लिए है ना आप से ख्षमा चाहूंगी तो पहले सबसे पहले सत्रप्रकाश भाई सापको ही इनवाइ करने के लिए भाई साब आपका आपको विनम्र आमन चंडेती है जी भाया नमस्ते जीदी नमस्ते भाया इस यह मैं अपने बेप्तिकत बारे में बात करूं उसके पहले थोड़ी सी में बात करना चाहता हूं इसके कारकरम के बारे में खासतोर से जैसा प्रवीन जी ने कहा राजानंद संस्तान 2016 में जब बना था तो मूलता हम लोग समझ पा रहे थे कि यह जो ब्यक्ति की आंतरिक चेतना जो है उसमें आनंद के अनगूती कैसे विक्सित हो पाए इसके लिए कुछ टूल देखा जाए कुछ ऐसी पद्द्यतियां खोजी जाए और उनका विस्तार अगर हो पाए तो साइद लोगों को लाव हो पाएगा तो इस द्रिश्ची से बहुत सारे लोगों से अलग-अलग भेंट होती रही चर्चा भी बहुत सारी हुई इसी दवरान राजुल भाईया और गड़ेश बगड़िया सरका भौपा लागमन हुआ और हम लोगों ने मुझे ध्यान है गाड़िम वैट के हम लोग जा रहे थे मंताले की तरफ तो मेरे मन में सवाल ही था जो आज बहुत सारे प्रतभागियों के बाद आज के सुबह वाले सत्र में आया था कि यह बहुत सारे लोगों तक कैसे पहुँचा जा सकता है तो मैंने भी बड़े उसस पूछा था कि इसको हम तो पूरे मद्यप्रदेश में चाहते हैं और यह से इतना सुनने में इतना कठिन लग रहा है तो इसको कैसे हम ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ले जा पाएंगे उसके लिए और फिर इतना समय जैसे समय ध्यान ठाकि आठ दिन का स्यूर होता है इ तो एक दो बार आउसर मिला सिविर करने का मुझे और फिर यह बात समझ में आ गई कि दरसल जो हम राजाने संस्थान के मोटों में कह रहे हैं कि व्यक्ति के आंतरिक शेतना को विक्सित करना है और उसकी स्वेम में समझ बनानी है वो तो सब पर लागू होता है हम पर भी ल आज में और शिष्टी के साथ किस तरह काम निर्वान कर पाएंगे तो यह एक स्वेश्टा हुई और इस दौरान भी पिछले पांच दिन से में लगातार हूं तो लगातार यह हर बार कही जाती है और मुझे यह स्विकृति है स्विकृति है कि यह जितना ज्यादा इस पे अगई और राजानद संस्तान में भी बाद में चुकी वह सुरुवाति दौर था बाद में हम लोगों ने यह कर लिया और हम इसको एक अपने धेवाक भी बनाते हैं कि हमके नारे भी लगाते हैं कि मैं आनंद में दुनिया अनंद तो मेरा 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 स्वेम का व्यक्ति का हमें आपके साथ ही शुरुआत हो सकती है तो समझकिशीशनी स्ुख्यटी करनी है परिवारतन जब स्वेम में होगा तो हमारे कारां में बेवार में और धीरे धीरे हम अ मारी इकता की तड़ेंगे तब साय हम उसको का दूसरों के लिए कर सकते हैं कह सकते हैं तो यह एक बा की हमारे दूसरे कार्क्रमों की वएस से ँचसर कार्क्रम कर रहे हैं उससे हमारे साथ में एक त्र की तयारी हूई है कि वह इन सब विष्यों को समझने के लिए मन से तयार हो ईपने जीवन प्रात्मिक्ता में यह बातें आ गई हैं और इस वज़े से भी हम काफी उस्वाहित हैं कि बहुत सारे सातियों ने आपको जब प्रस्तुत किया तो यह समझ में आ रहा था कि जिस चीज को समझदे में मुझे 4-5 साल लग गए वो चीज काफी आसानी से लोगों तक गई है और यह बात बिल्कुल स्पष्ट हो गई है कि यह इसे गहन जरूर है लेकिन जटिल नहीं है और इसको हर कोई समझ सकता है हर कोई इसको अपना सकता है बसरते उसकी अपनी तैयारी हो वो स्वेम में इसको करना चाहता हो तो यह बहुत अच्छी बात है और हम जरूर यह प्रया तो ज्यादा प्रभावी तरीके से जो जातर लोगों तक आंतरी गनभूती को इस्पष्ट करने की बात है वहां तक उनकी योगिता बढ़ाने की बात है उसमें हम भागिधारी कर सकते हैं बहुत बहुत धन्यवाद इतना ही के अनाद मुझे जी भाईया इस पूरी कारेशाला में मैं भी स्वभागे से जुड़ पाई अन्यकारियों के साथ में तो ये तो मैं बिल्कुल कन्विंस्ट हूँ इस बात से कि एक तैयारी दिखी हर प्रतिभागी की और रादर जितने भी प्रशन उकतर हुए वो सभी मुझे अपने लिए भी बहुत ही उपयोगी जान पड़े तो रिदर से आभार आप सभी प्रतिभागियों का करते हुए मैं एक बार फिर से सभी को ध्यान देला दू कि इस मुल्यांकन सत्र का उद्देश स्व मुल्यांकन है प्रमुक्त है ना तो हमारा अपना जिन बिंदों पर ध्यान गया ह उनको ही पर्टिकुलर्ली हम लोग यहां पर रखने जा रहे हैं कहीं से भी इस दुविधा में ना रहे हैं कि हमें कोई और मुल्यांकित कर रहा है हां इसका उतना उपकार जरूर होगा कि जो प्रबोधक हैं उनको एक तरह का उटसाह मिलेगा कि किस वस्तु को रखने में उनकी योगिता है ना कैसी पड़ी है कैसी बन पड़ी है इसको हम प्रबोधक भी मुल्यांकित कर पाएंगे और accordingly आगे आने वाले इस तरह की बहुत सरी कारिशालाओं के लिए अपनी तयारी कर पाएंगे तो जिनको ठीक से रख पाएंगे उनको साहरूप में आगे के लि अल्यांकनों को सुन रहे हैं तो इसी श्रंखला में अब मैं आमंत्रित करूँगी सुष्री नैनवती वरकरेजी को दिवी नैनवती दिवी आप अपने स्वम उल्यांकन को हम लोगों के साथ में साजा करिए प्लीज जी सभी को नमस्कार मेरी हावास सही से आ रही है ना मेरे नाम नैनवती वरकड़े है और मैं मद्दपर्देश के सीवनी जीले में क्रसीव भाग में कारेदत हूं और मैं करीब तीन सालों से मैं राज्यानंद सहस्थान से जुड़ी हुई हूँ और यहां पर मैं संपर्क वेक्ति की रूप में आनंद भाग कभी अपने यह कर रही हूं और मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मैं अपने जॉप के साथ में मैं आनंद का आनंद विभाग का काम आनंद पूरवक्त कर पाती हूं तो और इस बीच ऐसा करते हुए इस बीच जब यह कारेक्रम हुआ तो मुझे बहुत अच्छा फील हो रहा है और यह मुझे ऐसा प्रतीत हुआ कि सोने में सुभागा मैं बहुत दिनों से बहुत सालों से करीब दस साल हो गए मेडिटेशन को भी जी रही हूं मैं ध्यान में जी रही हूं तो यह चीज मुझे गहराई तक समझ में आई है और कुमार सर की है वो जो मुझे अच्छा लगा वो है समझ जब तक हम अपने भीतर समझ विक्सित नहीं कर पाते हैं हमें hand下去 कोयी आummी समझेगा और हम हम अपने भीतर जा पाते हैं वरना बिल्कुल भी नहीं जा पाते हैं तो संबंधों में प्रेम और किस तरह से लाएं परिवार में समाज में यह सर लोगों ने बहुत ही अच्छे से समझाया है जिसे हम अभी फालो करेंगे इस बीच मैंने बहुत सारे लोगों को मैसेज किया इस सिविर के बारे में कि मैं यह जानना चाहरी हूं तो मैंने उनको सिर्फ इतना पूछा कि यह सारो महविक मानवी मुल क्या है आप इसको सर्च करके बताना तो उन लोगों ने इतनी सी चीजों में इतनी उसको सर्च करके उन लोगों ने मैंने कहा मुझे समझाना आपकी कर दो बॉछ सारे जो पढ़ने वाले बच्चे यो और जैकी की तयारी कर रहे हुद्ध फारवर्ण किया और मैंने बोला कि इसको मुझे समझाओ मुझे पता नहीं क्या है तो उन ने विधा कि उनने सम्झाये मुझे तो उनने थोड़ा समझां इसको तो ये मुझे बहुत अ आगी का मैं राज-जगयान से मिलकर मेरे उर पर किसानों के इव उनके काम के साथ वैं वा उनकी साथ सबसे बड़ी चीज मुझे इससे मिला है जानकारी कि जब तक हम अपने भीतर समझ विक्सित ना कर नहीं करेंगे अपने अनुभव मतलब हमारे भीतर जानेंगे कि यह क्या है हमारे भीतर इसका प्रस्ट संड्र जब तक हम नहीं frame कर आङए जिए अब कि जब तक मैं पहले से भी अनुभाव करती आ रही हूं कि जब तक मैं अपने अनुभाव में ना लो मुझे अगर किसी ने कह दिया कि बेर खटे हैं तो मैं उसको नहीं मानती जब तक मैं उसको चक्के न देखू तो मैं यह कोशिस करती हूं कि जब तक मैं उसको टेस्ट करक मैं किसी को बाढ़ ने सकते हूं कि मैं वो उधारी ग्यान में किसी को नहीं दे सकते हूं बहुत बढ़िया दिदी, स्वाधित है आपका बाकी भी सभी प्रतिभागियों से मेरा विनम्र निवेदन एक बार धिहान दे लिजे कुछ इस जो सामने डिस्पले है इस पर कुछ चार पॉइंट्स दिये हुए हैं जिनके अंतरगत आपको अपनी अपना स्वामूल यांकन शेयर करना है कुछ मुख्य प्रस्ताव एक, दो या तीन प्रस्ताव बहुत सारे प्रस्ताव दिये गए हैं मानवस के स्वयम से लेकर के और फिर प्रकृति अस्तितुप तक लेकर तो जो कुछ एक, दो तीन प्रस्ताव जो आपके ध्यान में आ गए हैं जिसको आपने नैचुरल एक्सिप्टेंस सहस्युक्विति के बेसिस पर वेरिफाई कर लिया है और आप जीने का मन बना रहे हैं उसको जरूर मिंशन करें अपना ध्यान जा पाएगा उन प्रस्तावों पर एक रिविजन सा हो पाएगा इसके अलावा अपने थोट्स में अपने विचारों में जो चेंज देख पा रहे हैं पहले है ना जब ये कारिशाला शुरू हुई थी और अब जब खतम होने की तरफ है तो अगर विचारों में कुछ परिमार्जन हुआ है उसको जरूर मिंशन करें ये दो पॉइंट्स बहुत इंपोर्टेंट हैं हमारे अपने दृष्टिकोंड में जिससे कि हम देख पाएंगे कि किन प्रस्तावों को हम लोग ठीक से रख पाए और आपका ध्यान उन पर पूरा जा पाया किसको आपने महतोपूल पाया है अपने लिए इसके अलावा कितनी संभावनाए नजर आ रहे हैं इस UHV की वस्तू में अपने से लेकर के परिवार में संस्था समाज स्तर पर इसके साथ है ना कितना काम आपको करना दिख सकता है कितनी संभावनाए देख पा रहे हैं और आगे की आपकी क्या मिष्ठा बन रहे हैं कौन से योजनाए हैं जिसको आप प्रियाणवित करना चाहेंगे अपने निजी स्तर पर, अपने परिवार्य स्तर से ले करके संस्थान से ले करके और उसके बाद फिर दीरे समाज, राश्र और विश्व स्तर तक आपकी क्या योजना है तो खुल मिला के क्रमबध आपके स्वा मुल्यांकन को सुनना चाहेंगे रप्या धियान दे और इन पॉइंस के साथ ही अपना मुल्यांकन रखेंगे तो सही होगी रहेंगे जी मैं आप मैं आमंत्रित करूँगी श्री लखन असाथी जी को स्वा मुल्यांकन के लिए असाथी भाई सब स्वागत है आपका दीदी पर नाम जी नमस्ति भाया मेरी आबाज सुन पा रहे हैं जी भाया बिल्कुल स्वाश्च रूप से जी भाया सुनाई दे रहे हैं बिल्कुल ठीक सुनाई दे रहे हैं जी जी तो मैं लखनला लसाटी चैतरपुर्शे हूँ एक सरकारी स्कूल में प्रिंस्पल हूँ और पिछले लगबख चार साल से सतत रूप से राज्यानन संस्थान का वोलेंटियर हूँ ट्रेनिंग को लगए हैं जो हमारा UHB का कारिक्रम है तो इसको मैं कहूँगा अर्थ अमित अतियाखर थोरे बहुत ही कम सब्दों में इतनी ब्यापक जानकारी जो हमें प्राप्थ हुई है वो हमारे पोसल को भी बड़ा रही है और जो हम जीवन में करना चाहे रहे हैं उसमें बहुत बड़ी साहता करना बाद है जो आपके प्रबोधक थे उनको बहुत बहुत धन्नवाद दना चाहेता हूं क्योंकि उन्होंने जी सील का निर्वहान किया है हम लोगोंने कई बार उन्हें हो सकता आवेक दिलाने की और अध्यलित करने की पुशिस की हो पर उन्होंने बड़े ही सील के साथ तो उनके प्रती में बहुत बहुत सभी के प्रती के तक हूं जाद हो जी कह रहे थे कि मेरी ओशक्ता हिंदी अच्छी नहों लेकिन मुझे लगा कि बहुत ही बहतर हिंदी में उन्होंने कहा कुमार जी सभी जो भी प्रोधक रहे सब लोगों न बहुत इस पस्तता के साथ अपनी बातें रखी और जो भी हमारे कहीं संदेह थे उनको बहुत बहुत प्रेम के साथ दूर किया हम तो कहेंगे जो वह नर्वहन की बात करते हैं वह नर्वहन उन सब के सभाव में है यह मुझे यूएश्वी की टीम के लिए ब अब जो आपने ट्रिनिंग दी मैं रोज उसको लेके जो बातें हुई उसको लेके मैं सत्के दोरान तो ठीक है दूसे दर्मने सुबह लगबक सान समय भी लिया उसको एक बार जो मैं लेक पाता था उसको पूरा फड़ से अध्वपान पढ़ा और उस पर जो है विचार भ है अलाकि राज जानन संस्थान के साथ जुड़के बहुत सारे चीजें के लियर हो गई है और मुझे कहने में भी कोई संकोच नहीं है कि मैं जतना सुधर गया हूं ठीक हूं और अपने आपको भले दिखावा के लिए भी ही कहूं सुधरा हुगा दिखाता हूं क्योंकि मुझे अब ही लगना लगा है कि अगर मैं अपने आपको ठीक दिखाऊंगा तो नहीं भी हूं तो भी मुझे जवरन ठीक होना होगा क्य कि अब मैं समाज में ये दिखा पाया हूं कि मैं ठीक हूँ कि मैंने ये खुद में परिवरतन किये हैं और मैंने किये भी हैं कि अब शमय नहीं हो बताने का मैंने बहुत सारी अपने खुद के ब्रस्टाचार को भी ठीक किया है उसके संबंदों को भी ठीक किया है बहुत सारी चीजे मुझे में गलब थी इनको मैं राजानन संस्थान से जोड़के ठीक कि और लगातार उस प्रक्रिया में हूं तो मुझे कोई अब आंत्रिक कोई चोब अब दो कभी नहीं रहता है मुझे जो आंत्रिक जिसकी सांती है वो मुझे सहज रूप से रहती है आपने का तीन प्रमुख प्रिस्ताव जन्हें आप ज्यांच पाए प्रयूप कर पाए तो मानों परबार समाज प्रकति तो यह जो पहला तो यह के परस पर निर्भड था यह बहुत बड़ी बात है जो हमारी समझ में आई कली आपने यह परसों कली कुमार जी ने उधान दिया थे कि अगर हम दो लोगें घर में और दोनों में थोड़ा सा ठीक नहीं है अब एसी चल रहा है यह सी को बंद करना है तो कोई बंद नहीं करें अब यह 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 बंद नहों ना परयाबन को कितना प्रदूशित कर र रहा है वह मैं जबर्दस समझे विक्सित हुई कि आप अकेले आपका बैक्तिर जगड़ा भी समाज और प्रकति को किस तरह से प्रभावित करता है कि शम्रद्दी और दरद्दता को अच्छे से समझ पाया और सम्रद्द मुझे लगता है कि यह तो बहुत बड़ा ज्यान हो गया कि मैं गरीब हूं नहीं मैं तो बहुत सम्रद्द हूं अब मुझे सम्रद्दी का शत्प्योग करने की पेड़ना मिल गई है कि इसको कैसे जो है अपनी सम्रद्दी को समाज के शत्प्योग में कैसे इसको उप्योग कर पाऊं यह यह चीज मुझे शीखने मिली है और अश्टित की बात भी बड़ी अच्छी लगी मैं मेरे विचारों में जो परिपरतन देख पाता हूं तो यह तो मेरी शतत प्रक्रिया में अब शामिल है और मुझे कहने में भी कोई संकोच नहीं है कि मुझसे कोई गल्ती नहोती हो लेकिन मुझे अब मेरा अलार्म तुरंत बसता है और मैं उसको ठीक भी तुरंत मुझे उसको शार्वजनक रूप से स्वीकार करने में भी कोई डिक्कत नहीं जाती है तो यह जो प्रक्रिया है जो मेरे अंदर चल लगी थी वह और मजबूत हो गई यह मेरे विचारों में देख पाता है यह जो प्रक्रिया में क्या सम्हाओ ना देखता हूं निश्शित रूप से विचारों अदभूत है लेकिन शमय कम था और अधिक शमय की ज़रूरत है जो प्रक्रिया है वो भी ठीक है और इसके लिए हमें लगता है कि अभी और हमें कुछ रिफ्रेसर पोर्सिस की जब शम्होंना होगी आउशर मिलेगा उसे मैं जरूर्शंबलित होना चाहूंगा यूएच्पी कारे में मेरी निष्ठा और मेरी आगे की योजना तो इसको लेके थोड़ा सा आपको साथ ठीक न लगे लेकिन मेरी निष्ठा तो राजजानन संस्थान से है तो राजजानन संस्थान कहेगा यूएच्पी के काम को आगे बढ़ाना है तो उसको बढ़ाऊं हुआ जो भी कहेगा लेकिन यह भी कह दूं कि यह दोनों एक ही है जो राजजानन सनस्थान चाहे रहा है वह यूएच्पी चाहे रहा है क्योंकि निस्था सब्द था है इसलिए मैंने कहा कि इसको बहुत इसपस्ट कर देने की जरूरत है और मैं प्यक्तिकत कोर पर पूरे छेतरपु जिले में इसके लिए काम कर रहा हूं लगाता मैंने लगभग सौ सिक्षिकों के साथ कि इसकारी को कई बार किया हुआ है अलबराम कारेकम को उनके रिजल्ट्स में परिवर्टना है वह ऐसे स्कूल थे जहां रिजल्ट्स कम था और इन स्कूलों को राश्टी इस्तर पर चिन्नित किया गया था भारत सरकार द्वारा उन स्कूलों पर के टीचर के साथ हम ने काम किया और अलबराम के माद्यं से राजनानस तंस्तान के कारेकमों के माद्यं से उन टीचर में बदलाव हो भी देखा उनके पढ़नामा में बदलाव कि शाधु तीनिसों के साथ हम लोगोंने काम किया एंएम हैं जो फील्ड में काम करती है कि यह भी बड़ा त PROF है के हैल्थ वहाग में जो भी काम है बाकी उपर सब लोग रिपोर्ट कर रहे हैं जो ग्रामिन्शित्य का काम करती यह उसके उपर कि जित्ती में अथोर्टी यह आलार रिपोर्टिंग अथोर्टी के साथ हमने काम किया और उन एन्म के बेभार में उनके कारिस्थल में काफी परिबर्तन हम लोगों को देखने मिला अभी जब मैं वैक्सीनेशन करा ने गया तो वहां से दी उसने के शहर हम लोगों जहां तो चीज देखने मिलती है तो यह इस तरह के कारिकम हम लोग चला ही रहे हैं और इसको लगातार हम चलाने वाले हैं इसमें अब चुकी नौकरी उतनी जीवन में महात्रपुर्ण नहीं रहे गई है आर्थिक रूप से जरूरत है तो वह चल रही है चलेगी भी नौकरी की जेगे कोई कंप्रोमाइज नहीं है लेकिन अब रात्मिक्त हमारी जो है वह एक ऐसे कारिक्रम हो गए है खुद का बदलाओ और खुद के बदलाओ के साथ जो आपने कहा शम्रद्धी का जो है शत्प्यों तो यह इस तर पर भी शम्रद्धी है कि मानली जी हम मैं बहुते क्रूप से भी हो मांशिप से मैं जहाँ प्रिंस्पल हूँ उहाँ मैने पहले में यहां प्रिंस्पल था उहां टीचर्स के संबन ठीक नहीं थी अब मैं नहीं प्रिंस्पल हूँ तो मेरे मन में क्लेटी आई मैंने उनसे कहा कि देखिए बच्छों जहां बच्छों के हित की बात है इस्टूडेंट्स के हित की बात है वहां में प्रिंस्पल और जहां स्टाफ की बात है तो वहां आपका कलेग हुँ में प्रिंस्पल बिल्कुल नहीं है हम परस पर निर्वहन करना है जो डूटी आपके वो मेरी मेरी कोई अलक्ष डूटी नहीं हो इसका इतना अशर हुआ कि हमारा स्टाफ उसने जबर्दस्त जो है परफॉर्म किया अच्छा सुधार किया और मैं जब टीचर बच्चों के साथ उनके पेरेंट्स को बुलाता हू अच्छा भी लग रहा है सुनने में बर समय के थोड़ी सीमा को आपको जान किलाना चाहिए जी मैं समाप्त करता हूं और मुझे सर्फ एई बात कहनी है जो अभी अभी रहीती रजनी शरोडा जी की शिलाइड में वो मुझे एक चीज जो मुझे है वो मुझे से हटनी पा रही है कि हम ऊपर से सुरुगात कैसे करें मैं इसके पीछे एक बाक्या एक मैं टॉल लुग में सुना देना चाहता हूं कि जब हम नोगाओं में पटबारियों के साथ काम कर रहे थे पटबारी भी रेवेन्यू की मूह लेका है और जब इस तरह की बात करते बलबीर बुंदिला जी हमारे साथ दमेश ब्यास जी हमारे साथ जो आज जोड़े हो गए तो पटबारियों ने कहा कि सर आप किस शंपूर इमानदारी की बात कर जो ऑफीसर्स इस ट्रेनिंग को देखने आ रहे हैं उन ओफीसर्स के थाने की उनकी सब बुस्ता सरकेट हाउस में हम लोगों ने अपनी जेव से क्यों अब आप बताएं कि हम हमारी ये बाधता है कि हम उनकी बुस्ता करें दूसरी तरह आप जो बात कर रहे हैं दूसरी इसलिए मैंने उ तो उनों ने बहुत अच्छे से अपनी बात रहे हैं आपके जो भी वाइस शांसलर आए जो भी टीम आए उन लोगों ने बड़े अच्छे से बात की थेंक यू वेरी प्रशाब आपको भी प्रणाम और आभार मैं एक बार फे से विनम्रता से ध्यान दोलाना चाहूंगी कि ये उभयत्रिप्ति का कारिक्दम है तो जितना सहयोग आपको प्रबोधकों से मिला है प्रबोधकों को भी आपके एक्स्प्लोरेशन से उतना ही वस्तु को और गंभीता से समझने में सहयोग मिला है तो बस इतना सा अनुरोध है कि ये आभार तो अल्रडी एक्स्प्रे तो बस इस विनम्र निवेदन के साथ में मैं इस कड़ी को आगे बढ़ाना चाहूँगी और इसी क्रम में इन्वाइट करना चाहूँगी अब सुश्री प्रेमलता उपाध्यायर जी को स्वा मुल्यांकर के लिए प्रेमलता दी आपका स्वागत है यह भी बताना चाहूँग कि प्रेमलता दी के बाद बलवीर सिंग मुंदेला जी को इंवाइट करूँगी तो बलवीर भाइसा प्लीज आप इसके बाद तयार रहेंगे प्रेमलता दी नमस्टे दीदी प्रेमलता दीदी आप सुन पा रही है दीदी आपका माइट तो ओन है पर मुझे आपकी आवास सुनाई नहीं दे रही है क्या और लोगों को दीदी आवास सुनाई रही है ने अधिकांस के नेट प्रॉलम रहती है सम्भोए कि नेट का इस्टी गड़वा पूश है मुझे आपकी सुनाई दे रही है लेकिन अभी आपकी आपकी आवास बिल्कुल सुनाई दे रही है अब आप पाध्या आप सुन पा रही है न मुझे हलो बिल्कुल ठीक से बढ़िया बहुत बहुत धन्यवाद और मैं अपना परिशय देना चाहूंगी मेरा नाम प्रेमलता उपाध्या है और मैं माध्यमिक शिक्षक के पत पर दमोह में शाष्की केशोराम पांडे कन्या उच्चितर माध्यमिक विद्यालाय में पदस्त और विगत तीन वर्षों से आनंद विभाग से जुड़ी हुई हूं और स्वयम का आकलन कर रही हूं विशलेशन कर रही हूं जो की यूएच बी से जुड़ा हुआ भी एक महत्तोपूर्ण विश्या है और मेरे शौक भी यही है कि मैं स्वयम आनंदित रहकर दूसरे को आ आपने कहा था कि प्रस्ताओं ना तीन तीन प्रस्ताओं रखना है जिनमें कि मुझे कोई बदलाव महसुस हुआ तो पहले दिन जो एक प्रस्ताओं रखा गया था कि सुवीधा सुवीधा को लेकर जिसमें कहा गया था कि आपके पास कितने कपड़े है क्या आपने गिंती क्ये 되어 के लिए फ़ेरफ जोए कि और समझे षिसे रहता है लो लेना है यह चाहिए है तो एक समझे विख्षित हुई कि सुविधा के लिए हम हमेशा प्रयास करते हैं लेकिन उतना फायदा नहीं होता है हम सिर्फ ट्ने प्रति करें जितने हमारे लिए जरूरी है दूसरा प्रस्ताव था समझ का कि जब समझ विखसित होती है तो नजरिया बदल जाता है बहुत सारी चीजों में जब समझ नहीं रहती है तो हम दूसरी तरीके से देखते हैं लेकिन जब समझ का विकास करते हैं सोयम में तो बहुत नजरि या बदलने से ही समझ मतलब एक भाव और वानी और आचरन वेवार सभी कुछ बदल जाता है कि क्या सब का सुख समान है तो मैंने ही इसमें जवाब दिया था message में कि नहीं सब का सुख समान नहीं है शायद मैं पहले की बात नहीं सुन पाईती लेकिन जब मैंने वास्तों में पढ़ा जो कहा गया था कि हां सबके सुख समान है तो जब मैंने अपने आप में वो समझ विखसित की तो मुझे लगा वास्तों में सबके सुख समान है यह हमारी योग्यता पे निर्भर करता है और चंपता पे कि हम उसको किस रूप में लेते हैं तो बहुत अच्छे जो आप लोगों ने बात रखी है जो समझाया है कि हम प्रस्ताव रख रहे हैं और उसको आपको अपने आचरण में क्या परिवर्तन हुआ उसके लिए लेके बहुत बढ़िया था और एक और प्रश्न था कि विचार पहले और तो आनंद विभाग से जो हम लोग जुड़े हुए हैं उसमें भी यही है कि वास्ताव में स्वयम में बहुत परिवर्तन महसुस किया है और वो लोगों ने देखा है हमारे विद्यार्थियों ने देखा है बच्चों ने देखा है और परिवार के सदस्यों ने देखा है का सह कर्मियों ने महसुस किया है कि इस प्रक्रिया से जोड़ने के बाद बहुत फरक आता है तो मेरे विचार और जो अभी पांस दिन से कारेक्रम जो अटेंड किया है उसमें भी बहुत अच्छे से वो ब मैं मुझे बहुत बदला और परिवर्तन आया है हर व्यक्ति के प्रति वस्तु के प्रति और व्यवस्था के प्रति सब के प्रति मैं सोचने के लिए मजबूर हो गई हूं कि मुझे क्या क्या करना है फिर अगला प्रश्ण था कि प्रस्तावना और प्रक्रिया में क्या संभावना देखती हूं मैं तो प्रस्तावना और प्रक्रिया में अपार संभावना देखती हूं बस ये इस बात पर निर्भर करता है कि मैं उसे कितना आत्मसाथ कर पाई हूं जब तक मैं स्वयम के आच् को ना तो स्वयम अनुभाव कर सकती हूं न दूसरे को करवा सकती हूं और इसके लिए मुझे स्वयम में परिवर्तन समाज में समाज से संबंदों में और साथी परियावरण के प्रती भी सह अस्तित्तु की भावना रखना होगी तब ही मुझे उभाय सुक प्राप्त होगा और एक अखंट समाज का निर्मान हो पाएगा अगला जो था कि UHV के जो कारिक्रम है उसके प्रती मेरी प्रती बद्धता तो यह बहुत ही अच्छा कारिक्रम था और स्वयम के मुल्यों के विकास का कारिक्रम था और इसमें परिवार समाज आसपास तो मैं पहले तो स्वयम के इस तरपर ही इसको अपनाना चाहूंगी बहुत अच्छे से यह जो अभी कारिक्रम था आया तो समझ में है लेकिन फिर भी अभी उसमें बहुत विकास करने की आवश्यक्ता है उतना नहीं आया जितना आप पहुंचाना चाहते थे शायद और बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो थोड़े बहुत शंकाएं हैं मन में लेकिन शायद आगे के कारिक्रमों में और अच्छे से समझ में आएगा तो मैं यहीं चाहती हूं कि मैं स्वैम में बदलाओ करूं उसके बाद परिवार संस्था अपने आसपास अपने पड़ोसी और रिष्टेदारियों में रिष समाधान यही होता है कि स्वैम पर बतलाओ, स्वैम का मुल्यांकन करना होगा, हर पल स्वैम को जाचना होगा, सजकता लानी होगी और इसी से एक नियायपूर्ण और नियायसंगत समाज का निर्मान हो पाएगा और उसका मैं एक स्रोध बन पाऊंगी, वहत वहत आपने अपने जीने से है ना जोड करके एक प्रयोग भी किया कपड़ों को ले करके और उसमें आप देख पाईं कि आपके पास आवशिक्ता से बहुत अधिक है इस तरह के प्रयोगों के साथ ही आश्वस्ती बन पाती है प्रस्तावों की ओद आपका प्रयाग सा राहनी और अब मैं आमंत्रत करूंगी श्री बलवीर भाई साब को बलवीर सिंग बुंदेला जी आपको आमंत्रन है श्रमुल्यांक्तन के लिए और आपके बाद हमें मंत्रन रहेगा सुष्री सुरभी दूबे जी को यदि मैं बहुत से एक बाक में कहूं तो इस सिवर से उपलब दी है सुख को समझ पाया मैं सुख क्या है उसको मैं समझ पाया और मैं बताना चाहूंगा कि जितने भी जो सुमुल्यांक्तन है उनको मैं नोट किया है तो मैं उसे पढ़ रहा हूं तो मैं पहले प्रिस्ताव पहला जो पॉइंट दो का फश्ट उसके बारें पताना चाहूंगा मैं अपनी समझ को किलियर कर सका कोई प्रिस्ताव जो मानता सम्मेदना के आधार पर न मानकर अपनी जाच परक या जानने के आधार पर ही उस प्रिस्ताव को मानने की समझ विक्सित हुई इस सिवेर के माद्यम से जैसे की मानाव में क्या है जड़ क्या है चैतन के बारे में समझ वही विक्सित हुई सह सुईकिर्टी एक्छा चाहना सम्मान योगता स्रेष्टा का सही-सही को हम सही-सही धंसे समझ पाए अगे प्रिस्ताव के रूप में जो हमारे सामने चुपी थो भी नहीं गई वात है हमारे जांच परक्त में यदी ठीक लगता है तो ही उसे आप गरन करें ऐसा हमें साओ दिया गया था तो बातशी से सम्माद से तो मैंने सोचा कि साथ में अपने बच्चों पर बहुत सारी बात मलब अपने पिता के रेलिशन से उनको थोपता हूं तो मैंने तई किया कि किसी चीच को करना है और साइध मैं गुष्षे को फिर्ट पैरक्श में ले जाता हूं और मैं पिस though लाकर तो साइध में comprend तो जो बिचारों की बात करूं तो साइद इसके पहले मैं राजानन संस्तान से जड़ा हुआ हूँ और राजानन संस्तान का जो फष्ट वेच रहा है उसका मैं पर्ति भागी रहा हूँ तो जो बिचारों का बिचारों में परिवर्तन है बिचारों में पहले से ही मेरे जीवन में परिवर्तन आया है फिर भी और अधिक तरीके से हम अपने बिचारों को किलियर कर सके इस वश्ट को हम समझ सके गहराई से यह मलब बिचारों परिवर्तन हुआ और यह रहा की विच तो मैं बिल्कुल अपने स्वेम परिवार के संस्ता में, समाज में की एक विवस्ता के रूप में अपने आपको इस्थापद कर पाऊंगा, ऐसी मेरे सोच समझ बिक्सेत हुई है, जब मेरी सही समझ और सहज स्थापद कर पाऊंगा, तो सायद वह सार भौमेग होगी, सभी क मान होगी, तो मैं अपने आप में हो, अपने परिवार में हो, और समाज में भी अपने आपको इस्थापद कर पाऊंगा, ऐसा मैं अपनी संभावना देख पाता हूँ कि अपने आपको कैसे स्थापद करूँगा, नेक्स्थ है, यूएच्बी के साथ हमारा जो की आपने क कि निश्ठा और आगे कि क्या योजना है तो उसके बारे मैंने लखा है UBHP के साथ अब हमारा गहरा संबंद सहर्ज स्युकर्टी को सही समझ के साथ बन गया है और आगे भी यह नरंतर बना रहेगा ऐसा मैं समझ पाऊँ और अपना योगदान देकर राष्ट और विस्व के लिए परिमार जिन का कार्मे कर सखूँगा अंत मैं बस मैं यहीं कहूंगा कि जो सही समझ है उस सही समझ को मैं विक्सित कर पाया और उस समझ के साथ मैं अपने संबंद वो जो हमारी सुबदा है उसको हमें सही सही को प्योग कर पाऊँगा यह मेरा अनभाव रहा है अंत म मैं हमारे UHB की जो टीम है उसके लिए बहुत धन्वाद देता हूँ, मैं कहना चाहूँआ कि आप सभी लोगों का बहुत अच्छा बेवार है, बहुत ज्यान है, बहुत सा अन्वाव है, आपकी पूरी टीम और राजानन संस्थान की पूरे हमारे अधकारी हैं, सभी टीम को म को पदाई देता हूँ, को मुझे यस सिवर में जुड़ने का मौका मिला और आगे भी मुझे अवफसर मिलेगा, तो साहर। साहित, मैं अन अपने और सिऔर की कार भी आगे पीछे कर करता हूं साहित, उस्में आगे पीछे करके मैं उसको करून लूंगा लेकिन इन सिवर को इस प्रकार के सिवर को कभी एकनूर में बहुत-बहुत भुद धन्मा, थैंक यू सुमर्च अभार बल्गेटी, सुरभी जी आपको आमंत्रन है आप सभी को अवास थोड़ी बढ़ानी पड़ेगी, बहुत दीमी आज है अभी बेटर है, थोड़ा बेटर है लेकिन थोड़ा और तेज हो पाए तो अच्छा रहेगा हलो, अभी ठीक है हम? जी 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 आप सभी को मेरा बहुत-बहुत नमस्कार मैं राजानन संस्थान की एक आईटी कंसल्टेंट की तरहें हमापर कारे रहे हूँ काहन है तो जैसे बोलते हैं कि कही न कहीं keyword न किसी उदेश से हर इंसान को कहीं भेज़ा जाता है तो उसी तरह से मैं अपनीइस जॉइनिंग को भी मैंने हमेशा देखा, शुरू से देखा और राजयानन संसान से जोड़ना ही अपने आपने एक उपलब्दी की तरह ही मैंने इस चीश को माना इसी से जुड़े हुए कुछ जो मेरे अनुभाव रहे जब जैसे ही मैं जुड़ी और अभी बहुत समय नहीं हुआ तो ये जो हमारा दुरिष्टा है मताब राजयानन सुल्थान और अब आप सब लोगों से तो ये बहुत हमारे डिये इंपॉर्टेंट है इस कारिशाला के बीच में जो कुछ अनुभूती हुई वो मैं आप लोगों से बताना चाहूंगी तो जो अनुभूती है वो कुछ इस तरह ऐसे है कि आज समझाया कि दुनिया में सबसे मुश्किल कार्य अपने आपको समझना और समझाना है अपने मनमस्टिश्क में चल रहे द्वंद को शान कर पाना भी सबसे बड़ी चुनाती है और यदि व्यक्ति कहीं संगर्ष कर रहा है तो वह अपने ही विचारों के बीच में कर रहा है ये मुझे कुछ अनुभूती जो हुई वो सबसे पहले थी फिर उसके बाद में जो हमारा आपने जो कुछ प्रश्न पूछे हैं जैसे कि व्यक्ति का लप्दी के उसमें तो उसके जुड़े हुए तीन पॉइंट है मैं शायद सही-शही शब्दों में या उस तरह से तो नहीं रख पागी हूँ लेकिन फिर भी मैं इन उप्लब्दियों को समझानी की कोशिश कर दी हूँ हम व्यर्थ ही अन्य कारकों को दोशी मानकर उन कारकों को दुख का कारण बना लेते हैं यद भी दुख हमारे भीतर ही पनपा है इसलिए सुख को भी अंतर से ही लाना हमारे लिए सुनिष्चित करना होगा दुख को कम करने का सबसे अच्छा तरीका है सुख को बढ़ा लेना दूसरी जो समझ विक्सित हुई हो हुई कि मैं को समझ पाना मुझे बहुत अच्छी शुरुवात लगी और उसे समझने के लिए सही समझ को समझ पाना वह भी सहर सीक्वरती से हुआ एक बहुत ही महतलपूम चीत समझ में आई तीसरा जो है वो है समर्धी को अन अर्थों में नए अर्थों में नए तरीकों में भी समझना हम समर्धी को अधिकतर वस्तों से या हमारे आसपास में क्या अविलिबल है उससे जोर के देखते हैं लेकिन हमें समर्धी को परिवार समाज और तक्रती के रूप में जो हमें म जहां विचारों में बदलाओ की tı तो विचारों में गम समय में बहुत बदलाओ हुम हम देख पा रहे हैं शमट्राय पी ह्मारी और सम्थावनार जो है वो अननतो रापार है उच्विकी वस्तु विषये प्रक्रिया में जो हम सम्थावनार देखते हैं मन है आप लोग के सामने वो जो चीजे हैं सबसे पहले तो एक है है कि हमने यह कारेकरम सही मायने में हमारी स्वयम की अनुभूति के लिए है मन में कई बार उत्तर पाने में हमें दिखकत होती है हमें कई तरह के अस्मन्जसों को की सितिसे हम गुजर्ते हैं क्योंकि शायद ये इसलिए है क्योंकि हमारे जो अनुभाव हैं उस विशय में कम हैं हमारे हो सकता हमारे जितने सहबागी हो अलग-अलग तरह की सबके अलग-अलग अनुभाव हो तो इस विशय में में मेरा ये मानना है कि हमें कुछ इस तरह के प्लेटफॉर्म का निर्मान करने के आवश्यक्ता है जिसमें कि किसी विशय विशय को लेकर सभी अपने अपने अनुभावां को साज़ा कर अनुत्रित प्रश्नों का उत्तर प्राप्त कर सकें यह एक तरह की एक हम संधावना देख सकते हैं दूसरा जो है वो कुछ कहीं महसूस हुआ कि जैसे हम हमेशा स शुरू से जिसमें से हमारी कारे का शाला चाल हुई उस दिन से हम देख रहे हैं कि जैसे की सर्व प्रथामी हमने पहले देनी कहा कि यह एक प्रपोजल है और हम किसी पर भी फोर्सफुल यह थोप नहीं सकते तो आज हम सब यहां जो लोग जोड़े हुए हैं वो सब अपन आज के माहौल में लोग इन विशयों में कम रुची लेते हैं जुड़ना नहीं चाहते हैं अतहर एक हमें ऐसे माहौल बनाने के आविशता है जो अधिक से अधिक लोगों का धान इस और आकर्शित कर सके क्योंकि यह बदलाव उन लोगों और लोगों के लिए भी आविश आपको रोग रही हूँ जितने भी सुझाव है वो भूती महत्रपून है लेकिन एक फीडबेक फॉर्म दिया हुआ है अगर उसमें इन सुझावों को डिटेल में हैना लिख देंगी तो हमारे लिए उप योगों रहेगा यहां पर बस इन बिंदू पर हैना अपने विचा आप सबी से बस जुड़कर यह जो एक नई यात्रा शुरू हुई है उस दौरान मुझे कुछ पंतियां जो है समझ में आई मन में चली तो मैंने उनको बसकावगश पर ऐसे ही रफली थोड़ा सा लिख लिए है तो मैंने उसको थोड़ा सा एक शीशक दे दिया मैं स्वाय पर खूप तो अगर अपार कौशल है मुझ में मैं खोज में चल पड़ू तो अगर अपने आपको पाजाओं अपने आपको से हां पर मतलब है भगवान या हम जो जिसको डिवाइन पौवर करते हैं स्वायम को समझ सकूँ तो अगर तो अंत्यम लाइन यह है कि अपने को समझ सकूँ तो अगर धन्यवाद तो आप सभी परिवार के सदस्यों को सुनना बहुत अच्छा लग रहा है हमारे बीच में हमारे परिवार के वरिष्ट कुछ सदस्य भी उपस्थित हैं जिनोंने ना केवल वस्तु को समझा है बलकि समझ के साथ बहुत सारी योजना है जहां जहां है ना वो लोग अपना प्रतिभाग कर रहे हैं वहाँ पर उन योजनाओं को इंप्लिमेंट करने का काम कर रहे हैं तो आप में से ही एक चेर्मेन NC UHV प्रोटेसर चारण प्रोटेसर एस्टी चारण सर भी हमारे साथ में तो सर को हम लोगों नो गाटन सत्र में भी सुना था एक बार फिर से अफसर पर भी उनके जो भी योगडान रहे जो योजनाओं उनको जरूर सुनना चाहेंगी चारण सर पर नाम सभी पुर्तिभाग्यां को साधर नमस्कार और इस राजय आनंद संस्तान के रूप में मध्यप्रतेस सरकार के एक अभीनों प्रोग्राम के लिए राजय सरकार का राजय में भी अगर होगा तो निश्ची रूप से इस दिशा को लेकर हम चल रहे हैं उसमें किसी इस्तान पर जाके आगए बढ़ पाएंगे मैं अपनी यूएश्वी की जरनी को जब देखता हूं मैं समझता हूं कि यहां जितने भी आनंद के जुड़े हुए हैं जिनके ऊपर बहुत जमवारे है कि इस विसे को अपने आपको स मधए के और अप के आनंद को जुख्रों के पहुंचाने कि जह रहे हैं यह सभी मेहत्वपून लोग है और कुछ विसेश्यश मैं इस बात को इसलिए कह रहा हूं कि मैं अपने आप मैं मैं जब मैसं Bowl कर रहा हूं मै मैं मेरे में पुछ तो ऐसा भाभ था अपने आपको समझने का भाभ लोगों में सेयोग fakir करने का भाभ आप जब मैं इसको और विश्था से रसलिवे कि आप कभी ey को विरोध मनने लें बहुत ही मुश्किल काम होता है कि किसी बात को विरोध मनने लेना पृतिक्रिया नहीं करना और रियक्शन नहीं करने के वज़ार रेस्पॉंड करना सबसे जीवन का यह मुश्किल काम है तिन्हों काम की विरोध इस्तास से देखता ही मुश्किल इसी तरह से आपको कम नज़राती तो आपका दूर है उसके साथ विरोध में लेना पर्तिक्रिया नहीं करना यह आसान सा लगेगा लेकिन अपने घर में अपने कारे इस तल पे बड़ा मुश्किल लगे यही आपकी परिक्षा की घड़ी है आपके लिए सब के लिए समझने का विष्व है अपने सोम लेकल का विश्व है और इस मैंने इसमेंकुछ्व कि की अपने को में इसपोरिश्क allora कर रहा हूं मुझे लगता है कि करना के आप में कुछ हुआ है ङो आपको आपे सामने इसको मेरे अपने का शेत्र के रूप में रखना चाहूंगा कि जब लूप में रूप में हुआ तो कारे शेत्र बहुत बड़ा है और कारे को करवाना यह काम है और उस नाते इस उस प्रशाव से की आपको विरोधन करना है आपको प्रतिक्रिया नहीं करके रेस्पॉंड करना है इसको देखता हूँ तो लगता है मुश्किल है लेकिन असंभव नहीं है उधान की लिए को हूँ कि जैसे इस पद पे होता थे बहुत से लोग आर्टियाई लगाते हैं आप पे खलाफ वह से चीज़ें लिखते हैं पर शुविदा कर्मी थे हमारे इंश्टिटी गे और वो दूसरों के कहने पर लिखते रहते थे पूछते रहते थे पिर इसको अख़़आ हो मिश्यूज करना थे लेकिन मैं मैंने मैसुश किया है कि यह सुविदा कर्मी इसको मैं अगर चाहूं तो सखर होने के नाथ इनक को मैं एक मिन्ट में निकाल भी सकता हूं नोकरी में निकालना को मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं वाइस चांसर के लिए वाइस तो मैं अगर विश्य को पढ़ रहा हूं समझ रहा हूं मेरे डिचके फुरे विद्यारच्ते कि मैं अपने आपने गग अंधर बात नहीं है और यदि नहीं समय मेरे प्रति जो व्यफ करあり शौन बातों को प्रशारित नहीं करने का भाव बना मुझे लगता है कि वह एक मेरी तरह से इसी तरह से देखता था कि अक्सर जैसे आप किसी बड़े का दाईतों पर काम करते हो तो निचों के लोगों को सरकार के साथ और आपके साथ में वह सारे कोट के से वगरां चलते रहते थे ही ऐसा ना परिवार नहीं से अपने ना परिवार, समाज परिवार, समाज वह का परिवार है, सुमझ पाते हैं अब इस घड़ी को हम कैसे समस्झ पाते किसे चोटे चेशे से अपने आप में घर्म साथ कर पाते हो मैं तो कुछ लोगों के मेरे वीची बनने से पहले सरकार के साथ केस चल देते उसमें एक सिक्षक थे जो सरकार ने उनको कर लिया और सब्सक्राइब करने के बाद कोट में चले गए तो कोट ने उनको इस्टी दिय जो इसको परिवार के नाते क्या बन सकता है वह अगी और यह जो नहीं हो वह करूंगा तो भी मैं उसकी विस्तार से सुना और विस्तार से वाता है कि आप क्या प्रिक्सा करते हैं यह जितना इंट को रखे इस बात को रखे पिल्कुस त्रोंत ध्यान में आगे मैंने सबसे जो हमारे यूएस्थ्पी के माद्व से जिन लोगों को पहचान पया था उसमें जो ऐसा मुझे वेक्टी लगा जो ज्याहे कर सकता था और वह उसकी अपना केश की मेरेट देखो चाहे और वह कोड में की चीज़ लगता है कि आपने परिवार के रूप में देखते हैं तो लगता है मैं ऑपने ड्रावर को देखता हूं कि सबस्क्राइब और मेरे पास दूर्बागे से कि एक रावर नोकिन मुश्किल में इसली के तहूं को सुबह आता है और रात को तक तक तो और भी जाने पेलिए के लिए कोई समय नहीं की मैंने अख्ति नोकरी के साथ चलेगा तो इस बाद में पूछता आफ कैसे जाएगा कि यह बात आश्ची तो वह आस्चर से चक्रीत हो गया कि वाहिस चांसर किसे लिफट लेकर चला जाएगा मुझे लगता है कि मेरे जीवन की प्राइवर्टी है मेरे साथ की लोगों की जीवन की इतनी प्राइवर्टी है मैं हमें सब पांच-छे बज़े घर में आने के बाद सको चुछी दे देजा था रात में मुझे अगर कहीं जाना होता था तो मैं खुड़ गाड़ी चला के जा उसनाते आप उनको प्रभाइद कर सकते जैसे बहुत से बहुत से चीजे मैंने अपने जीवन में मैंसुझ की और बहुत तरीके से इस विशे को विद्यार्थियों के अभी वह वह तक पहुंचा है और अभी भी आपके साथ मिलके मेरे लाइक जो भी काम होगा उसके लिए संफुनरा कर में जो आप सबश्राइब कि तो जैसे की कि बिचारों की का मिरूंचा कुछ कम हुए है अब विचारों के लिकिन विज़ा सकते होगी को विजव-विचारों के घटा का वींड़ी सब्सक्राइब करने की यह जो डियूरेशन है बड़ा होगा और धिरी-धिरी करते करते हो सकता समावत भी हो जाए और यही जब बनेंगी वह हमारा निमत रूप से मिलने वाला और निरंतर रूप से मिलने वाला आनम होगा मैं समझता हूँ कि आप सब बहुत ही जुमवारी से बड़ी जुमवारी के लिए तयार होने और पूरा मद्यपदे सरकार ने जो आप से अमीद किये उसको संपोर्ण करने में सक्सम होगे मेरी सुबकामने आप सब के लिए और मेरे लायक जब भी कोई काम मेरेगा नहीं से हमेसा आपके लिए तयार हो बहुत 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 दन्यवार बहुत बहुत आभार चारंशर अभिनंदन आपको अब मैं इसी शंख्या में आमन्चित करूंगी श्री धीरेंद्र चतुरवेडी जी जो भूपाल से हैं और पूरी कारशाला में हमारे साथ ना केवल जूड़े रहे बल्कि अपने इंपुट्स के साथ में है ना अपने निवेशों के साथ में हमारे साथ में इंटरेक्ट ह आपकी आवाज में चुनाई पड़ रहे हैं माइक को अन्म्यूट करना पड़ेगा अगर आपका माइक अभी न्यूट है बंद है माइक माइक अगर कुल पाई तो आपकी आवाज में तक पहुच बाएगी आपकी इन पांच दिनों में सर का साथ बराबर बना रहा तो सर आपसे अपेक्षा है कि आप अपने एक्स्पिरियंस को हमारे साथ शेयर करें और इस सभा से के साथ अपनी उपलक्तियों को और अपनी विचारों को साजा करें नमस्ते सर नमस्ते नमस्ते दिदी सभी को नमस्कार आज इस कारिक्रम में जो हमारी मंत्री महदाया उपस्थित होने वाली है और चेयर्मेन साब वाइस चेयर्मेन साब एए सीटी रजनीश जी तो हैं ही और सभी गणमान्य उपस्थित सज्जनों गंगराडे जी इंद्रपाज जी चारण जी राजिल भीया और साथ ही में जो टीम है सबसे इंपार्टेंट हम लोगों के लिए जो इस प्रकार के कारिक्रम होते हैं जिसमें कुमार भीया जो है वो हमेशा उपस्थित होते भी हैं और पांच दिन तक कुमार जी ने जी ने मोहित जी ने और बाकी सब लोगों ने जो मध्यप्रदेश की पूरी एक आनंदक की टीम कि उनको जो संबोदित किया है और जीवन में जो चेंज लाया है उसका में विधत पांच दिनों से पराबर देख भी रहा हूं और मुझे यह कहते हुए हर्ष है कि मैंने पहले दिन जब उदगाटन समारों में बहुत सारी चीज़े बोली थी उसमें एक चीज मैंने जरूर यह बोली थी कि मध्यप्रदेश में जो राज्यानंद संस्थान है वो संसोला से जो महनत कर रहे हैं उसके कारण जो आनंदक बने हैं और उनके बीच में जो बदलाव है या उनका जो एक लेवल है वो अल्रेडी इतना अच्छा हो चुका है कि यूएच वी की टीम के साथ जब काम करेंगे तो काफी अच्छा लगेगा मैंने जब पहली बार शिविर अटेंड किया था तब दिलशाज जी और पवनें जी यहां पर आये थे उन्होंने शिविर किया था मेडिक अपस में तब हमने यह समझा था कि जो चेंज है वो बहुत ट्रिमेंडस है काफी ज्यादा चेंज होता है जबकि इस शिविर में यदि हम बात करें तो मैंने यह बिलकुल महसूस किया कि एक लेवल पे तो आनंदक पहले से मौझूद है मतलब उतनी संभावनाएं जो पहले जगाना पड़ती है वो अल्रेडी उनके मन में है तो उनके लिए यह और अच्छा हुआ उसको तराशने का काम इस शिविर ने किया और उसके बाद में मुझे लगता है कि बहुत अच्छा होगा जो रजनिश जी ने बोला कि मद्यप्रदेश में यह सब चीजे फेलना है तो मद्यप्रदेश में करीब ऐसा में मानके चलता हूं कि 8.75 करोड जनता है जिनके बीच में यह सब चीजे हमें फेलाना है तो अभी यूएच्वी का काम और राज्यानंद संस्थान का काम बहुत बड़ा है मतलब छोटा काम नहीं है और वो भी तब जब हम सभी लोग चाहे राज्यानंद संस्थान के हैं यह यूएच्वी की हमसे पूरे देश में प्रोफेशनल एजुकेशन के साथ में काम कर रही है वहां पर कोई भी व्यक्ति बिना अनुरियम के बिना कोई पैसे के यह सब काम करता है और इसी प्रकार के सारे लोगों को हमें जोड़ना भी है जो स्वयम यह प्रयास करेंगे कि सब के साथ इन सब लोगों का यदि मध्रदेश की बात करें तो करीब पोने नो करोड जंता का और इसी डंग से पूरे देश की बात करें तो हमको उन सब के पास पहुँचना है और उनमें ये जिग्यासा होना चाहिए कि ये आनंद के लिए ये human value के improvement के लिए सारे लोग अथक प्रयास में शाम है जिसा गंगराडे भाहिया ने बोला था कि उन्होंने जो अपना शिवीर कानपूर में अटेंड किया और उसके बाद में खुद में जो बदलाव आया उसी के कारण वो सब लोगों को जागरत करने के लिए कोशिश कर रहे हैं और उसी ढंसे सत्यप्रकास जी ने भी बता इस पूरी चीजों को फेलाना पूरे देश में पूरे समाज में ये सब चीजे जाना चाहिए तो मुझे यसा लगता है कि इसमें हम सब लोगों का जो भी प्रयास हम कर सकेंगे वो हमें करना चाहिए शेरिंग जो हमारे सारे पार्टिसिपेंट्स की हुई है और अभिहाल घिरेंजी और देंगे इसके बाद में जितने लोगों की शेरिंग हुई है उसी से हम सब को समझ में आता है कि कितना बदलाओ है और कितना चेंज ला सकते हैं मैं तो यह माणन हुआ कि आनंदक के लिए यह जो है यह सारे परिवर्तन काफी इजी है और अल्प विराम कार्यत्रम के माध्यम से जो सारी चीजे चल रही है उससे बाकी जितने शिविर मैंने तो इसके बाद में आनलाइन के कई शिविर अटेंड किये हैं फेमेली के साथ लिए में जो शिविर होते हैं वो अटेंड किये हैं रोज सबेरे जो साड़े-पाँच बजे सबेरे शिविर चलता है जो पिछले साल जून से चल रहा है मतलब अब तो एक साल हुने आया है उसको तो यह सब चीजे जो चलती है उससे हम बहुत सारी प्रेर्णा लेते हैं स हम लोगों के समझ का लेवल जो आगे बढ़ता जाता है उसी से परिवर्तन आता है वो परिवर्तन स्वयम में आता है स्वयम में आने के बाद में बाकी लोगों को समझ में आता है जब उनको समझ में आता है कि किसी पद पे बेठा हुआ व्यक्ति इतना चेंज होता है तो वो भी उसको follow करने की खोशिश करता है और सबसे अच्छी बात जिसी आपने हमने यहां पर देखी है कि UHV में सबसे पहली बात ही यह की जाती है कि यह हमारा प्रस्ताव है आप इसको जाचिए परकिए आपको ठीक लगे तो इसको अपनाईए आपको ठीक नहीं लगे कहीं कोई problem हो रहा है समझ में नहीं आ रहा है discussion कीजिए और उसको स्वयम में उतारे में एक example जो है वो युदिस्ठिर का जो महाभारत में कोट होते हैं कि युदिस्ठिर से दुरुनाचारे जी ने बोला कि आप सत्य बस इतना ही एक वाक्य आपको याद रखना है कि हमेशा सत्य बोलन नहीं कर पाया बोल नहीं पाया तब बात होई कि भाई युदिस्ठर इतने आसानी से नहीं समझ पा रहा है बाक degrees बलना सही है जबकि उस्हे युदिस्चिर ने जब अपने जीवन में उतारा तब उसने बोला कि गुरू जी अब मुझे जो है ये पाठ है याद हो गया इसका मदलब ही यही है कि हमें अपने में जब परिवर्तन आ जाएगा हम अपने में वो प्रस्ताओं को ग्रहन कर लेंगे तब हमें समझ में आता है और हर चीज राइट अंडरिस्टेंडिंग और नेचरली एसेप्टंस के लेवल पर यदि आ जाए तो आप और हम किसी का भी कंपिटंस बढ़ाने की कोशिश करेंगे हम रियक्ट करने के बजाए रिस्पांस करना चालू करेंगे और मैं एक एक जरूर यहां कोट करना चाहूंगा जो गणेश जी हमेशा कोट करते हैं कि चाहे यह किसी को समझाने के लिए या किसी के मन में किसी दूसरे के मन में उता गया तो आपके आसपास के सारे लोग आटोमेटिकली होने लगेंगे और जो स्वयम में चेंज होता है वो सर्वो पर ही होता है और भ्रस्टाचार के बारे में भी एक आनंदक महुदय ने अभिहाल सर्जन ने भाई ने अभिहाल कोट किया था तो वहाँ भी एक बहुत अच्छा एक्जामपल गनेश जी दियाए करते हैं कि भ्रस्टाचार करना या किसी से रिश्वत लेना उसको ये लगता है कि वो जो सामने जिससे रिश्वत ले रहा है उसका वो रिलेटिव नहीं है उससे वो अपने आपको रिलेट ही नहीं कर पात जब कि वो रिशवत लेके जिसके उपर खर्च करना चाहता है उस से रिलेट होना चाहता है उसका रिलेटिव वो अपने आपको समझता है जब इस धंग की चीजे होती है जब हम पूरे संसार को अपना समझने लगेंगे, relative समझने लगेंगे संबन्धी समझने लगेंगे तो हम ना किसी से रिश्वत लेंगे ना कोई हम से रिश्वत लेगा ना हम किसी को रिश्वत देंगे ये सब चीजे जो है ब्रस्टाचार या इस टाइप की जितनी भी चीजे हैं उससे निश्चित रूप से हम बरी होंगे और बड़ा अच्छा लगेगा मैं आप लोगों के लिए एक जानकरी जरूर और देना चाहूंगा कि इस कारिक्रम की तरह जितने भी कारिक्रम UHV के होते हैं उनके वीडियोज जो लेवल वन के और लेवल टू के दोनों के जो वीडियोज हैं वो यूट्यूब पे अवेलेबल हैं तो जिन भी भाई बहन जिनको इसको और तराशना है और समझना है वो यह ना समझें कि इसका कोई material available नहीं है आप केवल YouTube या Google पे जाके सर्च करेंगे AICT की website से सर्च करेंगे तो ये सारे videos वहाँ पे available है day one से लेके और last सारे lessons तक के और level one के भी है level two के भी है अभिहाल आप और हम level one तक अपने आपको concentrate करें और जितने ज़्यादा उस videos को बार-बार देखेंगे और साथ में यदि आप अभी जैसे इंद्रपाल जी और आपको रज्यानन संस्थान से लिंक्स वगेरा सब उपलब्द हो जाएगी तो आप उनके साथ बाकी कारिक्रम में भी आप पक्का जुड़ सकेंगे और मेरी तो यही ख्वाइश है कि हम मध्यप्रदेश में गाउं गाउं तक हर लेवल तक मैं चुकि एजूकेशनिस्ट हूँ अकेडमीशियन हूँ तो युनिवर्सिटी में तो हमने बच्चों के लिए और फेकल्टी के लिए स्टाफ के लिए इस कारिक्रम को लागू कर दिया है तो हम सब लोग उसके अंतरगत चा रहे हैं परन्तु जब हम बच्चे बच्चे तक पहुँचने की कोशिश करेंगे तो जहां मेरा सहयोग होगा मैं पूरे राज्यानंद संस्थान के साथ जुड़के और उशा दीदी के साथ जो मंतरी महोदाया है हमारी उनके साथ पूरे प्रदेश तक पहुंचाने के लिए मैं कटीपद्ध हूं और आगे की जो भी योजना होगी उसमें निश्चित रूप से मैं प्रतिभागी रहूंगा मैं सभी यहां पे जितने अटेंडीज हैं उन सब का शुक्र देता हूं और एक धन्यवाद में जो है परिक्षित जी का विशेश कर से देना चाहूंगा जो यह पूरे स्लाइट्स और सब चीजे बदलते हैं और दिलशाज जी और पाउनेंद्र जी जिन्होंने अपने भूमी का आप सब लोगों के बीच में आपस में जोडने की लग से कुमार भाईया, मोहित जी, उपासना दीदी, जीतेन जी और इन सब का भी धन्यवाद देना चाहूंगा जिन्होंने बड़े अच्छे से यह कारिक्रम पांच दिन का मत्री प्रदेश के सारे आनंदक के लिए किया है शुब कामना ए धन्यवाद, नमस्ते दीदी जी, स्रुमानी सेर, बहुत-बहुत आभार, देश के रिदय स्थल, इसमें अवस्तित मत्री प्रदेश में राज आनंद संस्थान के सभी आनंदकों के साथ, हमारी यह चर्चा बहुत अच्छी तरीके से आगे बढ़ रही है, और इसी क्रम में अगला आमंत्रन है, विरें प्रदेश के अगला आप रखिये बात को रखिये तो इतो सभी का स्वागत जिते भी प्रति भागी इस पूरे कारिकरम के द्वरान रहें, तो गंग्राडे जी को और सत्या जी को बहुत बढ़ाई कि उन्होंने एक इंस्टिूशनल रूप में इस कारे को जोड़ा, अगल साब की नी कारणों वश्च नहीं रह पाए व्यत्तिकत कारणों से, और इन्पाल सिंग जी लगातार इस कारे कमें बने रहे, तो जैसा मैंने कहा कि इंस्टिूशनल रूप में जोड़ बना किसी भ एक पहला जो एक वरक्शॉप को सकती है, तो उसको मैं पहले कह देता हूं कि जहां जहां पर मैं रहा हूं, जाबुआ में तो जग्दी से सोदियाजी जुड़े ही हुए हैं, तो जाबुआ रहा, उज्जैन रहा, जबलपुर रहा, पोशंगाबाद में रहा, विदिशा म में रहा, जितने भी जिलों में मैं रहा हूं, तो वहां रहकर के तो लगातार जो है, मैं प्रयास करता ही रहा, बोर्ड ओफिस में भी रहा हूं, अभी भी डारेक्टेट में हूं, तो मेरा प्रयास लगातार बना ही रहा है, जो उनको लेकर के काम किया जाए, और इसको है और अब एक बहुत अच्छा अवसर इस दिश्टी से हो गया कि हम राजयान संस्थान के साथ जुड़ गया है तो संस्थागत जब एक संचालन के रूप में कहें तो काम करना ज्यादा असान हो जाता है कि दूसरी बात मुझे कुछ अपने वी अन्भाव की बात है तो मैं तो जैसे लोग अव्यवस्था में रहते हैं तो बहुत सारे लोग तो अभी तो जो लोग यहां जुड़े हुए जो कि अव्यवस्था में जुड़े हुए लोग नहीं जो अनंदक जितने भी लोग हैं वह सबके सब लोग वह हैं जिरुन स्वेच्छा से इस कारे को स्विकार आए और इसका आर्थ यह होता है कि वह कहीं ना कहीं कुछ ठीक करने और कुछ ठीक होने की प्रक्रिया में उन सब्सक्राइब कर लेंगे क्या तो उनको एक विलीप सिंग भुरिया जी के कारिकर में जाना था मैंने का हाँ तो हम दोनों चले गए तो एक सज्जन जो है कलिक्टर हमारे थे वह बड़े सज्जन टाइप के दो जीन सो तीन चार्ट में अपना काम चला लिया करते थे तो नौन आई-स टाइप के ज्यादा लगते थे तो जिन सज्जन से मारी मुलाकात हुई वह धोती वह एक लूंग तो चलो बहुत बाते बताने में तो पर बड़ी आनंद आएक बाते थी कभी और उसके वारे में चर्चा कर लेंगे तो पर जब वह वह जो सज्जन थे उनका नाम चुकी बार बर लिया जा रहा है अभी सुमानी जीमिन नाम लिया तो प्रफेसर गणेश बागडिया नाम लेते हैं बार बार लोग तो जब उन्होंने एक आत बात हमसे पूछी मुझसे पूछा आप क्या करते हैं तो उन दिनों में जो डीपीपी प्रोग्राम शुरू हुआ था उस समय और लेटरेसी पे भी काम करते थे तो मैंने बताया कि यह करते हैं आदे घंटे बताया तो उन्होंने मुझसे पूछा कि अच्छा यह सब लोग यह लिटरेट हो जाएंगे तो आप संतोष्ट हो जाएंगे को जाएगा सारा काम मुझे बड़ा निराशा हुई मैंने का इतिक तर तक समझाया इनको कितनी मेहनत कर रहे हैं दिन रात दोड़ते हैं स्कूलों में तो सब लोगों की मैंने जैसा एक आम आदत होती है बताया कि ते लोग जो है संवाज में सारी लोग गड़बर है इसलिए नहीं हो पाएगा तो उन्हें लोग मान लीजिए लोग सपोर्ट भी करने लग जाए आपके सिक्षा के काम को सपोर्ट करने लग जाए तो सब ठीक हो जाएगा क्या तो फिर मुझे लगा कि यह तो बड़ा मुश्किल प्रस्टिम ने पूछ लिया कि पढ़ जाएंगे तो क्या हो जाएगा ठीक है जाबुआ में था उस समय जाबुआ में उस समय लोग लोइस लेटेसी डिस्ट्रिक्ट था वो तो पर मैं तो थोड़ा दि लोग आप शाक्षार नहीं थे पढ़े लिखे नहीं थे वह कहीं जादा ठीक ठाक जगह थी जहां जितने जादा पढ़े लिखे थे वहां तो नहीं तो पूछे तो फिर क्या करना होगा तो मैंने को तो यही समझ आई थी तक कि भी पढ़ा लिखा देंगे तो चीक हो जाएगा पर यह भी प्रकड में आया आपके पूछ जब इसको तो रिफ्लेक्शन कहते हैं कि जब सोचा तो पता चला कि पर लिके तो मामला और बर्बाद हुआ चला जा रहा है तो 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 नहीं ने कहा तब तक है वो लंच का टाइम होगे हमारे लिटर साथ भी आ गए तो मुझे रहा कि इन रिखती कि यह जो कह रहे हैं कुछ बात में हुआ करते थे तो मैंने बाराई जो समय वारे वियार सी होते थे उनको सब को फोन लगवाया जगदीश जी भी है उसमें जब को घर पे बुलाया और मैंने का कि भाई सब लोग जरा आ जाओ कठे हो जाओ और यह कोई सज्जन आया इनकी बात सुनो कि उसके अगले दिन की है वे लिए वग्यादी दिन की बात है अगले दिन ऐसाथ मैं एक व्लोग में भावरा ब्लॉक uris सब को बलाया और उस दिन क्या हुआ कि हमने जो है जह हम जिसा क्लोनी में रहते ठों देखावे और भुलावे में लो रहते थे तो सबके पास वह करते थे हमारे पास होते थे तो रुपए में रात फील्म करते थे तो उधार घॉठार हम एक लेक खरीद लेंगे तो उस दिन बात यह हुई थी एक चोटी बात बंद की जो आप करना चाहते हैं वह आप आवशक् कि शाम को बी वी सीय हो लेने चलना है मैंने कहा चलना तो है पर यार यह बता हो कि हमारी वास्ता में आवशक्ता है की नहीं वह बना रहाएं पर वह आवशक्ता के लिए सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब करता हूँ मेरे लिए तो अगेन ये शिविर ये जो वक्षॉप हुई है अगेन कुछ नई बातों पर मेरा ध्यान उस पर गया है और मैं समस्ता हूं की जो लोग है वह पहले से बहुत अच्छे लोग हैं जैसा मैंने का कि स्वेच्छा से जुड़े हुए लोग है तो आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत और अभिनंदन भी और धन्यवाद भी अच्छी जब परिवार के सदस्यों के बीच में बात्चीत होती है तो समय का पता नहीं चलता है तो 12 बज़े से हमने बात शुरू की है और लगवग लगवग दो बजने को हैं जिसमें की ऐसा ऐसी अपेक्षा है कि दो बज़े तक ये एक सेशन खतम कर दिया जाए जिसके के बात हम लोग तीन बज़े से दुबारा से स्वह मुल्यांकन का सेशन शुरू करने वाले हैं तो इसको ध्यान में रखते हुए अब मैं आमंटित करूंगी श्री इंदरपाल सिंग जी को जो निदेशक राजे आनन संस्थान के रूप में अपना योगदान भी दे रहे ह हैं और इस कारेशाला के साथ अपने वह सारे इंपुट के साथ शुरुवात से ही हम लोगों के बीच में हैं तो इंदरपाल भाई साब आपका स्वाधत है अपनी उपलब्दियों को और इस वरक्षवाप के साथ जुड़े हुए एक्स्पीरियंस को हम सब के साथ शेयर कर मेरे मेरे पुरे परिवार को बहुत बहुत नमस्ते हैं जदैसे नमस्ते भाई साथ मुझे बहुत अच्छा लग रहा है यू एच्वी टीम और आइसीटी इस के टीम के जोड़ हुए लोगों से बात करने में मैं जादे भूमिका नहीं लोगा समय की भी सीमा है इसलिए मैं अपनी बात को सीधे तरीके से ही कहूंगा तो शायद मुझे लगता है जादे सार्थक होगा तो पंद्रे माई को जब रजनीश जी का कारेकरम सुना तो हमारी मान ने मंत्री जी की या पेक्षा थी की राज अनन संस्थान की गतिविद्यों को थोड़ा विक्सित किया जाए उसी कड़ी में रजनीश जी का ये कारेकरम हुआ था और रजनीश जी के कारेकरम के बाद राजानन सहस्थान का ये विशार बना कि हमारे जो आनन्द अखे हैं, हमारे जो कुछ प्रतिभागी हैं, उनके साथ हम लोग एक सिविर आयोजित करें, यूएच्वी टीम के साथ. मैं सचे मन से आप लोगों को ये कहना चाहता हूं कि हम राजानन सहस्थान के जो भी हमारे कारे करम हैं, या आनन्द सभाओ, या आनन्द कलेंडर हो, अथवा आनन उत्सव हो, उन सभी कारे करमों में हमारा जो संप्रेशन का माध्यम था लोगों के लिए वो प्रायोगिक अध्यम से अपनी बातों को लोगों तक पहुंचाने का काम करते थे, मैं सुयम बड़ा अनुमना था, मैंने सत्प्रकाश जी से ये कहा भी कि मुझे लगता है हमको हमारे प्रति भागयों को थोड़ा ब्रीफ करना चाहिए, क्योंकि मुझे ये कारे करम थोड़ा थोड़ी में खहा सभाने और भी सियद्ई कोई कि भी मिन तो कि यह पुर। तो मुझे लगा कि यह करिक्रम सथधानतिक भ包括 क्रवश्रा शाहिट कॉर्ष्टि' नहीं कि यह बात शुनजे में और कोई итоге चर्ष्ट में करती है यह से कारे करम नहीं है यह को सुनने या सुनाने वाला कारे करम नहीं है तो मुझे लगा कि यह कारे करम थोड़ा सा बहुत अलग है और इससे मुझे नई दिस्था मिली जब मुझे लगा कि इस कारे करम में तो सह स्विकर्थी की बात होती है इस कारे करम में हम स्रेश्टा की बा कुछ हुआ उस्थिती यह कार्यकरम में अपनी स्माने iti起 होड़ा कि ये कहारी करने का है कि यह कौर्व करने का है और इसलिए मैं उस टीम को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ कुछ इसने इतनी सारी महनत करके इतना बड़ा काम किया है और हम लोगों तक पहुँचाया तो मैं इसके लिए बहुत कर्टक हूँ जो कि इस कारिकरम से जो सबसे पहले मैंने सीखा कि मन की जिग्या से को सांथ करने का एक ये भी तरीका है कि जब हम लोजीकली कन्विस्ट हो जाते हैं जब हम समझ जाते हैं क करते हैं मुझे लगा कि ये राज अनुस अस्थान के लिए पर हमारे पास सी की दूसरी विदिय हो गई है जिसको लेकर कि हम लोगों के पास जा सकते हैं तो जिनको प्राइयोगी के माध्यम से उसस्थि नहीं होती है तो यह कैसा विशह है इस विशह के माध्यम से सब्सक्राइब करने के लिए बहुत मेहनत की है जो छोटी छोटी बाते हमारी समझ में आती है उनके उनका इस्पस्टी करण जो हम कभी नहीं समझ पाई थे जैसे मेरी कुछ साथी ने कहा भी कि दया किरपा करूना सरेष्था योगता च्छंता इच्छा विचार आसा यह बात हम सुनते हैं सुनते रहे हैं परंतु इनका इतनी बारेकी से विसलेशन करने का कभी मोका मिला हो उनको इतनी बारेकी से हमने कभी समझा हो ऐसा मोका कभी आया नहीं हमने भी बहुत सारी चीज़ों को बहुत सारी तरीके से देखा है सोचा है समझा है परंति इस बात क माध्यां से जो हमारे समझ विक्षित हुई है ये हमारे लिए बहुत महत्कून है और ये समझ ना केवल मुझ को ये राजाना संस्थान को बलकि हमारे सभी पृति भागियों को बहुत आगे तक ले करके जाएगी और समाज में अब वो अधिक विश्वास के साथ अधिक घरो आएं ऐसा मुझे नहीं लगता है हम दोनों तरीके से तैयार हो गए हैं इसलिए इतनी बढ़िया व्याख्या इतना अच्छा सलेबस इतनी अच्छी सब्दावली हमारे लिए वास्तों में बहुत वर्दान है व्यक्तिगत रूप से भी राजाना संस्थान के लिए बी मध किरिया पर ध्यान दूं और मैं समझता था कि जो बड़ी वाते होती है जीवन में वही महपून होती है वही जांचने की योग होती है आपका बहुत से फाइट हो गया किसी सबर्डिनेट से हो गया किसी रिस्तेदार से कुछ ऐसी बात हो गई किसी पडोसी से कुई ऐसी बात हो गई जिस पर शुटव को देख और समझा तो मुझे लगा कि नहीं मैंने मेरे इस तर पर मुझे क्या डिस्टर्वैं रहे हैं जहां कोई भी दूसरा आदमी बीच में नहीं आ रहा है कि ऐसा भी कुछ है तो मैं देखा कि दिन भर नहीं बलकि प्रति घंटे ऐसी कोई नहीं कोई बात हो जाती है जो मुझे खुद मेरी खुद की बात या खुद की विचार मुझे इस करते हैं तो मैं यूएश्वी की टीम के लिए इस बात के लिए भी बहुत बड़ा अभारी हों कि उन्होंने स्यम मेरे अंदर जो डिस्क्रबेंसिज होती है उसको अब मैं इस बात से परक्षका हूं और इस बात से मेरे समझने की च्छंता या जो मेरी योगिता है वो विक्षित होई है और उसे ही किसी बात को जाशता हूं होने में जयादा शूष सवुए हर म années इस मेरी परिवार commits well है कि मेरे पास मेरे हैं और मैं है कि मेरा सुचे string के जो मेरे मैं शुञें के लिए कुछ काम करके देखता हूं मैं पहले भी कोशिस करता था कि आप तीनों लोग वैक्षिन लगा लीजिए वह तीनों ही लोग चोड़िस-पच्छे साल किये इसके हों में चुक्कि उसमें से दो तो आप अपने खुद की उनकी योगता बढ़ाने के लिए काम करें तो मैंने उस एक्सपरिमेंट को इन तीनों के लिए करना चाहा और उन्होंने मुझे कई सारे करान बताए कि हम बिमार हो जाएंगे तो मैंने का मैं इलाज करांगा हमारी खाना बनाने वाला नहीं है तो मै 27 तारिक की शाम को उन्होंने अपने सहमती दे दी 28 तारिक को हमने उनका स्लोट गुब करके उन तीनों लोगों को वैक्सिडिशन करा दिया तो मुझे लगता है कि अगर हमारी योगता को हम सही अर्थों में सच्चे मन से सच्चे तरीके से बढ़ा करके इंप्लिमेंट करत हैं तो उसका कोई ना कोई नतिजा करस निकलता है ये सारी चीजे अगर हम शेक पाएँ है यहte कि टीम के मात्यम से यह हम सीख पाए हैं और हमको बड़ा घर्म हैसूस होता है कि सीखने के यह भी कोई तरीके हो सकते हैं उसके लिए निसंदे आप सभी लोगों के परती मेरी बहुत-बहुत कर्टक जिता है आभार भले ही नहीं हो पर मेरी कर्टक जिता भूजाब रहे इस क करता हूं कि इतने बड़ी प्रियासों के बाद इतने कम समय में उन्होंने हमारे लिए कारिकर मायोजित किया हमें बहुत अच्छा लगा मैं प्रोफेसर सुमानी और धिरेंद भाया को भी बहुत-बहुत धन्यवादेना चाहता हूं कि उन्हें तर हमारे साँ जोड़े प्रोफेसर रजनीजी के दोरा बिचो बाते हमको गई हैं जाते जाते भी हमको एक बात समझा गए कि रियक्ट नहीं करना है रिस्पॉंड करना है और रजनीजी के दोरा जो आरेसके बारे में भाव रखे गए हैं हमारा प्रियास रहेगा कि हम उन सब चीज़ों को अपने मिश कर रहे हैं वगर होते तो इस वह इसी विचालधार की व्यक्ति है उनको बहुत प्रिणा मिलती और राजाना समस्थानी गति विद्यों के लिए बहुत महत्पूर्ण होता परंतु कोई बात नहीं वह हमेशा आते रहेंगे इन गति विद्यों को हमनी रंतर मनाये रख प्रारंव में हम मतपर्दैस से छी प्रारंव करना चाहेंगे इस वरकार से मत प्रदैस में मत पर्दैस के नागरीक होdy यह जैसा की अभी हमारे सामने बात आई थी कि हम लिए समस्थिमॉन ने हैας स्विए परिवतन कर लिया आ वह ली माननता को मैं भी मानता हूं इस पुरे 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 परिवार को, जोड़ होए सभी लोगों को, और विसे सरुप से उन पृती भागियों को, जो इस कारेकरमी उपर थित थे, जिनों ने बहुती तथपरता के साथ, और बहुती लगन के साथ इस चीज को सिखा है, मुझा पूरा भरोसा है उनके उपर की य बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं, बहुत बहुत थेंक्स, मैंने थेंक्स ओल फ्यू, थेंक्यू, थेंक्यू, बहुत बहुत आभार इंदरपायल भाई सभ, और भविश्य हे तु बहुत सारी शुब कामना है, चब्श माई को प्रारम हुई ये कारेशाला, अभी स्वम उल्यांकन में सहष्विकृती के स्तर पर प्रस्तावों पर सहमती बनी हुई दिख रही है, कुछ की जाच अभी भी शेश है, जीने के स्तर पर तो पूरी जाच अब प्रारम होगी, अगर आनंद के मार में ये प्रस्ताव सहयोगी हुए, तो बार-बार ऐसी ही गंभीर चर्चा और विचार मन्थन है तुँ, कब तक सभी संबंधियों को, राज्य आनंद संस्थान के सभी आनंदकों को, हम सभी UHV टीम की ओर से सहरदय प्रनाम स्वीकार हो, शाम को तीन बजे से सारे चार बजे का सत्र फिर से यथावत चलेगा, जिसमें शेश बचे सभी आनंदकों के स्वम हुल्यांकन को सुनना हम सब के लिए उखलब धी दायक रहेगा, तो दुबारा से तीन बजे फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए रणाम, नमस्कार, नमस्ते सभी को, जी नमस्ते सभी को, नमस्ते, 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 नमस कि सभी को नमस्ते और साधर धनियवाद को नमस्ते और इव मुल्यांकन सब्सक्राइब दुबारा जुड़े हैं तो आप में से जो भी एंड्रेस करके अपनी मुल्यांकन रखना चाहें सामने जो स्लाइड दी हुई है उसमें समय कभी आप लोग ध्यान रखेंगे और जो बिंदू है अगर उस बिंदू आर अपनी रखेंगे अपना मुल्यांकन रखेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा तो उस कड़ी में गनेश जी ने सबसे पहले हैं रेस किया है गनेश जी कुस्तुरी अम लोग ने लंच के लिए थोड़ा बहुत कम टाइम दिया जी शाथियो को नमस्कार है मेरा नाम गनेश कानड़े हैं और मैं मत्रपजेश का खंडवा का निवासी हूं का साथियो मत्रपजेश राजजानन संस्थान का मास्टर ट्रेनर और जिला संपर के विक्ति के रूप में मेरा दाइत्व हैं साथ ही मैं एक सामाजिक कार्य करता हूं और विभिन्ना एंजियों के साथ में मिल करके स्वतंत्र रूप से स्विच्छिक सिवा छेत्र में काम करता हूं और बहुत कम समय लूंगा मैं कि इस यूएच्वी सिवीर के मद्यम से मेरी व्यक्तिकत उपलब्दी क्या है एक से तीन परस्ताओं जो मेरे ध्यान में आए मैं उस पर बात रखूंगा कि एक तो मैं इस सिवीर के मद्यम से जो परस्ताओं आये थे उनने मानों परिवार समाज को लेकर जो प्रस्ताओं सिवीर में रखे गए थे तो सरक्रतम तो मैं जो मैं और सरीर है उसको समझ पाया हूं और दोनों अलग है इस बात को समझ पाया हूं और स्वयम के उपर जो जाज की तो उसी के अनुरूप मुझे लगा कि मद्यब्यदेश राज्यानन संस्थान का जोल पर विराम कारकम हम करते हैं और सांत समय में अपने अंतरात्मा से जुड़ करके उसके जो निर्देश है उस अनुशार अपने अंदर सफाई करते हैं तो उसी अनुरूप यहां पर मैं जो मैं और सरीर दोनों को समझ पाया परिवार में विश्वास और पुरक्ता का भाव जो है उसको भी मैंने जाचा अपने उपर समाज वो प्रक्रती अस्तित्व को लेकर के जो प्रस्ताव सिवीर में रखे गए थे तो उन प्रस्ताव के अनुरूप मुझे लगा कि हम समाज के पुरक है और प्रक्रती के साथ में पुरक्ता का भाव जो हमारे अंदर होना चाहिए वो अभी कम है और उसको और अधिक होना चाहिए समझ को समझ पाया हूँ और जो मानो मुल्य है उसको कैसे पुरक्ता के भाव में ला करके और हम अनन्द पुरक्त जी सकते हैं इस बात को मैं समझ सका हूँ कि साथियो गनीज भी आँ जाच एक एक जो टॉपिक आप बोल रहे हैं जैसे आप समझ पाये हैं तो उसमें आपके ध्यान में क्या चीज़े आई है और जीने में क्या आया है थोड़ा सा नलब बहुत सारे बीजों पर बात हुई थी लेकिन आपने यह समझ पाया हूँ कि परिवार में जैसे हम परिवार से क्या पिक्षा रखते हैं तो परिवार में हम लोग चरित्र के आदार पर या जो अनुकरण के आदार पर उस तरीके की जो भावे वो नहीं था हमारे अंदर परिवार के सभी सदस्यों को अपना पूरक न समझते उनको आदेस और आग्या कारी के रूप में देखते थे लेकिन यहां में समझ में आया कि यदि परिवार को आगे ले जाना परिवार का विकास करना है तो हमें जो है उसमें पूरक्ता का भाव लाना पड़ेगा और एक दूसरे के साथ में जो है आग्या कारिता की बजाए मतलब हमें अपने चरित्र स परिवार में उसको भी शेयर कर सकते हैं तो इसलिए हम यह कह रहे हैं क्योंकि आप बिलकुल शुरू ही कर रहे हैं इसमें अब यह मुल्यांकन वाले में तो अगर हम लोग प्रिसाइस रहेंगे ना मतलब तू दा पॉइंट और वास्तव में हमने क्या क्या हम को ध्यान में आया और उसके आदार पर हमने जीने में क्या कर लिया या कोई एक्स्पेरिमjemंट कुछ किया हमने और उसकी क्या उपलब्दी है वह सभी के लिए उपकारी रहेगा इस चीज मैंने देखी कि परिवार में जैसे बच्चे है तो बच्चे हार चीज का जो भी हम आदेश देते हैं तो वो एक दबाव में सुस करते हैं और उस दबाव में जो है जैसे आवेस होता है उस तरीके से वो अपने प्रतिक्रिया व्यक्त करते हैं खास करके विरोत का स्वर होता है, कोई भी चीज जब मानने के लिए बुलते हैं, तो वो उस दबाव में तो मान लेते हैं, लेकिन उनके चेहरे पर जो भावे उसको फस्त देखा जाता है, तो अभी जब मेरे साथ एक उदारन आया कि मेरी भंजी खंडवाई हुई थी इस का के दोरान, और तीनों बच्चों को और माता जी को भोपाल ले जाना चाहती थी, तो मैंने शुरू में उनको रोकने की कोशिस की और समझाया कि अभी संकट का काल है, कोरोना चल रहा है, ऐसे में किस तरीके से आप लोग ये सब ठीक नहीं है, सुरक्षा के हिसाब से, लेकि और मुझे लगा कि इनको आदेशित करने की बजाए ये जो चाहते हैं, उसके लिए स्वतंत्रता देना चाहिए, तो मैंने उनको स्वतंत्रता दी और कल परसो रात में वे भोपाल के लिए रवाना हुए, और दूसरी बात ये हुई कि अभी तक उनको मैंने अकेला नहीं लेकिन इस बार मैंने निर्ना लिया कि उनको रेलवे स्टेशन के गेट तक ही छोड़ूँगा मैं, बाकि वो अंदर किस तरीके से प्रेंट में बेटते हैं, किस तरीके से पूरी यातरा करते हैं, तो इसकी स्वतंत्रता उनको मिलना चाहिए, और उनका परिक्षन भी हो ज जो है, सारे रेल में प्रवेश करने से लेकर के बेटने से लेकर के पुरी यात्रा उनने की और वो सकुसल महां पहुंच गए, दूसरा मुझे प्रकृति के साथ में जो पुरक्ता का भाव है, वो देखने को मिला, कि अभी तक भी हम मुझे यह लग रहा था कि प्रकृति जो है, जैसे भोग लोग कर रहे हैं, और जिव जनत्व और बाकी सब जिव भी है, तो वो भी उसमें भुमिका ने बार है, लेकिन पहली बार एसे लगा कि हमारी जिम्मिदारी ज़्यादा है, क्योंकि समझ हमे है, तो इस कारण से प्रकृति का ज़्यादा ध्यान रखने क जिम्मेदारी हम पर यह तो यह मैं देख पाया हूं और जहां तक अस्तित्व और स्वास्तित्व की बात है तो निश्चित रूप से यह सब चीजे के प्रस्ताओं जो है वो मुझे लग रहे कि अपने उपर एक एप्लिकेबल हैं और निश्चित रूप से आने वाले समय में विक्तिकत रूप से जब हम गहराई में और डूबेंगे इसको प्रयोग में लाएंगे राज्यानन संस्थान की गत्युतियों के मद्यम से हम करते ही है लेकिन खुद पर और इसका अधिक प्रभाव होगा दूसरा मेरे विचारों में जो परिवर्तन में देख पाया हूं स सहिवियर से पहले और अब ध시मापन तक तो मैं अपने विचारों में मूलूद जो परिवर्तन मेरा ऐillar है कि आप मैं ज्यादा मुझे-सांत रहना चाहिए में बहुत ज्यादा जो ग्यान की बाते जो है जितना ग्यान था वो अधुरा ग्यान था ग्यान तो मिला था लेकिन अब और गहराई में डूपते जाने से उस ग्यान को समझ का इस्तर पर समरद्धी के इस्तर पर और परस्पर निर्भरता और जो सास्तित्व की बात जो यहा सकता है एसे विचार मेरे अंदर आए हैं कि दूस्तरा यूह वी की विश्य वस्तु और प्रक्रिया में क्या सम्मावना रिखता हूं तो निश्चित रूप से जो विश्य वस्तु है वो बहुती उपयोगी है और हम जो समाज में सारो भौमिक मानो मुल्यों की जो इस्थाप सक्ष्य ओड़ता अनुबरतन कारी है स्वयम के और जब हम अपने चरित्र से अपने आसपास के लोगों में भीम और समाज में ये परिवरतन लाने का प्रियास करेंगे तो और ज्जादा अनुबती के सतर पर गहराई में डुबेंगे और यह परिवर्तर लाने में सक्षम होंगे विसे विए अस्तु बहुती अच्छी है और प्रक्रिया भी काफी संभावनाय मुझे नजर आती है मेरी निष्ठा और आगे की जो कारियोजना है तो राज्यानन संस्थान के साथ में जुड़ करके हम अध्यात्म भाग के साथ में मिल करके इस पूरे कारिकम को सोयम से सुरू करके जिले और राज्य और देश और दुनिया की बात की कलपना हम लोग जो कर रहे हैं तो इसी मेरी सोच है मेरे विचार है मेरी अपनी कलपना है निश्चित रूप से यह कारकम जो है मुझे ऐसा लगता है कि महात्मा गोतम बुद्ध जी ने और महावीर स्वामी ने और अनेक रिसी मुन्यों ने इस ग्यान को प्राप्त करने में अपना पूरा जीवन लगा दिय जा था उस ग्यान को हम राज जानन संस्थान और यूएच्वी के इस खारकम से जुड़ करके बहुती कम समय में प्राप्त कर सके मात्र पांच दिवस में इसके लिए पुना आप सभी को धन्यवाद साथ और अपने साथियों के साथ में निरंतर इस खारकमों से मैं भी ला बानवित करता रहूं इसी ही अपेक्षा है धन्यवाद सर्फ धन्यवाद देली जी मुल्यांकन की सीक्रम में मैं आगे अनीता दिदी को बुलाना चाहूंगा कि वो इस निश्चिस समय में मुल्यांकन के बिंदू के अनुसार अपने मुल्यांकन रखें जी बिया जी बिय तो फॉक्रम्हिर अफेल नषी मश्कार मेरा प्रयास रहेगा कि मैं समय सीमा का पूर्णता पालन करूं और मैं यहां गवर्मेंट कोलेज में एकोनोमिक्स में प्रोफेसर हूं आपके माध्यम से जो भी चारों पर प्रस्ताव आये थे वो सारे प्रस्ताव में लगभख सभी प्रस्ताव आपके मैं जाज पाई सही, समझ, समäg, सुविधा, मैं शरीर, कल्पना, शिल्टा, चाहाना, योग जिता मतलब ये सारी जो प्रस्ताव आये थे उन प्रस्तावों को मैं जाच पाई और समझ पाई कि सही ये जो उभै शुक और उभै सम्रद्धी के लिए ये सभी प्रस्ताव मेरे में सही समझ का विकास करने में पुर्णता सक्षम है और जहां तक जीने की बात है तो चुक्कि अभी पांस दिन के उसमें बहुत पूरा दिन इसी में रहा तो कहीं कोई बाहर ऐस तरह से इंट्रेक्शन नहीं हुआ वो बाहर बहुत मेरा ऐसा अबजर्विशन नहीं रहा पर हाँ एक चीज जो मैंने आपको उस दिन भी शेयर करी थी चाहना और योग्यता की कि मुझे अपनी मेट के साथ जो प्रॉब्लम हो जाती थी कई बार तो कई बार मुझे ये लगता था कि ये मुझे ध्यान नहीं देती मेरी बातों पर और मेरी परिशानी को समझती नहीं है यानि मुझे उसकी चाहना पर शक्त था और अब मैं इस चीज़ को देख पारी हूँ कि उसकी चाहना तो है वो मुझे बिल्कुल नहीं परिशान करना चाहती तीस साल से मेरे साथ है हाँ उसकी योगईता में कमी है तो लगबग दो से तीन दिन से मैं भी अपने उसमें ये समझने की कोशिश कर रही हूँ कि उसकी वो मेरे निर्दिशों को भली प्रकार से समझ की किस तरह से कारे करें इसमें मैं उसकी योगईता को कैसे बढ़ाऊं और मैं अपनी भी योगईता को कैसे बढ़ाऊं इन दोनों प्रक्रिया में इस चीज़ को मैं थोड़ा देख पाई और बाकी बहुत सारा चिंतन मनन चला आपके सारे प्रस्ताओं पर और बहुत जिगह मुझे मैसूस हुआ पूर हो के उस पर कि हाँ इस तरह से चीज़े मैंने करी है जो मेरे में सही समझ के अभाव के कारण हुई चाहे वो करिवार के स्वेम के स्थर पर और मैं उन सारी चीजों को अभी देख पा रही हूँ जाच पा रही हूँ जीने की प्रोसेस में हो सकता है मेरे मन में बहुत सारे प्रश्न बने और उन प्रश्नों का समाधान करते हुए मैं बहतर तरीके से आगे इंचीजों को जी पाऊं ये मैं इस त परिवर्तन बहुत आया है, बहुत परिवर्तन आया क्योंकि चीजों को मैं सही तरीके से मैं अपने में सही समझ चीजों की देख पा रहे हूं. जैसे परीख्राई के अर्थ में उसको बहुत देखते हैं और है यहां बसकतेयों के मायके में भी सेस्राल में विशेश में मैं इस चीज में देखा उन्होंने अपने पास इतना ही कैश मुझे रखना है कि सारी चीजे में उनमें देखती थी, पर मैं उस समय समर्द्धी के अर्थ को उस तरीके से नहीं समझ पारती थी, क्योंकि परीग्रे के अर्थ में हम लोग बहुत कहते हैं परीग्रे चिंता दुखी जानो, पर बहुत गहराई से नहीं समझ पारी थी, पर मैं आप समझ पारी हूँ, और आगे के लिए मैं बहुत सारा अपने लिए देख पारी हूँ कि आगे मुझे का रस्ता मुझे मिल रहा है, इस बात को देखकर आगे के लिए, कि मैं मेरे पास सुईधा से अतिरिक्त है, तो मुझे उसका सदुपयोग अब किस तरह करना है यह भाव मेरे मन में बहुत गहरे से आया है इसी तरह से यूएच वी की जो विशेवस्तु और प्रक्रिया की जहां तक बाती बहुत सही विशेवस्तु है चुकि हमें जो सुख पुर्वक जीने के लिए हमें जो सही समझ और सही भाव पैदा करना चाहिए तो फर्स फेज में मैंने जो भी इसमें समझा है तो विशेवस्तु कंटेंट मुझे बहुत अच्छा लगा है और इसकी संभावना भी मुझे बहुत अच्छी नजर आ रही है आगे की योजनाओं में मैं देखती हूँ कि अलपविराम से जुड़कर पिछले सालों में मैंने बहुत जगह पर अलपविराम को लेकर गए हैं हम अपने जिले स्तरपर और राजजानन संस्तान के सहयोग से तो अभी मुझे जो दिखता है कि मैं इसको खुद जीकर जब मतलब जांच की प्रकरिया शुरू हो गई है जीने की प्रकरिया प्रारंब करूंगी और इसके साथ सर्थ राजजानन संस्तान के साथ जुड़कर मुझे जो भी डाइत वागे मिलते हैं उनको मैं करना चाहूंगी और इसके पहले मैं बहुत गहरे से अभी उनके सारी चीजों को जानने के लिए और अधिक कुस्सुक हूँ थेंक यू भीया मैं साथ कोई बार रखने का कोशिश करी मैंने कम समय में विचार तो बहुत सारे चल रहे हैं पर थेंक यू नमश्कार अधन्यवाद अनिका इस क्रम में कमलेश थिवारी जी को मैं मंत्रित करता हूं कमलेश जी अगर आप मेरे वासन पा रहा है जी आपका माइक तो अनुम्यूट हो गया है आवाज भी नहीं स्नाइब खड़े हैं कि कमलेश भीया आवाज हम दोग सुनने ही पा रहा है आप देख लिए आपके एंड पर हो सकता कुछ निट्वर का इसू हो और रिज्वाइन कर लिजिए तब तक मिस सुनी सुस्मिता जैन जी है जी तैंक यू मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का अभार व्यक्त करना चाहते हूं मेरा नाम सुश्मिता जैन है मैं राज जैनन संस्थान में आई टी सलाकार के पत पे कारे रहतूं मैं राज जैनन संस्थान से और इसके लोगों से पिछले चार सालों से जुड़ी हूई हूँ आपका मुल्यांकन तो हो गया था ना ने मेरा नहीं वा तो अच्छा सुरुभी का हूँ ता आप तो इसको अपर सब्सक्राइबर के पते राज जैनन संस्थान के साथ हूँ करने का मुझे इस शिवर में पार्टिसिपेट करने का मौका मिला इसके लिए मैं बहुत कृतर के हूं इन पांच दिनों में ऐसी बहुत सारी बातों पर मेरा ध्यान गया जो मेरे आसपास हो रही हैं जिन पर मुझे लगता था कि मैं काम भी कर रही हूँ लेकिन इस शिवर में रहते हुए जब मैंने उनको देखा तो इस फार मेरा नजरिया कुछ अलग था तो मुझे ये समझ में आया है कि मुझे स्वयम पे अभी बहुत काम करने की ज़रूरत है और मैं सही राहा पे तो चल रही हूँ लेकिन अभी अपनी चीजों को बहुत को तुधारना है इन पांच दिनों में मैंने जो भी यहां सीखा उस पे मैंने कुछ एक्सपेरिमेंट्स सेल्फ और बॉडी ये दोनों अलग-अलग है और इनके सहस्तित्व पे कैसे अलग-अलग धान देना जरूरी है क्योंकि अभी तक शायद मैं कभी अपने आपको अपनी बॉडी से अलग करके नहीं सोच पाती थी पर यहां पे आप लोगों ने इसको इतने अच्छे तरीक कर सकती हूं एक जो यहां पे मुझे दूसरी जो सीख जो मतलब जिसको मैं बोलूंगी जो आपने प्रस्ताव रखा था कि हर चीज में राइट अंडरस्टेंडिंग और राइट फीलिंग की कितनी इंपोर्टेंस है वो भी यहां से मुझे लगता है कि यह एक मेरी बहुत- कि मैं उसको एक सही मार्क दर्शन दे पाऊं और एक बहतर व्यक्ति बना पाऊं तो यहां पे एक श्रेष्टता और प्रतीसपरधा पर एक दिन एक डिसकाशन हुआ था तो जिससे मुझे यह समझ में आया है कि मुझे अभी उसको केवल श्रेष्टता के लिए मोटिवेट करना है प्रतीसपरधा के लिए नहीं उसी देन मुझे लगता एक स्टोरी यहां शेयर हुई थी जिसमें दो मित्रों की कहानी थी जिसमें एक बार नित्र में रडाई होती तो उसने रेत पर कुछ लिखा और फिर और पथर पर कुछ लिखा तो ये कहाणी मैंने आपने बे तो वो तीनों ने अपनी अपनी कोशिश करके बहुत सारे अजीव-जीव मुझे आंसेश गिये और मैं उनके साथ में काफी देख तक बनी किया नहीं अभी तुम लोग और सोचो इसको इस तरीके से सोचो जो एक प्रस्ताव का जो यहां पर एक माध्यम हमें बताया गया और मुझे लगता है कि तीन-चार वार कोशिश करने के बाद उन लोगों ने अपने आप जो सीख इस कहानी से निकाली कि दोस्ती रहनी चाहिए चोटी-चोटी बातों में बुरा नहीं मानना चाहिए तो मुझे बहुत अच्छा लगा तो मेरे क्याल से यह एक्सपरिमेंट मे इस कारिशाला के बाद जो मैं अपने में चेंज एक देख रही हूं वो मेरे विचारों में ही आया है पहले जब मैं लोगों से बात करती थी तो एक नॉर्मल कॉन्सेशन होती थी पर भी पिछले तीन-चार दिन से मैं यह देख पा रही हूं कि जब भी मैं किसी से भी कोई बात कर रही हूं तो एक बात पीछे दिमाग में हमेशा चल रही है कि हर किसी का पर्वस प्रोग्राम और पोटेंशल जिसको अपने हिंदी में शम्ता कारिक्रम बोला था वो सबका सेम है तो लेकिन सबकी योगिता में अंतर हो सकता है तो जो कभी-कभी हमारे समझने में ज जिसको मैं बहुत बड़ी लर्निंग मान रही हूं बाकी इस अभी वर्क्शॉप से जो भी मैंने सीखा है अभी मैं उसको अपने उपर ही फॉलो करना चाहती हूं शायद अगले छे मैंने एक साल तक मैं पहले खुद पर ही वर्क करूंगी और उसके बाद इसको मैं किसी औ आगे की तरफ बढ़ने की कोशिश करोंगी तो इसी बात के साथ मैं अपनी बात समाफ करती हूं और मैं आप लोगों का बहुत-बहुत थे उते हमतर धन्यवाद कहना चाते हूं थांक यू थांक यू सो मुच जी आप एक बार प्रयास करें आवाज आपकी आज है जी माइक तो अन्मूट दिख रहा है हमेज व्याज जी अगर आप मेरी आज सुन पा रहे हैं जी जी तभी को मेरा नवर खार निश्चिती पांस दिनों में हमने एक अध्मूत अध्यों किया जी आप एक प्रारम से ही मैंने भागों अपनी स्वेटिक सिवाएं दे रहा हूं और जीवन की सीखने की राह में आप ही कितरे जब भी कोई सैसंद देखने मिलता है सुनने मिलता है तो तो भाविदारी अवस्त करता हूं इस कारशाला के माध्यम से जैसा कि सत्यासर ने कहा कि यह विसाए गहान है इन्तु कथिन नहीं है वास्तों में कथिन क्यों नहीं है और वास्तों में गागर में सागर भनने का जो प्रयास किया है वैबास्तों में बहुती बलाड़ी पाक हा तबी लोग हम ने सत्रके माध्यम से प्रयस ही करती क्या है अःसे कैसे बहा खकते है मैं और शरीर में अंतर कुछ जान पाए और जिसके उपर हम दोंने काफी देर तक बातें भी की, हम बास्तों में इसके लिए नीड के रूप में, एक्टिविटी के रूप में और इस्वांस रूप में भी जान पाएं और गौरा और रतंगता को भी बहुत अच्छे समझ पाएं योगता और शंता में एक बहुत बारिक अंतर होता है और साथी सेष्टा का इस्तान भी जीवन में क्या होता है अब मैं समझ गया हूं और मेरे स्कूल के परारम्नी गेट के सामने ही मैंने कल सूच लिया है सेष्टा और योगता खुले कर इस फ्लेक्ट बनवाने वाला हुए कि यहाँ पर आने वाला प्रप्रेक छात्र सेष्ट बनना चाहता है कि योग बनना चाहता है इस बात का वो अपने जीवन में निर्ने करे चाहना और इक्षा वो भी हम समझ पाए निस्चित ही जो पिक्रिया है और उसे छमता और संभावना की बहुत बड़ी प्रवावश लगता है और इसी में अपने जीवन में अपने परिवार में अपने संस्टा इसब्स पर और जहांपर भी समाज ही मज़े आउसर मीलेगा मैं उसके लिए प्रिसाइट करने के लिए अपनाने के लिए प्रसाइट कर doo buy पोरा प्रयाद करूँगा कत्र के लिए किसी भी वाद के लिए रखने का पुरा व्यास करूंगा जो फिलमता की बोल रही थी कि मैंने कपड़ों को गिना उन्होंने कपड़ों को गिना और कोई निर्णा लिया मैंने एक निर्णा और लिया कि जब भी मैं वह इसमें कपड़े लेने जितने कपड़े ल देली उसके जो भी अच्छे कपड़ में पहनते हैं वह है घर में आ सकेंगी अब कपड़ों का धेल घर में नहीं चलेगा यह मेरा भी सोच है और मैं अपने परिवार स्क्राप की इसको लागू करने का प्यास करूगा और मैं यह भी समझ सका जो मुझे बहुत महत्पून हे रस्ती के तो पर पर मैं बहुत समर्दी जाली है मुझे आज बता लगा समर्दी सिर्फ भौतिक नहीं होती है बहुत अच्छी तरह सौन्याई और मुझे अपनी समर्दी के उपर गर्व हुआ गौरों के लिए आपने बताया कि गौरों क्या होता है तो निश्यत तोर पर अपनी समर्दा के लिए मैं लोगों के बीचे बाटूँगा जो मैंने अपने योगता करोप में पाया है उसको में लोगों के बीच मुझा आप लोगों ने जो भी हम लोगों सहीत तरुदिया आपका अरांधा का बहुत आवारी है मैं अपने बचे होए सॉमय के लिए दोशों की लुप्यों करना चाहूंगा थेंक्यू इस कड़ी में आगे नितिन जी अगर आप सुन्पा रहे हैं नितिन जी आप तर कवाज कुछ रही है एक मिनिट हम यह कुछ कहना चाहरे थे नितिन जी एक सेकंड कि जो हम लोग एक वीकली मीटिंग करते हैं जो लोग भी उत्षों बीकली मीटिंग को जोएन करने के लिए तो वह प्रकास्थी को जरूर बताएं आप लोग अपनी वीकली मीटिंग करेंगे या पिर बिसमें जोएन करेंगे वह सब नोग तैह करके आपको बहुत ही अथ्षा लोगों ने सभी लोगों ने जो शेयर किया तो नितिन जी आप वापस जी मैं तैयार हूं वीकली मीटिंग के लिए बहुत अच्छा मेरी भी सहनती है मुझे बहुत अच्छी होगी तो मेरा नाम नितिन कुमार बगिले है और मैं यहां डिस्टिक एजूक करता हूं और जन जन तक कहुंच राने का कारेकरता हूं सबसे पहले परमादरणिये यूएजवी की पूरी टीम और हमारे आनन्द विभाग के सभी आत्मी जनों का सरदय की गहराईयों से बहुत-बहुत प्रडाम क्योंकि मैं इस दोवे से सुन्मात करना चाहता हूं नरपसु गुरुपसु इस्त्रियपसु बेदपसु संसार मानुस सोही जानिये जहीं बेबेग के बिचार तो जो पूरा यूएसवी का कारिक्रम है वो उपनिशद पर आधारत भी मैंने पाया है क्योंकि मैं उपनिशद और वेदों का अध्यन करता रहता हूं तो व्रहद नारवे उपनिशद में जैसी यागबल्क अपनी पत्नी मैत्रिय से कहते हैं कि है मैत्रिय जो ब्रह्म, इश्वर, बेद, पुत्र और आत्मा को अपने नहीं बलकि ब्रह्म, इश्वर, आधी के नजरिये से जानते हैं उनकी द्वारा नश्ट कर दिये जाते हैं अर्थात जो भी रामायन, गीता या बेद में जो लिखा हुआ है उसको बिना जाने बिना परके वैसा ही मान लेने पर अपनी सहस्युक्रती को दरकनार करते हुए, कार करते हैं, वो अपने आपको पतन की ओल ले जाते हैं तो यहां ओपनिस्ट के द्वारा भी प्रमानित हो रहा है कि बिना जाते परके जब तक सहस्युक्रती ना बन जाए, उसे नहीं करना है, तो वो ही हमें USB की बर्क्स्टॉप में अभी अन्भॉक कराया गया है, तो हम दिल से हिर्दय से करतल गया है, और जब यह कारकम जब मैंने सहस्युक्रती का भाव सुना पहली बार यह सब्द मैंने सुना, बहुत आनंद हुआ हिर्दय में, और यह पूरा कारकम एकनम साइंटिफिक तरीके से डिजैन किया गया है, और मैं आपको यह बताना चाहता हूं, कि मैं पहले से ही human value पर काम कर रहा हूं, और सभ प्रश्मन यह पल रहेंगे हमारे जीवन के लिए, हमने एक मिनिट भी इस कारकम को मिस नहीं किया, यहां तक कि हम ट्वाइलेट में भी मोबाइल लेके गए, कि कहीं कोई चीज मिस नहीं हो गया, क्यूंकि हमारे जो ट्रेनर हैं, भाई कुमार संभाव जी, बहुत ही योग रूप से संतुष्ट हो जाते थे, और मैंनों के दिये गए एक एक उधान को नोट किया है, जैसे वो पागल कपड़े वाला उधान है, गाय चड़िया वाला है, और कई ऐसी कहानिया हैं, जो मेरे लिए काम आई में दूसरों को उधान देने के लिए, हम में अपने विशह पर आता हूं, जो प्रिस्ताव सबस्वाश्ट दिया गया है, कि मेरे ध्यान में जो आये, उनने में स्वैम के आधार पर जाच पाया और अपने दीने में परियोग कर पाया, तो सबसे पहला जो प्रिस्ताव मेरे मन में आया, वो जहां में कमी महसूस कर लहासता, तम्मान या सही आंकलन, चाहना या योगता का, तो ये उधान मेरे भाई का है, मेरा भाई मुझसे बहुत चोटा है, और वो अपनी पूरी पढ़ाई कर चुका है, और उसने नौकरी छोड़ने के बाद खेदी करने का मन बनाया, तो कहीं न कहीं मेरे मन में उसके प्रती भाव ऐसा आया, कि ये कुछ गलत हो गया, कि हमारे पता जी एक अधिकारी रहे हैं, और हम भी अभी गवर्मेंट जोब में हैं, और पुरा परिवाव बारा पुरा है, तो कहां से इनको खेती का ख्याल आ गया, कि हमें तो खेती ही करन और कहीं न कहीं हम लोगों में हलका सा, बाकी तो सभी हम लोग बात करते हैं, बैठते हर्टी सेयर करते हैं, लेकि कहीं न कहीं अंदर से ये भाव हमारे अंदर रख्षित हो गया, कि ये गलत कर रहे हैं, लेकर आज जब नहीं ये ट्रेनिंग, ये बच्शॉप इजनर आया तो मैं जान पाया कि मैं थोड़ा गलत था, वो सही है क्योंकि वो उसमें बहुत खोस्ते हैं, उनका मन इतना अच्छा लग गया है उसमें, और मैं ही अंदर से एक गलत भाव उनके प्रती बना वेटा था जिसके प्रती हमने उनसे बात की, उनने बताया, और उनने बड़ी ख जिम्मेंदार हूँ, तो मुझे ये कि मैं अगर अधिक समझदार हूँ, तो मेरी जिम्मेंदारी बनती है, कि मैं उसको जिम्मेंदारी पूरवक जीना सकता हूँ, और उसकी ब्रभार से प्रभावित कुए बना, तो ये एक चीज मैंने जो है जांची है, और इसके लाभ म तो तो मैं झाख Diya ने बताया थे हैं कि आप बच्कों को जवरस्ती ख़ाना ख़लाते हैं, जवरस्ती पढ़ाते हैं, उनका मन नहीं रहता है, तो खडाई के लिए दो आज तक नहीं कहा, लेकिन मेरा ब्रण शोटा हिक लिए है, वो अपने आपसे खाना खाता है uhb की विशयवस्थू में रक्रिया में मतलब जो कुछों ना दीया गया है एक क्या संभावना मैं देख पाता हूं दो यह UHB का पूरा कारिकम बहुत ही प्रभावशाली है और मैं जैसा इन पांच दिनों में अन्भाव कर पा रहा हूँ कि यह जो संदे से UHB का वो जंजन तक पहुचाने का है इसकी अनंत संभावनाय मुझे दिख रही है और पांच दिनों में जिनका भी मेरे पास तोन आता था उन सदी को मैं इसके वारे में बताता था कि यह एक और अच्छा कारे कंप्रिंटी में लगभाग 20 वर्स से चेटर में हूँ और आज तक पहली बार हमें किसी ऐसी इतनी परिपक्त टीम को हमने देखा है और आस्पेक का मायन गिलोग तो यह मेरा तेरिंग थी और चोथा जो यूएच्वी के प्रती कारे में निष्टा और आंगे की योजना है तो इसके लिए मैं आधरनिये पुनिया जी का जो रोधन हुआ था पहले था। उन्होंने कहा था कि लावड़ा का वद भी कर सकते अकेला नहीं पूर सकता हैं तो फूरी टीम बनाई बाणरों की और सभी लोगों का उन्होंने स्थेयोग लिया तो एक टीम भावना से कारी किया और ऐसे ही हम अकेले कुछ नहीं कर सकते आपका सहयोग, आनन्द वेभाग का सहयोग और हम सभी का सहयोग जब मिलेगा तो निश्चित ही हम लोग इस कारिकरम का जो संदेश है जो इसकी तकारतमक्ता है उसको पूरे विश्व में फैलाने का काम कर सकते हैं और दूसा एक मुझे ज़स्तांत यादा आ रहा है उसे हम बांटने का प्यास करेंगे और जितना हम बांटेंगे उतना ही वो बढ़ता जाएगा ऐसी मेरी अंदर से भावना है और हम सबसे पहले तो हमारे अधर्णियक जो संभाव जी है मोहिद जी, इंदरपाल सर जी, खलेश जी, खलेश अरगल जी सर और भाई राजुल अस्थाना जी जिनकी आवाज मुझे बहुत अच्छी लगती है बहुत प्रेम से वो बहुत करते हैं और बड़ा मनमुहकुम की आवाज में जो भाव है एक अपने पन का तो मुझे बहुत पुभावित करता है तो आप सभी का बहुत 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 तरदय से कतग्यता ज्यापत करता हूं और बहुत बहुत आभारी हूं आपको कि आपने हमें एक खमूल धरोहर दिया और यह एक आजाने की चावी हमें मिल गई है अब इस चावी को हम कितना इस्तिमाल कर पाते हैं तो हमारे उपर नर्वार अता इसी बात को करते हुए मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं तो आप सभी का अपकोना एक वाद धन्यवाद कर ज्यापत करते हुए धन्यवाद मुल्याकन की इस कड़ी में मैं फिर से कम्रेश जी तो लाना चाहूंगा है कि अवाज तक पहुंच पाए मुझे लगता है अब नेटवर्क में कुछ रहा होगा जी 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 तो सर मैं नंक्र कम्रेश प्रसातिवारी और सर मैं बिगत चार वरसों से राजनल संस्थान से जूतर के और लोगों तक पहुंचने का प्रयास किया हूं और बरत्मान में भी मैं मार्च से राजनल संस्थान में असिस्टेंट प्रोगर्म कोडिनेटर के दाइत को समाला है और जैसा कि मैं जब स्टार्टिंग में राजनन संस्थान से जुड़ा था और वहां पहुँचने के बाद में एलफ भी राम के प्रिक्या के लिए जब लोगों को तीन दिफसी सीविर बोपाल में करा गया था तो यह लगता था कि अपन यह क्या है आत्मा और वह सब बताने लगे जब तो अपने आप में लगता था कि यह तो आपन पहले से ही कर रहे हैं लेकिन जब दूसरे दिन जब सत्र में पहुँचा तो वाकई लगा कि इसकी जो गहराई है चुकि बहुती अंदर तक थी और मैं परिवार में थोड़ा सा कुछ पहचारी पिचारों को लेकर के और काफी दूरियां बन गई थी और अलप बिराम के माध्यमशे मैं पुने परिवार में जो हमारा जाहित्तु था वो उसका निर्वाहन कर पाया और 6 साल 7 वर्स से जो हमारे परिवार के बीच में दूरियां थी और पुने स्थापित हो पाई उसी प्रकार जब मैं एक जब से सप्रचाज हुआ कि अपने को पांच जिपसी इस सिवीर अटेंड करना है तो मेरे मन में एक भाव था कि वापन तो आल लेडी अंतरात्मा से बात करते हैं और अपने में परिवर्तन लाकर के और दूसरे तो पहुचाने का जो द्यास निरंदर सार सार से चालू है तो शास की भी भागों में जेल में जजों के बीच में तो आल लेडी कर रहे हैं उसके बाद ये अलग से कारसाला आई वच्वी के साथ में कैसा है क्या है लेकिन जब इस सत्र को अटेंड किया और फश्ट दिन प 27 तारीक को हम पत्नी और बच्चों के साथ में इस सत्र को अटन करने के लिए प्लानिंग की और हमको घर में खाली 27 को ही बोलना पड़ा उसके बाद निरंतर अभी तकभी बच्चे भी बैठें पत्नी भी है और इन लोगों को यह नहीं बोलना पड़ा कि आपको सत्र में ज चीज है और इसमें जो विशेष पाया अपने आपको जांचने के लिए तुकि मैं बच्चों को पढ़ाई के लिए चोटा वाला दसमी में है और बच्ची बार्मी में है तो पढ़ाई के लिए कांटीनों टोंकता रहता था और प्राटता भी था लेकिन मैं देखा कि इस छे घंटे साड़े शे घंटे साथ घंटे सत्र रटन करने के बाद में भी बिना टोंके मैंने आप में जाचा कि नहीं इनके अनुरूप भी कुछ चलना चाहिए और चुंकि अब दसमी से उपर हो गए हैं और जो अपन इसमें कि बात पाई तो कि साम को बिना बोले दो से ढाई घंटे यह लोग अपने अध्यान में भी जूड़ जाते थे तो यह समझ कि शंबंध और शुग्धा कि बारे में जो इसमें आपन जान पाए तो मुझे लगता है कि इस पांच दिन में हमारे कुमार शंभवसर गागर में शागर भरने का प्रयास हम लोगों तक किये हैं तो परिवार में जो अभी हम इस चार साल में अल्पभी राम के माध्यम से काफी जगे तो पहुचने का प्रयास किया था परिवार में भी जो क्रोध और आता था और वनवे चलता था चुकि हमारे मतलब जो हमने कह दिया वही होना चाहिए तो अल्पिविराम के माध्यम से पूर्णते ठीक हो गया था लेकिन जो समझ परिवार में विक्सित होना चाहिए ओ नहीं थी जो इस सिविर के माध्यम से पूरे परिवार को लाब मिल पाया और मेरे विचारों में जो परिवर्तन मैंने देखा इस बीच में अपने आपको जानने के बाद कि मैं और शरीर दोनों अलग अलग हैं और शरीर की और शक्ता के हिसाब से अगर हम सलते हैं तो अपने आपको ज्यादा सुखी पाते हैं निरंतर ता लाने के लिए सुख सम्रद्धी में मैं और शरीर को जानना आतिया वर्शक्ता अवर्शक्ता जो आप लोगों के माध्यम से जान पाया इसके लिए पूरी यूस्वी टीम को धन्वाद देना चाहूंगा इसको हम आगे जो संभाबना देख रहे हैं कि जैसे की अभी मैंने राजनल संस्थान के निर्देशाम साहब विद्ध्यलें में भी कई आनन्द सभा का जो कारकम सम्चालित किये थे और उसे हमारे यहां तीन विद्ध्यले में आपन ने कई बार रिपीट भी किया था और वहां का पूरे श्टाप और बच्चों में जो परिवर्तन दिखा था जैसे आपस में जगड़ना या बदले की भावना से मार पीट करना उसमें एक अलग परिवर्तन उन विद्ध्यले में देखने को मिला है जैसे हमारे हां सरस्वती पुछ तर्मादमी विद्ध्यले हैं और एक्सिलेंस विद्ध्यले बंकेट कर मांगे और आज अगर जैसे हम उस विद्ध्यले में पहुंचते हैं तो बच्चे इतने उस सुकता से फूर्ट पढ़ते थे सरका भी स्टाप का भी बड़ा हूं मिलता था और बस एक शाप पढ़ गए थी कि देखी आलपी विराम बाले आ गये और आज कुछ अच्छा होगा तो जो प्रेंस्वल साब है हमारे प्रचार बेंकर उनके उनका भी यह कहना रहता था कि जब आवा जा जाते हैं तो बच्चों को इसे ही आनन्द आ जाता है अलपी विराम तो बात की बात है बांकी कारकमों के लिए अगर कोई कारकम होता है जैसे महिलाबाल विकाश का समाजीन नया भी भाग का तो कहते हैं कि सर कुछ न कुछ तो आप लोग करवाते ही रहते हैं इससे हमको क्या मिलेगा लेकिन जब आपको देखते हैं तो बच्चे बड़ा सुकता से कमरा फुल हो जाता है और हमको रोखना पड़ता कि नहीं यह अब आप लोग अंगली बार में बढ़ते नहीं थे तो आपन अगर विद्देल है महाविद्देल है और साइसकी की भागों में अपार समभब नाये हैं और इसको में जो आपन जात पाए कि आपन अगर अभी प्रेटिकल में जाते थे कि अपने आप में जो परिवर्तन लाया है कि कहानी को लेकर के अपने अपने बदलाव जो आया है उसको लेकर कि हम लोगों के पास में जाते थे एक चीज़े मिली कि हम थियूरी के साथ में भी लोगों तो पहुंच पाएंगे और जाहिर सी बात है कि जब थियूरी और प्रेटिकल तो मुझे घ्यान आ रहा था कि जब हम लोग पढ़ते थे तो दोनों चीज़ें कराई जाती थी दोनों चीज़ें लेके पहुंचेंगे और निश्ठा और आंगे की योजना तो इसके बारे में हमारी पूरी टीम ने भी चर्चा कर चुके हैं कि जो भी दाइत हम लोगों को शौपा जाएगा उसको लेकर के और पूरा प्रयास अगर आपन जिले से लेकर के और ग्राम पंचाइद तक की योजना बना करके चर्णमत तरीके से गरापन नीचे पहुंचने का प्रयास करेंगे तो जाहिर सी बात है कि अपार शफलता मिलेगी और उसमें पंचाइद गुवर्ण विगास्पी भाग के माध्यम से और विद्याले है कि हमारे ऐसा कोई गां और पंचाइद नहीं है जहां पन्ना हो उसके माध्यम से अगर आपन लोग पहुंचेंगे मुझे लगता है कि हम कुछ ही बरसों में मत्पदेश के जंजन तक यह संदेश पहुंचाने में शबलता हाँ से अगर आपकी पत्नी और बच्चे कुछ शेयर करना चाहें तो जरूर करें और कोई भी जो भी लोग परिवार के साथ में सुन रहे हैं पूरे परिवार का थोड़ा थोड़ा सा परिशेść बीदें और स है Isra gli शीक क्सा का या जो भी हम मुझे करना चाहें तो बहुत अच्छा रहेगा इतनी के मैं तो बढ़िया नमस्कार सर मैं विकास कुमार तिवारी सतना जिली से क्लास टेंड का छात्रूं मैं चार दिन से करका मध्यकापाद के साथ सुन रहा हूं मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है और मैं अपने दोस्तों के साथ भी यह शेयर करता हुआ अच्छा विकास जी सर बहुत अच्छा नमस्ते जी सर नमस्ते मैं बेड़ा थिकारी बोले हूं सतना से मेरे बच्छों में दोनों में छोटे वालों में बहुत लड़ाई होती थी लेकिन ये पांच दिन का साथ प्रदेख के दोनों में अब अच्छा आप देख है बोलते हैं कि हमको बहुत अनंदा आया आप लोग को रिकार्डिंग अम लोग उपलब्द कराएंगे जी अप लोग कुछ समय निकालिये रोज-रोज सुभे के टाइम में या कभी योग प्रानायाम कुछ करने के बाद में थोड़ा सा इस पर विध्यान दें जी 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 नमस्ते जी सब्सक्राइब करता हूं कि अपना सेल्फ इवेलुएशन रखें अलो जी नमस्ते कि सर पहले तुम्हें इस पांज दियुसी सिविर में सामील होने के लिए आपने आपको सुभाग्य साली कि मान रहा हूं कि यू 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 एच्पी कि टीम के इस कि प्रभुदक कि मित्रों के द्वरा कि जो सेशन लिए गए वह बहुती मेरे विक्तिकत जीवन के लिए प्रभाव साली रहे मेरा संचित परिचे बता दूमें के भी मंसारे विए से मैं सिक्षक हूं लेकिन राज जानन संस्थान से 2016 से मैं जुड़ा हूं और डिस्टिक प्रोग्राम लिडर के रूप में खरगों जिले में पदस्थ होकर कारे कर रहा हूं इस कारेशाला के माध्यम से मैं अपनी व्यक्ति का तुबलब्दी पताना चाहूंगा कि अभी तक मैं कि मैं और सरीर दो अलग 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 इकाई हों के बारे में बिल्कुल भी मुझे नहीं पता था लेकिन इस कारेशाला के माध्यम से मैं अपने आपको जाज पाया हूं परक पाया हूं और उसको प्रयोग भी किया है प्रथम दिवस बिल्कुल भी मुझे लग रहा था कि एक अलग टाइप की कारेशाला है और हम मन में एक अलग यह भावता कि हम तो राजजिस्त्री मास्टर टेनर हैं राजजानन संस्थान के और हमने विविन्य जगव प्रसिक्षन लिया है बेंगलोर में भी हम लोग चार दिन रहे आर्ट आफ लिविंग इसा फाउंडेशन में कोयम्टूर चार दिन सिविर हुआ भी किया दस दिन पंचगनी में किया तो मन के अंद में एक थोड़ा सा आहम टाइप का भाव था कि हम तो आल्रेडी पहले से प्रसिक्षित लोग हैं और ये यूएच्वी कि सिविर से हमको क्या फाइदा और होगा लेकिन जब इस कारेशारा में जैसे जैसे पहला दिन बिता दूसरा दिन बिता तो एक अपने आप में कुछ निखार आने लगा कि नहीं मानों जीवन परिवार और समाज और प्रक्रति क्या है इसको मैं अपने आप में समझ पाया हूं और परिवार के बीच इस पर चिंतन हुआ अपने विचार पहले के और आपके विचार में बदलाओ के बारे में है कि क्या बदलाओ तो पहले जो सहज शुक्रती कभी बिल्कुल ग्यान नहीं था कि सहज शुक्रती कैसे आना है अपने आप को कैसे परक्षणा है जाचना है हमारी मान्यताएं परमपराएं जाच परक्षण कर हमें कैसे आगे बढ़ना है इस अगले समय में पाता हूं मैं उस्धावना और प्रक्रिया में जो चमता और संभावना देखते हैं अपने व्यक्तिकत है और परिवार समाज और प्रक्रति के इस तरपर तो मैं बाता हूँ कि सबसे पहले तो सोयम में बदलाव परिवत्तन लाने की मुझे आव सकता है और उसको जांचना परखना है मुझे सोयम पहले सोयम का मुल्यागन करके और वही विचार मेरे परिवार में बिले आए और वही सहज्युक्रती और जांचना परखने के मैं और दोनुप लग이 काईूं के बारे में कि मैं की क्या आक्रा independent सकता है और चिर्भ की क्या आक्राइन यह सब akat मेरे परिवार में भी आएं ऐसा मेरा पोरा प्रयास रहेगा कि में उनको पहले सामिल कर dawn स्में कि उसके बाद कि मेरे आडोस पडोसी गली मोहला और फिर मेरे गाउं की बाद आती है कि इवेच्पी के संबंद में अपने विशिस्ट प्रतिबद्धता युजनाए नीती क्रियानवेन के इस्तर पर संस्था कि मैं उस सिक्षक में वो सारे गुर्ण देखना चाहूंगा मैं अपने आपनों देखना चाहूंगा कि मैं उनका ट्रास्प्रेंसी इस चात्रों में कैसे करा प्राओं एक आदर्स शिक्षक के रूप में लोग विद्यार्थी लोग उस भाव को देखें उस मोत अ आचलन को देखें और वह उनके मन में वह सहस्युक्रति आय nerd उन्होंने कहना चाहिए यह सर ऐसा कर रहे हैं तो हमें भी आप सकता है और वो अपने आप उन्होंने स्विकार करना चाहिए तो सबसे पहले सोयम खुद पर उसके बाद घर परिवार समाज फिर प्रदेश देश और फिर विश्व की परिकल्पना की जा सकती है मैं इस प्रभुधक साथियों जादो जी सम्मो जी और जो इस टीम के वरिष्ट प्रभुधन कार्जों रहें उनका मैं बहुत-बहुत तहदिल से कट्गदा व्यक्त करता हूं और मैं इस आनल सहस्थान के बहुत-बहुत आभारी हूं कि उनके माध्यम से आप लोगों से में करमचारी हूं वो मुझे सेवाएं मेरी ड्यूटी जहां भी लगाएंगे भी मेरे लें ऑन सब्क्राइब जवावदार हूँ निसीदे की बड़े ही लगानों निमानदारी से मैं आनंद संस्थान द्वारा सोपे के दाइतु कुनी भाने का प्रेयास करूँगा धन्यवाद इस कड़ी में अगला मुल्यांखन के लिए मैं दीप्ती डीदी को बुलाना चाहूँगा दीप्ती ठाकुर की जी बेया नमस्का मेरी आवाज हारे जी आवाज जी मैं दीप्ती ठाकुर जोलपूर जिले संसकारधानी से और चार वर्षों से मैं राजानंस अंस्थान में बता और वॉलेंटियर के रूप में कार कर रहे हूँ, सेवा दे रहे हूँ और पिछले तीन वर्षों से मैं एजा काउंसलर दसमी बार्मी के विद्यारतियों की जो भी चाहे वो हार्मोलल चेंजेस से समस्याए हो, चाहे डिप्रेशन की हो, तो मैं उन समस्याओं को देख रहे हूँ और उनकी काउंसलिंग कर रहे हूँ और विगत तीन वर्षों से मैं परटन विवाक से एजा सिटी वॉक लीडर एक्स्प्लोलर भी काम कर रहे हूँ तो ये मेरा परीचे था और जो प्रशन आज के हैं जिस पे मुल्यांकन करना है हमारा हमको स्वैम के लिए तो मुझे याद आता है कि जंगल जंगल ढूट रहा है मरग अपनी कस्तूरी को कितना मुश्किल है तै करना खुद से खुद की दूरी को तो मैं UHV की टीम से बस यही कहना चाहूंगी कि शायद आज माय और शरीर के बीच का जो अंतर है उसको शायद हम लोगों ने ढूनने का प्रयास किया है आपके माद्यम से कुमार समभाव जी के माद्यम से तो बस इनी शब्दों के साथ कि मुझे ऐसा लगता था कि जो हमारी बहुते कावशक्ताएं हैं वह ही शायद फुल्फिल हो जाती है और यही जीवन हो जाता है यह physical needs हैं, वो सिफ हमारी limitation को बाद करती हैं, लेकिन यहां से चालू होती है हमारी समझ और संबंध, कि हम कैसे अपनी समझ को strong बना पाते हैं, कैसे अपने संबंधों acceptance, natural acceptance की जो चार दिन से बात हो रही है, हम कैसे रख पाते हैं, तो चुके मैं सिक्षि का हूँ, तो बतोर as a teacher मुझे ऐसा लगता है कि जैसी मैं हूँ तो शायद विद्यारती ही सिख्चा का आइना है तो अगर वो मेरा अनुसरन करेंगे और अनुकरन करेंगे तो शायद मेरी values, मेरा potential वहाँ दिख पाएगा तो जब पहले दिन कपड़ों की बहत हुई तो मैंने अपना सच में आगलन किया, ध्यान गया कि क्या क्या है, सच में कुछ कपड़े ज़्यादा थे और जब से राजानन संस्तान से जुड़ी हूँ तो कुछ ना कुछ ऐसा करती रहती हूँ कि गाओं में कहीं गाड़ी से ज चल रहा था, लेकिन कपड़ों तक सीमित था, जब मैंने कुछ चीज़ें देखी ऐसी तो कुछ ऐसे मुबाइल फोन्स मिले मुझे घर में चार पांच जो 3G थे, कुछ की पेड़ वाले भी थे, जो अभी यूज ही नहीं हो रहे थे हमारे घर में, तो मैंने उन चीज़ों को निकाला और ये कि जिसके काम आ सकते हैं, चाहे वो लेबर हो, चाहे जो भी हैं हमारे भाई लोग, तो हम क्यों ना उनको ये चीज़ दे दे, तो ये एक समझधारी का भाव मुझे मुझे ऐसा लगता है कि मैं उसमें प्रियास कर रही हूँ, और परिवार में मुझे ये समझ में आया है कि हम हमेशा देखते थे योगता का आकलन करने लगते थे, और जैसे माली जे एसी चल रहा है तो वास्तों में चलाते थे कि काटिन लगा दो, दरवाजे लगा दो, क्यों खुला हुआ है, हर्श को डाटते थे, अभी तक समझ में नहीं आती बात, हमेशा सम कि मैं समझदार हूँ, वो समझदार नहीं है, तो शायद वहाँ पर मुझसे भूल हुई है, मैं तीन-चाह दिन से बहुत ही इसमें चेंजिस लाई हूँ, कि अगर कुछ भी घर में ऐसी कोई चीजें होती है, तो मैं वहाँ पर रियक्ट नहीं कर रही हूँ, आप रिस्प जब मैं दूसरों को दिन में एकाद बार परिशान कर दूँ, कोई टेंशन दे दूँ, तो मुझे बड़ा अश्चर होता था, मुझे लगता था है, यार कैसे है यह हमेशा है, ऐसा क्यों ऐसा लगता है, फिर मैंने मतलब बहुत जब से शान समय लेना चालू किया है, तो म मैं अब रिस्पॉंड मतलब करती हूं, लेकिन उसमय लेती है, तो मैंने उनका पूरा स्टडी किया, तो मुझे एसास हुए कि नहीं, उनके जो प्रॉब्लम्स थी, फैमिली इशूस थे, जिसके कारण शायद वो इस जगह पर पहुँच पाई हैं, कि वो अब उनको कोड़ना चाहू, चाहलू किया, तो यह जो एक बदला मैंने उनमें देखा कि कुछ चीजों में उनमें परिवर्तन आया, पहले वो बात नहीं करती थी किसी से, अब वो बात करने लगी, बहुत सारी चीजों में साथ उनका मिलने लगा, तो यह मैं देख पा रही हूं, और अब रख पेंटिंग्स कराने के साथ साथ, बच्चे उस में क्या भाहव देख रहे हैं, क्या सीख रहे हैं, तो मुझे उसमें वो भी एट करना है, तो यह चीज़ मैंने सीखी है, अभी पिछले चार दिनों मैं, और मेरी जो मानताएं और मेरी जो समवेदनाएं थी जिसके कारण मैं हमेशा जो जैसा कर रहा है मैं भी वैसे ही करूँ उसको फॉलो करती थी मैं से मानने पहचानने निर्वाह करने पर बिलीब करती थी लेकिन अब मैं उसको एक्स्प्लोर करूँगी जानूगी और उसके बाद ही उसको पैचानूंगी अब फिर उसका निर्वान करूंगी इस concept को मैं adopt कर रहे हूं और इसमें एक चीज़ और है मैं यहाइट करना चाहूंगी कि जो मेरा जो holistic development की यहाँ चार दिन से बात हो रही है तो मुझे ऐसा लगता है कि holistic development तब है जब दीपती अपने अंदर ही पहले सही समझ विक्सित कर पाए और यह जो मैं और शरीर का जो अलग-अलग concept है तो इस अलग-अलग concept को पहले समझें और उस consciousness तक पहुँच पाए तो शायद मुझे लगता है कि मेरा पहले development हो जाएगा फिर मैं holistic development के लिए अपने आपको आगे बढ़ता और इस मंझ के माध्यम से मैं आदानी देरेन चत्रवेदी जी का दन्यबाद करना चाहूंगी क्योंकि जब मैं as a principal high school beta floor में थी और building का निर्मान हुआ तो चत्रवेदी सरायते वहां पे और उन्होंने इनागरेट किया था तो उस समय मेरी नईनी posting थी और मुझे कुछ भी बनता था मतलब कुछ भी नहीं और वहां कोई teacher नहीं था कोई प्यून नहीं था मैं प्रिंस्पल मैं प्यून मैं टीचर लेकिन कई मेटिंग्स के दोरान मैंने दीरेन भिया का जो व्यक्तित विदेखा उससे मैं बहुत प्रवावित हुई और मैंने अकलन किया उस चीजो के मास्टर टेनर थे और मैं उनके पती भी गतगता गयापित करती हूं और वो कोईट के दौरान नहीं रहे हमारे बीच में और उन्होंने मुझे यह मंच दिया कि मैं आज आपकी बीच में बोल पा रही हूं और मैं शद्या अंजली देती हूं इस मंच के माद्यम से उनको जी बस मुझे इतना ही कहना था और लास्ट मैं बस इस चीच को मैं जोड़ना चाहूंगी कि मैं UHV से जोड़ने के लिए सहर सुच्छा से राजान संस्तान के मार्ग दर्शन में कार करने के लिए अपनी स्वीक्रती देखती हूं और सबसे पहले मैं स्वैम में बदलाव कर करनी और करनी में अंतर नहीं होना चाहिए ऐसा मैं मानती हूं और पिछले चार साल से तो मैं प्रयासरत रही हूं इसलिए तनी कॉन्फिडेंटली ये बाते रख पा रही हूं कि मैं जो कहती हूं वही करती हूं तो थैंक यू आप सभी को और एट लास्ट के चलो को जिन्दा दिली से जाने के लिए कुछ उसूल बनाते हैं रोज कुछ अच्छा याद रखते हैं और बुरा भूल जाते हैं थैंक यू अलॉफ यू थैंक जो अच्छा वातावरन है उसको त्यार करने पे जितना भी हम लोग सही हो कर पाएंगे जहीं आने वाली पेडियां जो है वो खुशी से अपना बच्पन से ले करके बुड़ापा आया चाह तक भी शरीर की सीमा है वहां तक उसको को कर पाएंगे और अपनी गतिमें उसको सही होगी पाएंगे तो इस काम को आप कर रही है तो इससे और बड़ा काम जो है वो आप क्या कर सकते हैं इसको सोचने की बात है बहुत अच्छी बात है दिखती जी स्वागत आपको इस क्रम में अगले मुल्यानकन के लिए डाटर ट्रविल जोसी जी को मैं अमत्रित करता हूं कि अपना स्पेल फिल्वेशन रखें सर नमस्कार सभी को नमस्कार आपने अउसर दिया सुवा मुल्यानकन अपनी बात अखने का ये वाकई हमारे लिए सभी के लिए प्रेणी रहा पांस दिन का प्रोग्राम कई अच्छुते पहलुओं को हमने च्छुआ है और इसी क्रम में मुझे एक जो बताना चाहूंगा कि में फिलोसफी का विद्धियारती हूँ उच्जेन से जाक्र प्रेविंट जोशी जिला संपर्ग वेक्ति का दाइत में इभारा हूँ और जैसे ही कि अभी कुछ हमारे पूर्व आधरनी सहयोगियों ने बताया अगस्त 2016 में से जुड़े हुए हैं पर इसकी जो नीव र आपको प्रियानवित करकर घुटान के उधारन देते वे एक मद्यपदेश में इस पकार का आनन्द उखाग बनेगा इस पकार की जो गोशना की गई थी उसमें में उपस्तित था तो तभी से इस विचार को मन में बिठा लिया था कि कहीं नगी आउसर मिलेगा आनन्द के स चक्रति है या मुल भाव उसके साथ जीने का. तो आज मैं उस भाव के साथ मैं यहं तक यात्रा में आया हूं और उसमें कहीं सहिात्री मिले हैं और इसे हिसे अजहिएं सहिए के साथ में में UHV की टीम का भी आभार्वेख करता हूं हुट जिनके साथ मैं पछले 5 दिनों से जोड़ा रहा है। परिवार, प्रक्रती, समाज, निशीती यह इन सब के प्रक्रती हमारा नर्जरिया पहले से अधिक बदला है, पहले से अधिक सकारतमक भी हुआ है। हम सो मुल्यांकर में जो हमारा एक प्रश्न है जिसमें हमको अपने उप्तर देना है कि हमारी वेक्टिगात उपलद्धियां क्या है तो में बताना चाहूंगा अधरनी एकि इसमें इसी करमें जो सकरत्पकता जो पहले भी थी उसकी मातरा में गुनातन ब्रत्ती हुई है अब अजय को प्रश्टता देखने की एक नेचर भी था मेरा, उस में उस प्रश्टता और परखने की सोच में कुछ परिवरतन भी आया है। तो हमें जो सबसे अच्छा लगा कि UHP की जो विशेवस्तू है इस परकार से प्रस्तूत किया कारीकर में उसकी में अपने विख्तिकर रिस्तर पर बता रहा हूं कि हम एक सबसे अच्छा नागरिक और शेष्ट जिम्मेदार नागरिक समाज के सामने अपने आपको प्रस्तूत कर सकते हैं यह सारी विशेवस्तू हमें इसी प्रोग्राम में बड़ी गहराई से देखने को मेरी हैं परिवार के साथ सही मुल्यांकन भी और परिवार के साथ नेत्वत इसमें भी कुछ परिवर्टन सोच में आया है शेष्टता, युक्यता, इच्छा, चाहना, समझ, संबंध, सुविधाय, आशाय, यह सारी जो बाते यह सारी जो शब्द हैं इनको व्यापक इस तर पर समझने का भी एक आफसर मिलाव इसके लावा यूएच्वी जो है यू जो बड़ी बहात थार वो मुझे लगा कि यह कारिकम अगर जैसे अभी आज की प्रोग्राम में कुछ बात हुई थी कि हमारे माननियों को भी सिखाया जाए यह उनको भी इस ट्रेनिंग से इस प्रोग्राम से आगे बढ़ाया जाए ताकि वो समाझ में इस प्रकार के नेत यह वाड इस तर पर ग्राम बंचार इस तर पर पार्शल इस तर पर विधायक इस तर पर इनकी एक अलग-अलग टेनिंग हो जो किकिट के दावेदार हो और वो ही कही न कहीं इसके लिए योग्य हो जो इस टेनिंग को कर चुके हो इस टेनिंग में अपना मुल्यांकन दे एसे जो मानिनी रहें, वही फिर किसी भी पार्टी के दावेदार बनें, और उनकी योग्यता में यह भी जुड़े कि उन्होंने इस प्रकार का एक प्रग्राम या इस प्रकार की ट्रेनिंग ली है, प्रकरती के इस पर भी हमको सभी वर्दान टापते हैं, उसमें हवा, पान हो है, वो इनके प्रति भी होना चाहिए, यह भी इस यूएच्वी ट्रेनिंग के माध्य हम से कुछ सिखने को मिला है, निष्ठा की जब बात आती है, तो यूएच्वी के जो पुरा प्रोग्राम रहा, इसके प्रति निष्ठा तो कारिकम के प्रति हम सभी की हैं, और उसक भाव विक्सिद होता रहे, यह एक और उसका सकारत मक पहलू है, इसमें एक और जो पक्षे सर की इसको हम के से आगे प्रति कर सके हैं अपने कारिकम को, तो इस पर थोड़ा सा एक विचार किया था कि इस नेतिक और मुल्य परे कारिकम में हम शिक्षा से अगर जोडते हैं, तो वो थोड़ी सी और बात सरल हो जाती है, जो बालमन होता है प्रात्मिक इस तर का, जहां पर ले एक नेतिक शिक्षा का पार्थ भी पड़ा करते हैं हमारे कोर्स में, अब भी है लेकिन इसका थोड़ा सरूप बदल गया है, तो प्रात्मिक शिक्षा से लेकर कॉलेज इ तो मेरे ख्याल से एक आम नागरिक जो है, वो जिम्मेदान नागरिक बनने की और अपने कदम बड़ा चुका होगा, ज्यादा समय तो नहीं लूँगा, लेकिन बस अपनी करतक्जिता गयापित करना चाहता हूं, उदाज जानन संस्थान के प्रत्पूरी टीम के प्रतिक, कि उनके अब महनी प्रयासों से, UHV की जो ट्रेम है, यह हमको कहीं ना कहीं, इतना अच्छा पास दिन तक तैयार करके और आगे एक प्रग्राम के लिए तैयार किया है, तो मैं UHV की ट्रेम को और राज जानन संस्थान की पूरी टीम को अपनी करतक्जिता गयापित करता हू खादर धन्यवाद देता हूं, सभी को पढ़ाम करता हूं, धन्यवास्तर, धन्यवाद प्रविन भीन भीन, इसके आखे सुधीर अचारी जी को मैं मंत्रित करता हूं, वह अपना मुल्यांकर रखें, अब शुन पारा है, हलो जी जी नमस्ते, अवाज आ रहा है सब्स्था, अवाज आ रही है अपकी अवाज इस परस्था सुनाए दे रही है सुधीर भीया आप शुन पाराम अड़नी सभी को, हाज जी हाज जी हाज, सभी को प्रणाम, सभी को बड़े मनोयोग से सुन रहा था और अगर एक बात स्विकारता के साथ अगर यह कहूं कि इन पांच दिन में स्वावलोकन की पंचकोशी यात्रा जैसी हो गई और इस यात्रा में पहली बार यह हुआ कि पूरा का पूरा सुना गया और जितना सुना गया उतना समझा गया नहीं सुना अधिक जाता था और फिर समझने का करम तो बात का है समझ लिया समझ लिया नहीं सुन लिया लेकिन पहली बार जितना सुना गया उतना समझा गया कि कई इस तरों पर स्वेंपों जो समझदार समझ रहे थे बड़ा परपर को समझ रहे थे पता चला कि स्थिपी सुनने यह सी लेकिन धीरे-धीरे कुछ कि अच्छा लगा कि बहुत से पाइदानों पर राज्यानल संस्थान के साथ कि आगे बड़े जीवन में कुछ परिवर्तन महसुश हुआ था को कार्य कर रहे थे लेकिन मैं को और शरीर को इस तरह नहीं समझाता तबी इसको समझने में मदद भी मिली और जान भी पाए और इसका प्रतिफल यह हुआ पिछले तीन दिन में दो दिन तो समझने में निकल रहे तीन दिन में लगवग यह हुआ सहित कि घर मैं अब हमारी तरफ से बोला कम जा रहा है सुना अधिक जा रहे हैं समझने की कोशिश की जा रहे हैं उससे भी कुछ वाता बड़ों सहा ज है यह यूएजबी की पूरी की पूरी इंग कि जो भी तरवोदा के हैं बहुत ही सहज असुम्जे हुए है और मुझे लगता है कि उन्होंने स्टम में उतार लिया है साथ ही आधि कि शरणियों मैं मानता हूं लोगों को और उन जैसा या उनके तरंतर कार्यकर में समझने क और मुझे हमें को संकोश नहीं वह कि मिझे है कि यह हमारी शुरात हुए हमारा प्रवेश हुआ है मैं अपनी right कर ते ज़ुआ है और मुझे अभी इस आरेकरम की नकीं सबलोगों के कि साथ संबाद साचारे और संदक्षंकी कहीं आवश्क्ता है तभी शायद पूरी तरह से जो अभी तमाम तरह की जिग्या शाय गंग में रहें हैं उनका निवारन हो पाएगा संब्रध्धी को भी पहली बार इस दिश्च से समझ पाए कि आवश्क्ता से अधिक नाभी है वह सम्षम्रध्धी में हैं और अगर मैं सम्षम्रध्ध हूं तो फिर उस सम्षम्रध्धी से लोगों कि कैसे मदब्स हो सकता है लेकिन कहीं उसमें उसमें शायद मोकरपुना हो जाता हूं कि प्रेम को भी जिस रूप में समझ पाया कि अगर मन में कहीं भेदक और विभाजक रेखा हैं रहेंगी और यह जितनी गहरी और लंबी रहेंगी तो प्रेम की पूर्णता नहीं हो पाएगी उस दिशा में भी काम शुरू हो गया है राजनन संस्थान में विचार संभवते शायद वारप रखा गया था रहा कि करिवार के सम्भेलन होने चाहिए और इसमें भी इस बात को जम नहीं देखा कि परिवार पूरा बैठता है पत्नी बच्चे तो हमारा पूरे परिवार को एक नई दिशा मिल जाती है और परिवार मैं जो बहुत सी चीजह हो रही हैं घट रही हैं वह सवात्ता की हो जाताuhan से हमारे समझाने का करीगा शायद सही घजाते शायद आधिकते हैं तो संभते में समझने में बहुत सहीता मिली मैं तो जोड़ना चाहूंगा जुड़े रहना चाहूंगा और यही निवेदन करूंगा जो मैंने थोड़ा सा सोचा है कि संबाद सहाचरे सद्वियोग संदक्षनों संवर्धन के माध्यम से संस्था मैं समाज मैं कारिक्रमों की कुछ बत्य बन संस्थान का भी और व्यज्वी के आप सब भी साथ्यों का चुकि अभी पूर्त है समझ विक्सित नहीं हुए है तो समझ को विक्सित करने में और वह स्वरूप जब हम उसके कार करना शुरू करें तो उसमें आपका सयोग मिलें अभी वह बड़े-बड़े शब्द शायद तो मैं नहीं कहाँ आप सब लोगों के लिए जो आपने ये पांस दिन के कारिकर में हम लोगों को कहीं अंदर से स्वाब लोकन के लिए प्रेविक्षित की है एक नया दृष्टिकान हमारे बनाया है तो बस इतना ही कहना चाहता हूं अच्छा लगा है अच्छी शुरॉत ह हो जाए आगे बढ़ती रहे इसके लिए संस्थान और आप और हम सब मिलकर आगे जोड़े रहें और जोड़े रहें बहुत धन्यवाद प्रतगिता और आप इस जानकारी के लिए मैं बताना चाहता हूं कि इस कंटेंट से जुड़ने के बाद ऐसे लगता है कि इसे जुड़े रहें तो लगभग सभी प्रदेशों में वीकली मीटिंग के रूप में इसमें हम लोग जुड़ते हैं और इसके फालो में इस पर चर्चा करते हैं तो अगर आप अपने मुल्यांकन में वीकली मीटिंग से जुड़ने पर भी अगर अपनी स्विकृती जिसकी दंती हो कि हां इसको आगे करना है अगर वह भी अगर बताएंगे तो और अच्छा रहेगा सर सह स्विकृती है इस मुल्यांकन को आगे बढ़ाते हुए मनु दिख्षित जी अगर ने शुन पारे हूं तो भारत भूशन जी वूट इवनिंग सर्व जी शर मनु बोल रहा हूं प्रोग्राम कॉर्डिनेटर हूँ दाज जानन संस्थान में स्टेट भोपाल में मैं हूँ पोस्टेड हूँ यह मेरा विक्टिगत अनुभव है कि जैसे जब मैं एक टेस्टी खाना खाता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है मैं बिल्कुल चुपचाप होकर वो खाना का हूँ I will not speak anything I will not talk to anybody because I am enjoying that food so this program के बाद very honestly मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं सब वक्ताओं को सुनूं जैसे अभी यहां पर सभी आदर्णिये स्पीकर्स बोल रहे थे और हर विक्ति का अपने एक बड़ा प्यारा अनुभव है अलग-अलग बाते हैं जो वो शेयर कर रहे हैं और उनको सुनने में बहुत मज़ा आ रहा था कि जिस पर मुझे काम करना है वो है self-realization and self-introspection Before changing others, before conveying something to my fellow beings first it is extremely important कि पहले वो change वो बदलाव मैं खुद में लाओ खुद में चिंतन करूँ कि मैं कहां पर हूँ, मेरी क्या qualities हैं, क्या मेरी skill sets हैं क्या चीज मेरे अंदर अच्छी हैं, क्या चीज मेरे कौन-कौन से मेरे अंदर दुर्गुण हैं और उन पर मैं काम करूँ तो ये पहली चीज जो अपलब्दी के तौर पे मैं देख रहा हूँ इस camp के माध्यम से, online camp के माध्यम से I need to continuously work on self-introspection, self-realization के, what is the purpose of this human life? क्या मेरे actions अच्छे हैं? क्या मेरे परिवार के प्रती मेरी जिम्मिल्दारियों को मैं प्रॉपर वे में निर्वाहन कर रहा हूँ के नहीं कर रहा हूँ? Are my thoughts, words, deeds, my actions are pure? They are in harmony. Can I be considered a person of integrity? Am I working with honesty in my office? Do I have a loyalty? Do I have faith in God? या मैं भगवान को सिफ तब याद करता हूँ जब मैं किसी परिशानी में होता हूँ? और I am remembering God in all these circumstances. Do I have patience? क्या मेरे अंदर पेशेंस हैंगी? तो ऐसी बहुत सारी मेरे अंदर की जो strength है, मेरे अंदर की जो weakness है. So this is a moment where I should... Hello, I should be doing the self-introspection. Self-realization मेरे अंदर होना चाहिए. वो मेरे अंदर चल रहा है. इसके साथ साथ इस वर्क्शॉप के माध्यम से मैंने हुमन रिलेशन्स के इंपॉर्टन्स को देखा है. क्योंकि management में human relation एक बहुत important aspect होता है. हम कोई business भी करते हैं, कोई भी business organization की सफलता, चूँकि मैं एक management professional हूँ, तो किसी भी business organization की सफलता उसकी human relations पर depend करती है, कि उसका customer relationship management कैसा है. तो यहाँ भी हमारे, हमारी life में भी, हमारा relationship building कैसा है. How are we, how are our relations with our family, with our wife, with our children, in our office, with our colleagues, with our boss, with our fellow, जो हमारे junior है, उनके साथ हमारा relationship क्या है. तो यह सद्रण तब हो सकता है, जब मैं self introspection करूँगा, जब मैं देखूँगा कि मेरे अंदर क्या strength है, मेरे अंदर की बुराई क्या है, और उन बुराईयों पर मैं कैसे विजय प्राप्त कर सकता हूँ. तो यह कुछ बाते मैंने उपलब्दी के तौर पे सीखी है, और मैं इस पे काम करूँगा. इसके साथ-साथ, जैसा कि UHV प्रक्रिया से, मैंने क्या-क्या संभावना है मैं देखता हूँ. तो मैं बहुत सारी संभावना है देखता हूँ. I am seeing a lot of possibilities. Specially जो प्रोग्राम था, सबका अपना-पना वेक्तिगत अनुभव है. पर मेरको इस प्रोग्राम में मुझे ऐसा लगा कि पूरा प्रोग्राम एक यूथ लीडर्शिप प्रोग्राम जासा मुझे लगा कि इस प्रोग्राम शुद बेडिवर्ड तो as much as youth as possible. It should be given to school children, it should be given to college going children, management students, engineering students, because they are going to be the future leaders of tomorrow. तो जितना transformation, it is all about human transformation. It is all about character building program. तो मैं इसको एक बहुत leadership initiative, एक leadership program के तौर पे देखा मैंने इसको. तो मैं इसमें बहुत अपार संभावना हैं देख रहा हूँ. मैं देख रहा हूँ कि ये, this is one of a very important platform of a human transformation. Youth transformation, youth character building, youth development, human development का program है ये. तो इसमें बहुत सारे हम लोग आगे चलकर initiatives ले सकते हैं. आपने अपने प्रोग्राम में बीच में बताए था कलपर्सों में कि एजुकेशन के बारे में हम लोग बात कर रहे थे, कि स्कूल्स में जो होता है, वो value-based education होना चाहिए. तो ये बड़ा important step है, because character is the hallmark of an individual. ऐसा बूला जाता है किताबों में भी मैं पढ़ता हूँ. तो education is, it is not for living, it is for life. The end of education is character. तो ये बातें really जो आगे आने वाले time में जो possibilities हैं, वो मैं देखता हूँ कि यही बच्चे आगे चलकर युवा बनते हैं, और युवाओं के बहुत सारे सपने होते हैं. मैं भी एक उसी age group में रहता हूँ, तो मैं समत... Manu, आपकी आवाज कट गी है. सर, आरी है मेरी आवाज? अब आरी है, बीच में कट गी थी. जी. अब conclude कर सकते हैं? जी, जी. मैं बिलकुल अपना जो बात है, वो यहाँ पे conclude कर रहा हूँ, सर. मैं समझ गया, मैंने शाइट time जादा ले लिया है. ने, ने, ऐसा नहीं है. अभी साड़े चार बज़े का वो था ना, तो हम इसे पूछना चाह रहे हैं. जी, जी. यस, सर. तो मैं बस यहाँ पे conclude करता हूँ, कि finally जो आपने जो तीसरा question इसमें जो दिया था, कि इसमें क्या आगे यूजना है, जो कोई भी यह जो participants हैं, वो दीखते हैं, तो personally मैं देखता हूँ, कि यह प्रोग्राम यहीं पर खतम नहीं होना चाहिए, हमको बहुत सारे initiatives आगे लेने हैं, for youth, for medical doctors के लिए, nurses के लिए, जैसे भी बीच में अधरणी भाया बता रहे थे, कि nurses कितना काम कर रही हैं, तो compassionate care पर हमारा topic होना चाहिए, doctors के लिए, nurses के लिए, कि how they should be compassionate while giving the medical services to the people. Human development courses हम लोग कर सकते हैं, collaboration के साथ, partnership के साथ, UHV team, Anand Raj, Anand Sansthan, और और भी हम nationalized institutions के साथ मिलगर, मैं जरूर propose करूँँगा अपने seniors को office में भी, कि we can take such initiatives आगे भी. But, जैसे हम बोलते हैं कि culture तब बनती है, जब वो regular होती है. Family की culture एक दिन में नहीं बनती है. वो regular, PD-ों से वो culture चलती है. तो इस program को भी हमको यहाँ पर end नहीं करना पड़ेगा. इसको अगर हमें एक culture बनाना है, तो this program needs to be continued. हर regular interval पे हमको continue करना है, यूथ development program करना है, medical professionals के लिए एसे कुछ programs हमको continuous basis करना है. तो यह मेरा समेशन है. And I'm really grateful to the UHV team members, सारे seniors, सारे speakers जिन्होंने बहुत अच्छे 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 शेर किये. I'm grateful to my seniors, my organization for giving this opportunity to participate in this program. Thank you so much, sir. Thank you. साथ बजे से सुरू होगी. तो अभी से साथ बजे तक हम लोग को अन अन आफ कुछ कर सकते हैं. तो बताइए. मुझे लगता है कि मेरे खालमा हम इसे continue कर जैसे हमने अभी तक किया है कि हम officially इसको close कर सकते हैं. तो जिन लोगों को जोड़ा है अपनी बात कहना चाहते हैं रखना चाहते हैं वो रख सकते हैं. या फिर उन बातों को जो बात वो कहें तो उस बात को वो लोग अपने ग्रूप पर भी सेयर कर सकते हैं. ताकि जो लोग अभी नहीं सुन पाएं किसी करन से तो वो सुन सकें उस बात को चुकि अभी हमारे काफी पाटिसिपेंट हैं और अगर हम सभी लोगों को सुनते हैं तो मुझे लगते हैं कि काफी सा मिलाएगा उतने समय तक सब लोग जूड़े रहे पाएंगे ऐसा मुझ चुड़े रहें और जो यह self-evaluation का form है जो post-workshop survey है उसको जरूर भरे सभी लोग और किसी वज़े से अगर कोई share नहीं कर पा रहा है अभी नहीं share कर पा रहा है या अभी समय नहीं है तो self-evaluation तो करे ही वो और अगर चाहें तो अपना मुल्यांकन record करके भी भेज सकते हैं अ अगर आप लोग को भेज देंगे तो हम लोग इसमें जोड देंगे उसके और यह जो पूरा सेट होगा वो आप लोग के लिए हम लोग रिकॉर्डिंग को उपलप्त करा देंगे तो इतना हमारी तरफ से आप लोग अब ऑफिशली क्लोज कर सकते हैं तो जैसा की अभी से इने मिली है कि ए और अफिसली इस टू कर देते हैं तो विसकरम में अगर हारत भूशन जी हो तो मैं चाहूँगा क्यों अपना बुल्ययांकन थारे के सासथ सम जो लोग भी है वो तीन मिनिट में अगर कुछ महत्पूर्ण है तो तीन से अधिक समय भी ले सकते हैं लेकिन वो तीन मिनिट में रखने का प्रयास करें तो हम ज्यादा से ज्यादा लोगों को सब्सक्राइब करें तो बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि जैसे धन्यवाद वाला भाग है सबके मन में तो एक्स्प्रेस तो होई गया है तो उसको और फिर जो सुझाब वाला बाट है वह ये दो बाट को अगर हम लोग मानने अभी तो अच्छा रहेगा जी सर जी मिरे नाम भरत भुशन है सर शिक्षा मैं एंब्या फाइनन्स क्लियर है मेरा और सीए फाइनल का भी स्टुरेंट हूं एक्जाम क्लियर नहीं हुआ है जोब मैं सर राज आनन संस्थान में ही करता हूं एज ऑफिस असिस्टेंट और वहां के सारे books of accounts में ही maintain करता हूं और सर सयुक्त परिवार में मैं रहता हूं सर जो आपका प्रेशन नंबर तू था इस यूएजवी शिविर के माध्यम से मेरी वेक्टिकवत कुपलब दी तो सर शिविर से पहले तक तो सर मुझे ऐसा लगता था कि चुकि मेरी परिक् सर शिविर में मैं और शरीर के बारे में जब चर्चा हुई तो सर एक नहीं सोच डैवलप हुई है कि मतलब पहले मैं सूच रहा था वो तो मानिता ही हैं मानिता ही है लेकिन अपने इस तिरह पर जब हम जाचते तो मुझे गयात हुआ कि जो ना मैं तो जो ना संसाधन को ज प्रेश्न अब देखता हूं तो सर मतलब वैसे तो विशे वस्तु और प्रक्रिया सार्थक है में मेरी योगता के इसाब से बोलरहों कि मुझे ऐसा लगता है कि जो ना इनका प्रस्तुती करण थोड़ा और रोचक होना चाहिए और सर भाषा जो ना थोड़ी और सरल होनी चाहिए मतलब सर मेरी योगता के हिसाब से मैं बता रहा हूं बागे सर बी पॉइंट जो था कि यूएजवी कारे में मेरी निश्ठा और आगे की योजना तो सर मेरा यह मानना है कि जो लोग मुझसे मतलब अभी परिचित ह है या फिर भविच में भी जो लो कभी के बार मुझसे मिलेंगे या फिर समय तेंगे तो उनके साथ बैठके जो ना मैं इस विचारदारों को जरूर शेयर करूंगा तक कि वो इन सब बातों से अफ़कत हो सके जी सर थैंक यू इसी सेंख्राम में प्रदीप जी हैं उनको मैं अमन्कित करना चाहूंगा प्रदीप जी तक अगर आवाज पहुंच पा रहे हैं जी कि सभी को मेरा नमस्कार बहुत इस पश्ट रूप से सभी चीजा भी नहीं समझ पाए हैं हम फिर भी सार्व वो में मानो मूल कि विसे में स्वस्त मन स्वस्त सरीर आसपास का बातावरण व्यक्तियत परवार और शमाज इस चीज को काफी गहराई से हमने समझा है और ब्यक्तियत रूप में मेरे अंदर एक परिवर्तन जो आया हुगा है हम अपने आज नगर में भी परचारित कर पाए हैं मेरे यहां एक बहुत बड़ा च्छतरपुर में भाग है आम का और उसमें गांधी आस्रम है तो बहां पर जो आम होते हैं वो प्रिशिद आम हैं लेकन वो एक खटे बेच दिये जाते थे तो मुझे मेरे बच्चों को वो आम बहुत पसंद थे तो मुझे लगा कि वो सकता बहुत सारे लोगों को वो आम पसंद होगे तो मैं गांधी आस्रम गया और बहां हमने आमों का एक काउंटर शुरू करवा दिया है बढ़े बहुत अच्छी मीटिंग की वहां के संचालक से और आम का भाग शुरू हुआ है और उसकी हमने लोगों से फिर बाद में पहुन पर बूला तो लोगों को भी बहुत अच्छा लगा है तो मेरे आप लोगों के जो पांच दिन के सब्सक्राइब करें कि प्रकृति के बीच रहना मुझे बहुत अच्छा तो प्रकृति वाला जो आप लोगों ने विश्र बताया वो मेरे अंदर बहुत अच्छे से समझ में आया और भवस्त में मैं इस पर बहुत बड़ा कारे करूंगा यसी मेरे मन में योजना तैयार ह हुई है और राजानादम संस्थान के साथ में काम कर ही रहा था और राजानादम संस्थान निश्चित रूप से आप सभी के साथ काम करने की सभी को स्विकृति देगी ही तो मैं भी आप लोगों के साथ काम करने का जो भी आउशर मिलेगा सहष रूप से तैयार शदेव र कि इसक्रम में डाक्टर समीरा जी है अगर और लाउड हो जाए तो ठीक है नहीं तो ठीक है अब ठीक है नमिश्कर कि आनन सारव भामिक मानमी मुल्यों के आधार पर इस कारेशाला के जो पांच देन हमने गुजारे हैं उसके अनुभाव को अब सब के बीच में हम रखना चाहा रहे थे और मुझे लग रहा था कि समय हो गया है शैद जो मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा और मैं रिकॉर्ड क राजया आनन सास्थान के हमारे सभी अधिकारी एवं अपने सभी साथियों का हार्दिक आफ़ार और बहुत-बहुत धन्यवाद राजया आनन सास्थान के साथ मैं दिसंबर 2016 से जोड़ कर अपने आपको एन्रिच कर रही हूं परिंतु इस वर्क्शॉप की इसको UHV कहा जाए यह अभी मत सुनिया एक इस प्रकार की वर्क्शॉप की आवश्यका मैं महसूस कर रही थी और जब मेरी गंग्राडे जी से बात हुई तो उन्होंने का आप इसमें देखिये इससे आपको मदद मिलेगी तो आज मैं आप सबको बहुत इस बात के लिए धन्यवाद और बधाई दे रही हूँ कि जो मैं सोच रही थी शायद मुझे उसका expression नहीं था वो मुझे इन पाश दिनों में अनुभव हुआ कि मैं इसी तरह का एक enrichment या upliftment या थोड़ी अपने आपको बहतर तरीके से देखने की प्रक्रिया को समझने की एक कारिशानला की बहुत शिद्दत से उमीद कर रही थी और मैंने ये माना था कि मैं इसमें एक classroom student की तरह से बैठ कर हर प्रेशन को हर बात को सुनो और समझो तो ये मेरे लिए बहुत-बहुत महत्पून है बहुत-बहुत धन्यवाद कि मैं पूर्ण रूप से संदुष्ट हो और इस पूरे के पूरे UHV टीम के program ने मुझे productive बना पक्षू मंधिप्रदेश राज्यानन संस्थान में देवास जिले के लिए district program leader और प्रदेश स्थर पर समन्वेक के साथ साथ अपने अल्फ विराम सत्रों में master trainer की भूविका निभा रही हूँ और आज इस कड़ी में हम जो दूसरा प्रशन था कि UHV के शिवर के माध्यम से मेरी विक्टिकत उपलब्थिया क्या है तो पहले और दूसरे को मैं ये सोच के देखना चाह रही हूँ कि अल्फ विराम को लेकर जिन टूस का उप्योग हम स्वयम को पहचानने की प्रक्रिया निरंतर कर रहे थे बिकाज अल्फ विराम हमारा राज्यानन सहसान का flagship program है और उस program के जो theory है या theoretical process जो है वो UHV के इस program ने मुझे समझा दिया, सिखा दिया और मेरी सही समझ को परिशुकृत करने में मेरी मदद की है इसी के साथ मैं देख पाई कि समृत्य के रूप में सही समझ के साथ सुख और समृत्य के उपातान और हार्मनी को रिष्टु में जो विरोध या वैमनस से बनता है उसे समझने में 100% मादद मिली है एक बहुत छो कोटा सा उधारण मैं आपके सामने रखना चाहूंगी जो मेरा और मेरे पती के बीच का है हम लोग दोनों अपने अपने कारियों के निश्वादन करने के लिए लगभग 800 किलोमेटर दूर है वो राजस्तान में है मैं मदपदेश में हूँ पर क्योंकि हमारी जो उनके साथ साथ खेती का काम कर रहे हैं उन्हें अपने लिए अपने आसपास कुछ सुविधाय सम्रुद्धि के रूप में बढ़ानी चाहिए जैसे उदाहरन के लिए कि उनके पास पूलर है तो एसी होना चाहिए इस तरह की बाते मैं अपने पती से पिछले एक हफते से क मैंने इसी कारिकरम के दौरान ये समझा कि मैं और मेरा शरीर ये जब दोरों बाते समझ में आएं तो मुझे अपने पती की वो बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई तो वह कहते थे कि जितरे में मैं एसी खरीदूंगा मेरा कूलर से खाम हो जाएगा उसके वजाए मैं अगर पानी के समवर्दन में पाइकलाइन दालने में और एक स्टॉप डेम बनाने में अगर मैं उस पैसे का स्तमाल करूंगा तो बहुत बहुत धन्यवाद कि मेरे जो बीच में एक समझ का फेर हो रहा था वो बहुत साफ हो गया कि मेरी जो एक उनसे अपेक्षा थी कि वो किस तरह से उप्यूब करें और उनकी जो समझती तो हम दोनों के बीच में बहुत साफ हो गए और रिष्टे जो थोड़े बहुत जिद या तनाव में आ रहे थी वो खतम हो गया तो धन्यवाद यूएच विश्यूश्यूश्यूश्यूश्यूश्यूश्यू मन, आहार, विहार, योग, यम, आदी पर समझ रूप से हम स्वयम को कैसे फोकस कर पाएं तो आपके इस पूरी कारिकरम की जो क्रोनलोजी है वो बहुत ही बहतर है एक स्टेप बाई स्टेप बात को समझने के लिए कि मैं विक्तिकत रूप से यह समझ पाई कि स्वयम मैं ज स्वस्थ मन और स्वस्थ शरीर जो है वही मुझे माने पिये मुल्यों के साथ आगे पढ़ा पाएगा तो धन्यवाद योईच्वी की विश्यवस्तो को अलप विराम की विश्यवस्तो के साथ जोड़कर मुझे थोड़ी से संभावनाएं बहतर और जाधा नजर आ रहे है कि वहाँ हम अपने अनुभवों को रख रहे हैं और यहाँ हम उन अनुभवों के जो पीछे की प्रक्रिया है उसको समझ पा रहे हैं तो मैं ये चाहूंगी कि हमारी आने वाली जो भी बातचीत हो ये कारेशाला हो, हमारे राजया अनल संस्थान के सबसाथी अधिकारी यहां मौझूद है, तो एक अनुरोध है सरा आप लोगों से, कि हम इस पर भी एक विचार करें, कि हम अपने अल्फिराम को और विक्सित कर सकते हैं, UHV के इस कारेशालम के साथ जोड़ कर, क्योंकि हम सबकी समझ जो आप लगाता है, सभी लोगों को सुनके समझ आ रहा था कि अल्फिराम के जो हमारे सारे साथ ही हैं, उन्हें UHV के इस कारेशालम में बहुत जादा गहराई तक किया, बहुत जादा एक्स्मेशन के साथ बात को समझने की ज़रुत नहीं, सामानी रूप से हम पिछले 2017-2018 से इस पूरी के पूरी प्रक्रिया को जीने वाले समझ के रूप में आपके सामने आए हैं, तो इसे के साथ और आगे मैं बढ़ती हूँ, बस एक मिनेट और लूँगी, कि हर वेक्ति की चाहना, सुख संब्ध, पूर्वक, जीना, संग्रीत, मैं, व्यवस्ता, ये शंद मुझे थोड़े से, क्योंकि सामानी रूप से नहीं इस्तेमाल हो रहे थे, तो मुझे थोड़े से लगते थे, कि ये एक क्लिष्ट है, लेकिन जैसे-जैसे आगे बढ़ते गए, इन बातों को हम बहुत सफाई के साथ, बहुत रेशा-रेशा समझ पाए, और मैंने अभी जो एक अपने आपको देखा, मुझे एक पूरा ले-आउट मिल गया है, एक प्लॉट जो बना हुआ था मेरा, उसके उपर एक ले-आउट है, जिसमें एक बहतरी बिल्दिंग या ऐसा समाज का निर्मान क पर सकती हूँ, जिसमें जादा जादा लोगों तक मैं पहुच पाऊँ, क्योंकि इस प्रोग्राम को भी स्वेह मैंने विचारी कुरूप सेफ ने आपको एंवरिच किया, परिवार ने का रिक्राम को सुना, और इस विशे की विभिन जिग्यासाओं की समाधान के लिए प कड़ी थावित हुआ, क्योंकि उस वो 25 वर्श का है, उसके अंदर बहुत सारे ऐसे विशेते, जहां सम्रद्धी को लेकर उसके मन में बहुत सादा इंक्लिनेशन है, तो उस तरह से हम इस बात को बेहतर तरीके से हम दोनों के बीच में एक समझ रहता हुई, जब हम चाहना वर्ड था, तो मुझे बहुत अजीब सा लगता था, कि चाहना वर्ड हम बार-बार यूज़ कर रहे हैं, लेकिन जब संबधपुरक और विरोधपुरक जीने की बात समझ में आई, तो मुझे बहुत सफाई से अपने अंदर चल रहा एक वैचारिक तो मैंने भी जेल के कई अनुभव अपनी जन्दगी में लिये हैं, मेरे पती अपने आंदोनन को करते हैं कई समय कई बार जेल में गए, वो पॉल्टिकल रूप से गए, वहां उनको जज़तरे के खैदी मिले जो अपराधी थे, डकैत थे, उनके अनुभव मुझे मिले कि वो भी एक व्यक्ति के रूप में, क्योंकि सभी कोई सुकुर्वक जीना चाते हैं, तो उनकी अनुभव भी मुझे मिले, एक अजार किलोमीटर दूर मैं यहां अपने दिवास की जेल में जब कारिक्रम कर रही हूं, तो वहां के कैदियों के अनुभव भी कुछ उसी प्र करते हैं, कि हाँ उनसे गलती हुई थी, और अब वो बेहतर होने के रास्ते पर आगे बढ़ रहे हैं, तो यह एक बहुत अच्छे से समझ में आई मुझे बात, कि कैसे एक विक्ति का सुक और दूसरे विक्ति के सुक में कोई अंतर नहीं होता है, तो फाइनली मैं पूरी क कोशिश करूंगी कि अपने जिले, समाज, परिवार में और राचानल संस्थान के निर्देश अनुसार एक प्रेरक के रूप में, स्वेन के परिशकार के साथ, जो भी मैं बहतर कर सकने हूं, वो समाज में करने की कोशिश करूंगी, with a better human consciousness, holistic development, and transformation of self, with an introspection of self, are the keys to me to move ahead in life Thank you UHV team once again, and thank you Rajayanan Sansthan for giving us this opportunity to be in this workshop. Thank you everyone. जो सामने स्लाइड है उसमें जो बिंदू है उन बिंदू को विध्यान में रखे रखें, तो हम ठीक से आपकी बात को ले पाएंगे, और ज्यादा से ज्यादा लोग शेयर भी कर पाएंगे, जी भी नमस्टी रनवाद, जी माप से बहलेक में है, तो पांच बजे से एक अ ताजनन संस्थान और UHP टीम दोनों के प्रती में बहुत करतक गी हूँ, कि अफसर मुझे प्राप्त हुआ है, और तूदा पॉइंट जाते हुए ही कि मेरा नाम वेजय कुमार उपमन्यू, और मैं मुलते साहिक जलावियोन अत्कारी, जो अभ्योजन ग्रहपलिस वाग है उसमें मेरा ये पद है, और वर्तमान में मैं पुलिस प्रसेशन साला तेघरा में दवालियर में पदस्था, वहां से मैं रीडिप्लाइमेंट पर राजनन सहस्थान में डिस्टिक प्रोग्राम लीडर दवालियर के दायत पर अभी फरवरी में 24 फरवरी 2021 को मैंने ये दाय सब्सक्राइब के मिलने के साथ मेरे मन में ये विचारत मेरे मन में अभीपसा थी कि मैं अभी नया ही जोएन हुआ हूँ, मुझे कुछ ना कुछ इस तरीके से इंपुट्स मिलें कि जो मैं अपने आपको आनंदम से होगी कि ट्रेनिंग से थोड़ा सा और उपर ले अप्र से कई चीजें जो हैं बिल्कुल कॉंसेप्ट्री नई आई हैं सामने और जिसमें चाहें वो सुख की व्याख्या हो या सम्रद्धी की दोनों ही सोच जो समझने का जो तरीका था जो सब्दों की अव्यक्ति थी उससे मुझे जो एक नई समझ नई दिसा मिली और इसमें जि इसी भी चीज को आप कल्पना के आधार पर मानेता के आधार पर नहीं जांचने और परकने के आधार पर पर प्रिस्ताव के रूप में लें प्रिस्ताव की जो कॉंसेप्ट है यह बहुत ही अच्छा है इससे कि हम अपनी बात को रखने में और यह भावना रखते हुए कि हम हमारे इस प्रिस्ताव को सुएक्टी मिलेगी या नहीं मिलेगी हम प्रिस्ताव के रूप में सामने वाले को भी अफसर दें कि वह समझ के आदार पर उसका चुनाव कर सकता है तो यह चीज इस से मिली साथी साथ उप्लब्दियों में उभैसुक और उभैसम्रद्धी यह जो कॉंसेप्ट था विल्कुल एक कैसे प्राप्त किया सकता है तो वहां की एक अंडरस्टेंडिंग इसके साथ डवलब हुई है और साथी साथ जो परवार के रूप में मैंने भी जो है अभी मुझे जो अक्सराइज परसों के लिए मिल परसों मिली थी तब मैंने अपनी लड़ में खुद के लिए थे वही कि क्या आप स्वेया को सखी करना चाएटी टो हाँ मैं किया दूसरा को सखी करना चाहते है अठी Critics की करना चाहता करना पथा पता तब वहाँ के निरंतर जो शुकी कि कर पाता है तब और उसके बाद जब अांखरे के चार बाह उसका था दूसरा आपको रिंतर सुखी कर पाता है तब भी नहीं का यह जो चीज आपने करने के लिए दी थी और तो मुझे एक अवसर मिला इस चीज को जानने का और सबसे खास बात जो संबंदों में जो नौ भाव जो बताए जो जिसमें संबंद के भावें विस्वास से लेके प्र प्रात्रिक्ता के तोर पर और सम्मान चोटे से लेके बढ़ों तक ता जो कहीं ना कहीं एज़े प्लिस प्रस्टिकिशन ऑफिसर या अपन आज़े ऑफिसर रैंक में होने पर कहीं इस चीज को कभी कभी नहीं पूरा कर पाते तो वो चीज ऐसी चीज़ें संग्यान में कि इस्में एक स्रेश्टा का प्रियास कि हमारे इस बात में है कि हम स्रेश्ट होँ साथ ही साथ language करके स्रेश्ट बना पाए तो यह जो चीज है वो इस माध्यम से जानने को मिली इस रिष्टा का सही भाव क्या है और जो एक बिल्कुर पासंग के आप मुझे प्रस्ट रखा है कि यूएच्वी की विश्वस्तु परिक्रिया के समय मैं क्या संभावना देखता हूं तो मुझे तो काफी अच्छी संभ काफी पहले हुई लेकिन अभी वी चल रही है तो यह मिझे लगता है स्वामी विवेक अनंजी का यह कथन बी एंड मेक बनो और बनाओ तो यह पूर्ण बनाने वाली बात है तो सांसा चलेगी और चुकि हम राजन संस्थान से सहमती देते हुए जुड़ा हुआ है तो होगा निर्देश प्राप्त होंगे स्वयोग प्राप्त होगा उसके अनुरूप अवश्ची अपनी पूरी चंता से मैं अपना योगदान दे पाऊंगा धन्यवाद कि पेरी बात खत्म हुई कि का कनेक्शन नहीं है परिक्षित जी आप करिए कंटीनिव कि मेरी बात आप तक पूरी पहुंच पाई ना एस धनिवाद बहिया जी और अभी कोई और हैंड रेस तो नहीं है कि और किसी को शेयर करना है तो हाँ हाँ बिल्कुल पहुंच पाई जोजनाओं में जरूब एक मिनिट लूँगा आपका तुकि मेरा खुद का जुड़ाओं न्याय विववस्था में अभियोजन अत्कारी के रूप में परत्मान में पुलिस प्रसेच्चन साला में प्रस अगर एक दिवसी कोई चीज हो मतलब एक दिवसी आपकी कारिशाला हो एक दिवसी को प्रोग्राम रहता हो तो वह एक इंट्रडूस किसी भी इस तरफ पर भविस्थ में करने के लिए एक सहयक हो सकता है धन्नवाद बिल्कुल अच्छी बात है हमको लगता है कि पहले हम लोग जो अभी कारे कर रहे हैं उसमें कैसे जोड सकते हैं सब चीजों को उसके उपर मन्थन करें और फिर जो फैलने वाला काम है उसको जैसे जैसे अपनी योगिता बनेगी वैसे वैसे हम लोग उसको कर पाएंगी त वह सचा ने जैने बहुत वह तो धन्यवार सभी लोगों कर लिए बैग्यों ने या आ तरफ कुछ मेतों है तो थीक है बहुत बढ़िया सबका रिफ्लक्शन रहा है सब्सक्राइब कर सकते हैं कि या जी कुमार बहुत अच्छा मैं सभी को सुन रहा हूं और लोगों इतने ध्यान से पुरी बात को सुना है इसके लिए हुम सभी के प्रतिक रितग्ये हैं और बहुत अच्छा है और आगे भी हम सब आसे जुड़े रहेंगे वीकली फॉलोग मिटिंग के सुरू या विवन वाक्सॉप और समिनार के साथ तो आज आपसे विदा लेते हैं और इसी सब्दों के साथ कि यह वक्सॉप यहां पर समाप नहीं हो रही बल्कि सुरुवात है यहां से वक्सॉप अगर प्रवीन जी हो या कोई राजयनान संसान से और प्रवीन जी ने माइक बें मुट किया जी प्रवीन संनमस्ते है हम लोग फ्लोज कर देंगे जी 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 हां बढ़ी हां अगर आपने लिटसे यह जो भाई अगर आप हैटफोन यूज कर रहे हैं तो मैं सभी का दन्यवाद भी कर रहा था और यह यह आपने अच्छी बात कहीं थी कि परिवार यह जो चर्चा हम लोग करते हैं इसके बारे में हम आपको हमको आप सुछना देते रहेगा तो हम सर्कुलेट पूरा ग्रूप और वैसे तो ग्रूप बने हुआ है अपना यूएच्वी वाला इसको भी हम कंटिन्यू मदब जो सभी लोग हैं यह चुकि एक परिवार ही तो हम लोग भी इस विशह पे लगातार बात करते रहेंगे जो भी शंका हैं या जो भी हम इस पर आगे और समझना चाते हैं तो जितना जिससे बन पड़ेगा वो चर्चा करेंगे और आगे समझते रहेंगे और फिर बह करका मोर योजना बनती ये राज्यानं चन्स्थान की तरब से तो वह हम आगे बड़ा तेन है न बढ estát नहीं को अधुर मेरे तरफ से रही और सभी को बहुत बहुत 7 कि नभाद सब्सक्राषा को कि सब्सक्राइं को नयुक्त-ळौद चाहिए इस जी नभास सरजी को सबी को बहुत बहुत दन्नमास अपने राजनट संस के मारधर सब सबीको नम